तो मेरे क्याल से अभी हम लाइव है और आज हमें खदम करना है पूरा का पूरा तो क्या तैयार हो आप लोग पटाफट से मुझे चैट बोक्स में बताएं यह सब या अब यो यहां कर सकता है और करते हैं एक चाथ करने वाली जैसे कि अबने थम्झील में देखा था और उसके साथ साथ हम questions भी करेंगे जितने important questions है practical questions सारे हम cover up कर लेगे तो यह one single video रहेगा derivatives का मैं चाहता तो आज दो भी ले सकता था derivatives और मैंने सुचा नहीं derivatives उठाते हैं बड़ा topic है और उसको एक ही class में एक ही session में पूरा पूरा खतम करते हैं और secure करते पूरे derivatives को तो सब्सक्राइब मेरे ख्याल से अब मुझे यह पर बता दीजा सब कुछ perfect है तुम start करते हैं अगर सब कुछ एक जिनका कहना है कि derivatives से दर बहुत डर लगते हैं आज यह class कर लो पूरा आज की revision session यह देख लो पूरा और उसके अब आप खुद बोलना मुझे यह खुद बोलो कि मुझे की सहर अब टेरिवेट इस इतना पानी पता ही नहीं नहीं तो इसलिए मजबूरन मुझे आज पूपाई नहीं मेरे पास मैंने बोला नहीं पढ़ाने में को कंप्रोमेश नहीं होनी चाहिए आज पढ़ाई में कोई भी रुकावट नहीं आने चाहिए फिर पढ़ाने में दिक्कत आएगे तो वह चीज़ नहीं करना पर उससे पहले बस एक बात एक बार रूप जाएगे आप लोग एक सेकंड में चार्जर मंगवा लेता हूं फिर इसी बना देते हैं कि एक बार रूप एक बार रूप एक बार रूप होगा तो सब खराब हो जाएगा तो इसलिए फटा पर दिमें चार्जर ले आएं चार्ज एक पर लगा के रख देंगे को फिर मेरे ख्याल से को दिकत नहीं आएगी फिर चार्जिंग हो रहे तब कुछ परफेक्ट है तो चलिए भी हम स्टार्ट करते हैं लास्ट में प्रैक्टिकल किस बार लास्ट में फ्योरी पर डिसकस करेंगे अब इस्टार्ट करते हैं त्यार हो अब से भी घर्सित्ता चीके रिया प्रोक्स कितना टाइम लगी है मेरे ख्याल से थियोरी भी करना है प्रैक्टिकल भी सारे करने तो चार से पांच घंटा तो लगीगा मेरे ख्याल से अच्छे से कराओं ना उड़ा-उडा के करूंगा दो अंटे में हो जाएग अगर मांगे बाले हो सबसे पहले हम आपको बजा तो टैरिवेट इसका मतलब क्या होते है जैसे कि मानली जो फोर एक्जाम्पल होते है एक डरिवेटी मार्केट होते है जहां पर हम फिस्टोक वगेरा खरीटने जैसे आप स्टॉक एक्शेंड अब स्टोक्स वगेर है सब के तूर प्राब्लम क्या है तो पूरा 3,000 रूपीस मुझे थेना पड़ेगा अब मनले Call सुना दो तीन बाते मैं आपको समझाओंगा यह समझेशलों के डेरिविटिस बहुत इजी लगेगा मान लीजे आपको लगता है कि रिलाइंस का सेर्स का प्राइस फ्लूचर में तीन मेहने में बढ़ने वाला है तो हम क्या चाहेंगे हम चाहेंगे आज रिलाइंस का सेर्स खरी लूग तीन मेहने की बद जब पूर्ट होजएगा बीच दूँगा कितना कमाया थायोचिन रूपीस कमाया कितना लगा कितनी लगा ए अप्रॉक्सिमेटली 33% मैंने कमाया रिटन कमाया यह हो गया क्रेट एक मार्केट में क्या होता पता है मैं क्या करूँगा यह जो रिलाइंस का सेट्स इसका फ्यूचर भाई करने का मतलब सिंबल वह यह मैं रिलाइंस का सेट्स खरीदूंगा नहीं पर खरीदने का कॉंट्रे कर लूँ अप्री डिटर्मेंट प्राइस में मतलब मालनो 10% अपको मार्जिन देना है वो security deposit की तरह है ताकि आपका नुकसान हो जाएगा तो महां से पैसे कर जाएंगे तो मार्जिन आपको देना होता है तो महां पर 3000 का रिलाइंस का सेट्स है मालनीजे 10% मुझे मार्जिन देना हुआ मुझे सिर्फ 300 रुपीज देना पड़ा कितना देना पड़ा 300 रुपेस मुझे देना पड़ा और मैंने रिलाइंस का फूचर भाई कर लिए अब तीन महने के बाद अगर वो मालीजे रिलाइंस का असेर्स 4000 हो जाएगा तो मेरे पास अभी हग है कि मैं 3000 में खरीद के उसे 4000 में बेच सकता हूँ स्क में कमा कितना लोगा अब मेरे पास तो मैंने future contract किया हूआ स्री थाॉजन में खरीदेगा तो थ्री थांचन में मैं खरीदूँगा और मार्केट में निकलूँगा और जाके जो आज का current price ने मेरे के बात का फूर थाउजन में बेच दूँगा कितना कमाया 4000 कमाया कितना ल contract कर सकते हैं पैसे कम लगते हैं यहां पर और उधर cash market में क्या होता है पैसा जादा होता है जादा लगता है तो यही फ़र्ग है derivative market का कि derivative market में हमें पैसे कम देने होते हैं जिस margin money हमें देना होता है और हमें benefit उतना ही मिलता है जितना कैस्ट मार्केट में मिलता है तो वही चीज है डेरिवेटिव मार्केट अब हम डेरिवेटिव के अंदर बहुत सारा कॉंट्रेक्ट पढ़ेंगे फ्यूचर्स ऑप्संस बाइनुमिल ब्लैक सोल्स मेली और यह रियल ऑप्संस मेली यह प्रैक्टिकल यह पढ़ेंगे में यह चीए प्रैक्टिकल से जो हम प्रैक्टिकल सारा पढ़ेंगे फिर यह थ्यूरी हम पढ़ेंगे तो पहले हम प्रैक्टिकल करते हैं सबसे बहले कैस्ट मार्केट डेरिवेटिव मार्केट मैंने उल्रेडी पढ़ा दिया अब नूर्स की जरी खुद रीड कर सकते हो द्याने derivative market में hedging, speculation, arbitrage purpose के लिए करते हैं जुआ खिलने है, पैसा कमान, speculation, hedge करने के लिए भी करा जाता है arbitrage के लिए भी करा जाता है अब हम फटा फट से पहुच से forward contract में one by one हम क्या करेंगे सारे जो derivative contract है one by one उसके हम discussion करेंगे forward contract बहुत ही simple सी चीज़े मान लीजे मैं हूँ प्रतिक जगात हूँ मैंने आपके साथ है मुझे लग रहा कि future में gold का price बढ़ेगा मुझे लग रहा आभी मान लो पढ़ तोला मान लो 30,000 रुपी से gold का price मुझे क्या लग रहा है कि future में gold का price बढ़ेगा तो अगर मैं gold खरीदने को जाऊं तब तो मुझे 30,000 रुपीस लगीगा मेरा पैसे लगेंगे मेरे upfront है ना लेकिन मैंने क्या सोचा मैं gold खरीदने का contract कर लेता हूँ forward contract कर लेता हूँ forward contract मैंने क्या क्या मान लो आपके साथ ये exchange में नहीं होता अगर मुझे लगता गोल का price बढ़ेगा तो अगर मुझे लगता गोल का price बढ़ेगा तो मुझे आज बाई करना चाहिए तब ही तो जब बढ़ेगा तब बेचके निकल नुगा तो मैंने क्या क्या forward by contract क्या आपके साथ सोधा कि तीन मेहने के बाद मैं आपसे वन तोला गोल्ड खरीदूंगा 30,000 रुपेश में और आपने क्या forward contract क्या forward sell contract क्या मुझे 30,000 रुपेश में बेच होगी अब तीन मेहने के बाद गोल्ड का price वाकई में 35,000 होगी लेकिन मेरे पास तो forward by contract है जिसके चलते मैं आपसे 30,000 रुपेश में खरीच सकता हूँ और market price कितना हो गया 35,000 हो गया मैं 35,000 में इसे बेच दूँगा तो मैंने कमाई कितना क्या 5,000 रुपेश मैंने कमाई किया किसके जरी forward contract के जरी वही अगर इसका price गिर जाता 30,000 की जगा 20,000 हो जाता मालो तो यह यहां पर क्या होता मुझे मजबूर है मेरे पर obligation है मुझे आपसे 30,000 में खरीदना होता फिर market में 20,000 में बेच पाता मेरा 10,000 तो रुकसान भी हो जाता तो यहां पर दोनों होता है जिसे इंडिया पाकिसन मुझे लग रहा इंडिया जीती गा तो इंडिया में बैटिंग लगा दूँगा एक प्रकार का वह स्पेकुलेशन वह एक प्रकार का स्पेकुलेशन वह तो यहां पर अगर मेरा strong belief है कि future में price बढ़ेगा तो मुझे क्या करना चाहिए forward buy करना चाह अगर मेरा strong belief है कि future में price गिरेगा तो मुझे क्या करना चाहिए forward sell करना चाहिए इतना ध्यान में रखेगा strong belief है future में बढ़ेगा vay करो या future buy करो wrong believe future में price गेरेगा क्या करो forward sell करो या forward या future sell करो बस ये ध्यान में रखोगे forward contract मैंने आपको समझा दिया अभी मैं futures आपके साथ discuss करता हूँ देखें अभी मैं futures आपके साथ discuss करता हूँ एक आपका currency का एक portion discuss करता हूँ जो फोरेक्स से देना debt means वार तीन मेने के बाद आपको dollar 50,000 खरीदना पड़ेगा यहां पर को strong believe की बात नहीं हा रही है मेरे पर obligation है कि मुझे exporter को 50,000 डॉलर देना है और आज चलना रूपी पर dollar 90 पर मुझे डर क्या लग रहा पता है फूचर में रूपी पर dollar बढ़ गया तो फिर मुझे ज्यादा प्रेस लगेगा क्योंकि आज अगर मैं 50,000 डॉलर 90 रूपीज की साब हम क्या करेंगे 90 रूपीज में आज ही सोधा कर लेंगे future buy करने का अब आगे जाके अगर मानलों बढ़ता भी है तो हमारा effectively 90 रूपीज भी लगेगा अलग कि future market में यह दिहान रखना यह exchange में trade होता है और यहां पर net settlement हो अब यहां पर आप ठीक है इसको छोड़ दीजे मैंने समझा दिये अब यह main future contract के अंदर आते जहां पर दो चीज़ आपको सिखाने एक speculation एक hedging यह main दो जरूरी चीज़ एक speculation और hedging यह दोनों चीज़ मैं आपको सिखाऊंगा one by one एक बात ध्यान रखना आपको पहले यह पता करना कि आप speculation कर रहे हो कि hedging करो यह दोनों का mix नहीं करेंगे speculation का मतलब क्या बता है मेरा कोई भी investment नहीं कहीं पर भी sets वगरा में यह जिस चीज़ का मैं derivative contract करना चाता हूं उससे related मेरा कोई investment नहीं है मैं just speculate करना चाता हूं मेरा कोई hedging वागरा का purpose नहीं है तो speculation में जैसे मैंने आपको कहा कि आपको speculation करते से में future को predict करना होता future को forecast करना होता है अगर आपको लगता है future में price बढ़ेगा क्या दर होगे मुझे chat box में बता हो क्या दर होगे अगर आपको लगता future में price बढ़ेगा और यहां पर बढ़ने का डर गिरने का डर नहीं होता है वो hedging में होगा speculation में तुम खुले सांड है हमारा कोई exposure ही अगर हमें लगता future में price बढ़ेगा तो हमें क्या करना चाहिए प्रतिक जगाती का strong belief है कि sales price करेगा बढ़ेगा तो बताओ प्रतिक जगाती क्या करना चाहिए future buy करना चाहिए क्योंकि इसको future buy करना चाहिए अब यहां पर अगर इससे लगता है कि reliance का से बढ़ेगा यह सीधा physically reliance का sales खरी देगा आप ऐसे बहुत बहुत लग जाएगे तो वह तो मतलब नहीं option one तो मतलब नहीं हमें हम derivatives पढ़ रहे भी हाँ पर option two में हम क्या करेंगी यहाँ पर हम future buy contract कर लेंगे मान लीजे for example आपको 4000 रुपीस में reliance का future मान लो मिल रहा तो वह भी three months का reliance future आपको मिल रहा 4000 रुपीस में तो हम क्या करेंगे future buy कर लेंगे 4000 रुपीस में क्यों क्योंकि हमें लग रहा है कि बढ़ेगा price तो हमने क्या-क्या future buy कर लिया three months का future buy कर लिया one share का future 4000 रुपीस करके हमने बाइग कर लिया अब बात में आप बता आपका फाइदा कब होगा जब reliance का सेर का प्राइस बढ़ेगा तब ही तो फाइदा होगा क्योंकि आपका expectation भी तो वही था तो अगर reliance का सेर future में बढ़ जाएगा तो आपका फाइदा होगा माल नीचे reliance का सेर future में पता कितना पहुच गया 55 इनिट होगे 55 इनिट होगे तो अग्षींज में क्या होते है डिलिवरी भी होते है क्या सेटल्मेंट भी होते है आप चाहो तो एक्षींज में ऐसा कर सकते हो कि 4,000 रुपीस में जो आपने future buy का contract क्या था था अब 3 मन्स के बाद 4,000 रुपीस में delivery लिय सकते हो आपने फूर्थ हॉजर रुपीस में डिलवरी ले लिए अब इसे आप मार्केट में कितने में बेच पाओगे 55 मिनिट में बेच पाओगे मार्केट में आपने कमा कितना लिया 15 रिट कमा लिया बट इसको हम सिंपल रखने के लिए मैं ऐसा बोलेंगे आपने पहले फूचर बाई किया था फूर्थ हाओजें में अब तीन मेहने के बाद सोदा को काटना होगा बाई को कौन काटे का सेल काटे हो अब यहाँ पर नेट सेटल्मेंट ही करेंगे हर जगा पर हम नेट सेटल्मेंट करेंगे तो फूर्थ हाओजें में आपने बाई किया है आप सोदा प्राइस जो 55 विनिट हो चुका है क्योंकि स्टा कोई फूचर बाई कॉंट्रेक नहीं था आज का जो करेंट प्राइस है उसमें फूचर सब्सक्राइब तो सोदा काटने के लिए तो current price 55 minute में future sell किया हमने profit कमा लिए 1500 रुपेस लेकिन ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा profit कमाऊगे मालो for example आपने future buy किया था 4000 रुपीस में अगर तीन मेने के बाद 3600 होगी है तो अब आपको क्या करना पड़ेगा सोदा काटना पड़ेगा current price में sell करोगे सोदा काटने के लिए 3600 में आपका 400 का नुकसान हो जाएगा आपको उल्टा cash 400 रुपीस दीना पड़ेगा यहाप यह आपको अच्छे से समझ में आगे हैं आपको अब एक और चीज़ है मालो प्रतिक जगाती का ऐसा है कि कोई तो आप बते ही प्रतिक जगाती को future buy करना चाहिए कि future sell करना चाहिए मैंने बाहर बच स्टार्टिंग में बताया था अभी प्रस्ते पूछ रहा हूँ अगर प्रतिक जगाती को लग रहा है कि future में प्राइस गिरेगा डर तो यहां पर कुछ ही निए डर हैंजिंग में पता चले गए हम पर कोई डर नहीं है यहां पर हम खुले सांड है अगर आपका क्या करना चाहिए अंसर आने लग चयां अंसर आने लगें फूचर सेlle करेंगे किस प्राइस में पोर्थ होचिन में चया सैल करेंगे तो हमने क्या क्या करेंगे पैसा तो हम क्या करेंगे future sell को कौन काटेगा बता कौन काटेगा कौन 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 future sell को काटेगा भाई तो बाई करके सोधा काटेगे बाई करेंगे 2800 current price पे 2800 में बाई करके सोधा काटेंगे 1200 rupees exchange में हमारा गेन होगा हमारे account में 200 rupis कैस आ जाएगा तो speculator देखो तो अगर speculator जेसे इमरान हस्मी की movie थी न है न जनरत movie उसका six cents बहुत चलता था फ्यूचर को predict कर लेता तो बहुत पैसे कमाया थे तो वैसे यहाँ पर अगर आप future को बहुत तरीके से predict कर सकते तो बहुत पैसे कमा सकते हो आप तो 1200 रुपीस का हमारा गीर हो गया second case में लेकिन वही आप मालीचे future को predict नहीं कर पारें आपने सोचा था गिरेगा उल्टा 4000 से बढ़के 4000 फाइव इनिट हो गया आपने तो 4000 में future sell किया था यह सोचके कि गिरेगा पर उल्टा हो गया उल्टा हो गया क्या हो गया बढ़ गया तो बढ़ गया अब बढ़ा होना पड़ेगा सोधा काटने के लिए अल्टिमल लिए फाइव इनिट रुपेस का नुकसान हो गया तो अब बताईए क्या speculation के लिए future कित्रा सिंपल है फ्यूचर में speculation तो बहुत सिंपल है डर वगयरा तो सोच नहीं मैं बोला हम खुले सांड है प्यूचर को प्रेडिक करना लगता फ्यूचर में प्राइस बढ़ेगा और बात में जब बढ़ जाएगा तो सोधा काट देना फ्यूचर बाई करके आपका प्रॉफिट आ जाएगा बस बात खदम तो यही था मेरा मैं सारा चीज यहां पर जो लिखा हुआ नोट्स में आप उसको जैसे यह सेल्फ है यह आप खुछ से करना यह में नहीं बताऊंगा यह को मैंने क्रक से क्लिक रखा है अपर अगर आपकी स्ट्रॉंग बिलीफ है बढ़ेगा फ्यूचर बात खतम अब कि हम हैजिंग में आ सकते बता ही बता ही क्या मजा आ रहे की न कोई भी मत छोड़ना ने डिसलाइक करो मुझे कोई प्राप्लम नियुक्स तो अब देखे हैंजिंग में क्या मा सकते स्थाथ अलग तरीके से समझेंगे वाला मैटने यह पर आएगा तो हैंजिंग में आपकी साधी हो रहे कि तो वह वाली चीज़ है एचिंग में basically क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ जैसे मान लीजिए for example आपका reliance का sets already खरीदा हुआ physical sets Reliance का sets मैंने अभी अभी ताजा ताजा जाके अब stocks मैंसे reliance का physical sets खरीदा 3000 रुपीस देंके तो मेरा क्या बाई position already है हाँ या ना मुझे बताइए मेरा क्या बाई position already क्या यह derivative नहीं यह non-derivative मैंने physical sets खरीदा है cash market से कि non-derivative 3000 रुपीस में मैंने ताजा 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 खरीदा मेरे अभ मेरा ड़ बढ़ गया अब मेरा बी की होगे सामतागी मुझे ड़र लग रहा है याद यह तो मेरा three thousand रुपीस डूप जाएगा मुझे लग रहे रिलाइंस का a set तो गिर जाएगा मुझे डर सातार मुझे सता रहा है क्या करो क्या करो आप मुझे बताईंvision इतना एक डड़ लग रहे है तो एक और lawn मुझे सता रहे वो आने वाले एक मेने के लिए डर सतार है पर मैं सोच रहा हूं कि इसको सेट को फिर से बेचूंगा फिर खरीदूगा ट्रांजेक्शन कॉस्ट वगेरा बहुत कुछ लगेगा मैं वह नहीं करना चाहता है मुझे को दूसरा उपाई बताई तो दूसरा उपाई है डेरिवेट डेरि सोदा कटे का मलए सोदा लेवल में आएगा बराबरी में आएगा समच में आ रहें यहां पर मैंने स्पेकुलिशन में बोला ता स्ट्रॉंग बिलीव बढ़ेगा फ्यूचर बई करो यहां पर विलीव सिस्टम काम नहीं करेगा यहां पर अल्रेडी आपका भाइट पोजि नइसी बाइक आ Official अगर मेरे ऐा बीशक्र पोजीशन हे तो मैं अगर मेरे जैल क्या होगा out देखना आप बैख लूगर Prozent there is a Mississippiaksas में अगर आपकी फिशिकल सेट में गंढ़ सेल पोजीशन है और यहां मीका और ना पड़ेगा तो पता है क्या दिमाग में एक दम कलीर हो में क्या होगा लगता बढ़ेगा फ्यूचर बाई करो लगता है गिरेगा फ्यूचर से लेकिन हैजिंग में होता है है जीवन वितीद करूंगा साधी कर ले तो वही सिस्टम यहां पर काम करते हैं है अगर आपका फ्यूचर करना फ्यूचर कर दो बताओ क्या यह बात अच्छी से ख्लीर तो देखना दोड़ो गया अब तैंसर नहीं मुझे अब मैं एक्जामपल के अंदर आता हूं आपको दोड़ा दोड़ा के आगे लेके जाओंगा फ्यूचर सबको तब लगता है मेरे सुना है पर आज देखना फ्यूचर आपको एकदम इजी लगी गया एकदम अराम से रिवाइस हो जाएग आपका वो लोग क्या एकदम सुद है उसने 20 फिजिकल सेर्स खरीद रखा हूँ है टाटा केमिकल्स का 1750 करके तो इसका 35,000 का बाई पोजिशन तो मैं सीधा लेके चलता हूं यहां पर अब देखे यह सेर मार्केट यह कैस मार्केट में मेरे देखिए क्या है बाई पोजिशन है 35,000 रुपीज का बताई करूँगा है ना उवव्यस ली बात है उल्टा ना तो फ्यूचर सेल करूँगा साधी सुद्ध है तो तलाग देख तो मैं क्या करूँगा फ्यूचर को सल करूँगा तो मुझे ही हाँपर पता है फ्यूचर मिल रहे है तो तो मेंस का फ्यूचर एविलेबल है 1750 एक cash market में buy position है और एक मेरा future market के अंदर sell position अब यह देखे अब आगे क्या हुआ पता है आगे मालो दो मेने के बाद आप देखोगे price बढ़े या गिरे आपको कोई फरक नहीं पर मालो दो मेने के अपात price 138.00 वह गया तो अब बताईए आपका buy position में नुकसान होगा by position तो सेल पोजीशन में गिरने से फाइदा होता है तो बाई पोजीशन था 1750 करके अब अगर मान लिजिए सेर का प्रैस गिर के 1380 हो जाएगा तो आपका रिवाइज बाई पोजीशन कितने का हो जाएगा पत्ता 20 सेर इंटू 1380 यानि इतने का हो जाएगा तो जो 35,000 के आपकी investment value थीने portfolio की अब वो बन गई है 27600 तो मतलब आपका नुकसान कितने का हुआ 7400 का हुआ cash marketing क्योंकि सेर का प्रैस गिर गया capital loss हो गया बस बात खतम तो यहां पर देखो सेर का प्रैस गीरा हमारा capital loss आगया वो यगर future market में देखो derivative market में देखो मैंने future sell कर रखा थे आपर 1750 करके अब सोधा काटने के लिए क्लिए में क्या करूँगा फ्यूचर market में तो सोधा कटने करना दो मेहने के बाद current price में दो मेहने के बाद अगर 1380 होजाएगा मैं 1380 सेर करन करन कार एक करूँए करके सोधा काटोगा 27,600 में बाई होगा इतने में सेल था 7400 का फाइदा होगे तो आप देखे एक तरफ नुकसान तो एक तरफ फाइदा आपका overall effect कुछ भी नहीं हो नील आपका overall effect मतलब अगर मालीजे सेर प्राइस फ्यूचर में कुछ भी उतार चाड़ा हुआ है उससे मुझे फरक नहीं परने वाला क्योंकि मैंने हैजिंग कर लिए क्योंकि मैंने क्या क्या है वह वाली बात है आप जैसे मालीजे आप गल्फ्रेंट बनाओगे तो अब को डड़ लगी ह आपने सेर मार्केट के साथ फूचर मार्केट कर लें जिससे आपको क्या बेनिफिट मिल रहा है एक तरफ आपको नुकसान तो एक तरफ आएदा मतलब अब केस्टू एक और लिता हूं जैसे मैं नहीं आपर लिया कि 1750 से प्राइस गिर गया 1380 कि गिर गया था तो मेरा भी हो जाएगा यहनि बूचो आपकी गल्फरेंड है ना वो चाहिए बत से बत्तर हो जाए या देवी बन जाए आपको कोई फर्ग नहीं पढ़ने वाला क्योंकि आपने क्या क्या हैजिंग कर दिया आपने गल्फरेंड को ब्रेक अप करके हैजिंग कर दिया तो अब सब्सक्राइब की करोगे हैं तो एक तरफ सीम इमांट का नुकसान हो गया वही खेले आपका तो अब यहां पर मुझे बताइए अगर मज़ा आ रहा तो लाइक ठोक के जाना तो अब मुझे बताओ क्या यह समझ में अच्छे से फूचर्स में आपको समझा दिया अब फूचर्स के अंदर मैं पता है एक फूटी सी चीज डानने वालो बीटा वह आपको मैं समझाओंगा फिर फ्यूचर के कोशियंग करेंगे फूचर खतम हो चाहेगा हां सर खतम हो चाहेगा थोड़ा सा यह पता हूँ है मार्जिन मनी के बारे में म्यू प्लस ट्री टैम सिग्मा वो बताऊंगा थोड़ी पोद एक तो कोशियंद कराऊंगा फ्यूचर खतम आप बले बले यह बले फिर ऑप्सन में आजएगे और पानी है फिर बाइनो में आएगे वो भी और पानी है ब्लैक सोल्स भी अराम से हो जाएगा सब क कुछ नहीं है आपका तेंसन की तो कोई बात ही नहीं है बेवज़ा डरती हो आप लोग अब कोई बोले या आपको बढ़ने से पहले आज ही पूरा ख़तम करा आगे बेजूंगा आपको में आप बदे कोई बोलेगा आपकी अप टफ है फूचर के टफ लग रहे हैं अब गप लग रहे हैं तो अब देखिए बिटा का में रूल बता रहा हूं जैसे अब मतलब कि यह समझे मेरा का सेड्स खरीदा हुआ करना चाथ है तो मुझे क्या सोचा पता है तीसीएस का रिलाइस सोरी टीसीएस का future बीज दू में रिलाइस का सेर्स में by position है और मैंने सोचा अगर मैं क्या करूँ टीसीएस का future sell कर दू बता ये समझ में आरे क्या ऐसे होगा ऐसे तो नहीं होगा आप बोलोगे कि मेरी मेरा प्रिया के साथ में में ब्रेक अब दूसरे के साह करना चांब मैं जिसके सद्रिस्टा उसे के साथ तो वैसे अगर रिलाइंस का सेर्ट का भाई पोजिशन है तो रिलाइंस का फ्यूचर संट करना पड़ेगा अब टी सिए ऐसे से जिसका आपको future मिली गई जैसे रिलाइंस वगेरा का future फिर भी मिल जाए लेकिन और बहुत सारे ऐसे से से उसका future अपको मिली गई अब क्या करोगे मालीजे मेरा ट्राइडेंट का सेट में बाई तो वहाँ पर मैं क्या करूगा पर निफ्टी का future यह सेंसेक्स का future करूंगा बट अब वहाँ पर एक relationship करना होता है चूँकि जो रिलाइंस का सेट में movement है up and down वो निफ्टी के सेट में movement उतना नहीं होगा न आप बीटा कि अगर मैं बात करूँ बीटा का मार्केट का बीटा हमेशा 1 होगा तो stock का बीटा क्या होगा stock का बीटा निकाल सकतो portfolio में पढ़ा हूँ अपने changes in stock return divided by changes in market return ज्यादा इसके बारे में बात नहीं करूँगा आपका stock return में क्या changes से देख लीजे और market return में क्या changes से देख लीजे उससे आपको किसी भी stock का बीटा मिल जाएगा आपको जिसने आपर example के तोर पे मैंने क्या रखा है कि stock return का changes आपका 6% market return का changes आपका 12% मैंने portfolio का revisionary वीडियो भी यूटूब में बोले कि changes निकाल सकते हैं जैसर बीटा एक वल changes in stock return by changes in market return है ठीक वैसे changes in market return इधर ले जाओ changes in market return क्या होगा changes in stock return बाइब बीटा होगा और changes in stock return क्या होगा बीटा इंटू changes in market return होता अब आम से मैंस के कर सकते तो आप निफ्ती या संसेक्स का फ्यूचर साल कैसे करोगे उसका हम आपके साथ बात करेंगे और देखिए अभी यह रिविजनरी वीडियो है तो हर चीज़ तो मैं टीप में नहीं समझाने वाला है ना मैं उपर उपर से बताऊंगा जहां पर लगता है जरूरी नही 500 सेर्स परचिस के ट्राइड लिमिटेट का 60 रूपीज में ती नाव वंट्स परफेक्ट हैजिंग फोर त्री मंस क्यों क्योंकि इसको डर लग रहा है थोड़ा स्लोप पढ़ाओगे स्पीड है बहुत अरे स्पीड है क्या तर आपके डिस्टनरी में डिफिकल्ट वर्ड एक्जिस्ट ही नहीं करता थेंक्यू सुमच स्पीड है क्या बात कर रहें आप ती नाव वंट्स हैड ती नाव वंट्स परफेड हैजिंग फॉर त्री मंस ट्राइड ये डिखिए अविलीबल ही नहीं निफ्टी का फ्यूचर्स अविलेबल है ठीक है इंडेक्स स मारकेट के कंपरीजन में हमारे سैर्टस मारकेट के कंपरीजन में~~-1.5 x जाधा…. क्योंकि मार्केट का वीट तो हमेशा biggest one होता है और आपका ट्रायD Coalition का वीट था 1.5 तो बता ये ाहम किया बस यह चीज़ ध्यान दीज़ेगा फिर आगे एक दमीज़ी हो जाएगा आपका 30,000 रुपीस का बाई पूजीशन है अब आपको क्या करना है निफ्टी का फ्यूचर सेल करने के लिए क्यों कि आपका 1.5 टैम्स रिस्की है तो आपको 1.5 टैम्स फ्यूचर सेल करना पड़े करेंगे जितना हमारा बाई पोजीशन है उसका मल्टिफ्लाइ करतो बीटा से आपके बीटा से मल्टिफ्लाइ करतो उतने का फ्यूचर आपको सेल करना है तो आप देखिए हमारा यहां पर एमांट ओफ निफ्टी फ्यूचर हमें कितना बेचना है 45,000 का बेचना है अगर ट्राइड का फ्यूचर मिल जाता तो 30,000 का ही बेचते लेकिन ट्राइड का फ्यूचर नहीं निफ्टी का सारा ले रहे और निफ्टी और हमारे बीच में 1.5 तेंस का रिस्त है हम 1.5 ज्यादा रिस्क है तो इसलिए हमें 30,000 की वज़ए 30,000 into 1.5 45,000 का फ्यूचर हमें सेल क तो आप मुझे बताएं एक फ्यूचर 5,000 में ट्रेड कर रहा है तो मुझे 45,000 का फ्यूचर सेल करने के लिए कितना नंबर ऑफ कॉंट्रेक्ट सेल करना पड़ेगा 45,000 डिवाइड वाइड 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 फ्यूचर अगर मैं बेचू 5,000 फिसका बेच सकता हूं तो तो तेर्स पे 60 रुपीज करके 30,000 का मेरा बाइड पोजीशन है मुझे समझ में आया अब हैजिंग करने के लिए उल्टा करूँगा तला करूँगा बाइड मतलब सेल करूँगा सेल क्या करूँगा और हमने निकाल भी लिए निफ्टी फूचर हम क्या करेंगे 9 कॉंट्रेक् यानि 45,000 अब आप मेरी बाद ध्यान सो सुनिए तीन मेहने के बाद मान लिजे सेर का प्राइस 8% से गिर गया मेरे साथ पार्टिसिपेट यहां पर नहीं करो के मज़ा नहीं आएगा तीन मेहने के बाद सेर का प्राइस 8% गिर गया तो बताए क्या निफ्टी भी 8% था? मार्केट के कम्परीजन में. मार्केट तो One Time है. हमारा स्टोग 1.5 टेम है. तो अगर हमारा स्टोग 8% से गीरा है तो आप मुझे बताएं निफ्टी भी 8% से गीरेगा कि कुछ अलत पर्षेंट से गीरेगा. और अगर गीरेगा तो कितने गी रहा है यहां पर ठीक है और बीट है आपका 1.5 यह डेटा बेठा दीचे आपका आजाएगा आजाएगा मतलब यह समझ लीजे अगर फीजिकल से नहीं 5.33 परचंट से गिरेगा तो यह हमें पता चल गया यह दोनों हमें पता चल गया अब अब बताईए अगर मेरा इधर बाई पोजीशन है 30,000 रुपीज का 8 परचंट से अगर यह गिर जाएगा तो मेरी इन्वेस्मेंट वेलू अब क्या रहेगी 30,000 इंटू 92 परचंट कर लिजे सीधा 30,000 इंटू 92 परचंट सीधा कर लिजे 27,006 मिनिट कर रहेगा मतलब मेरा 2400 का कैपिटल लॉस होगा 30,000 मैनेस 27 27,600 मेरा क्या होगा 2400 का कैपिटल लॉस होगा लेकिन वही अगर मैं निफ्टी फ्यूचर की बात करूँ निफ्टी फ्यूचर में मैंने सेल कर रखा हुआ है अब सोधा काटने के लिए क्या करूँगा बाई करूँगा तीन मेने के बाद कितना वही 9 कॉंट्रेक्ट बाई जो है ना तीन मैने के बाद वह 4733.33 हो गई है तो यहां पर अब देखिए सेल किया 45,000 में अब बाई करेंगे 9 कॉंट्रेक्स इतने रेट बे 42,600 में तो यहां पर अब देखिए सेल का फिगर बड़ा है बाई का छोटा है मतलब गेन 20.08 का फाइदा हो गया तो अब देखि है कि आपका जो बीटा का रिलिशन है उसे हिसाप से रिटर्न में चींजे साएंगे तो यहां पर अगर 8% चींज आएगा तो यहां पर 5.33% चींज आएगा बताओ क्या यह बात एकदम अच्छे से क्लियर हो गई है अगर यह क्लियर होगी तो आगे बढ़ते हैं अब आग केस में यह केस 2 है यहां पर अब देखिए अगर फिजिकल सेट 12% से बढ़ेगा तो निफ्टी जो है वो 8% से बढ़ेगा इस बर बढ़ रहा है पिछली बारी गिरा था इना इस बर बढ़ रहा है तो अब देखिए तीन महने के बाद 30,000 जो है वो 12% से बढ़ जाएगा औ आपका कैपिटल गीन आ जाएगा 3,600 का कहा पर कैस मार्केट में हमारा कैपिटल गीन आ जाएगा 3,600 का वह अगर मैं निफ्टी फ्यूचर की बात करो तो निफ्टी फ्यूचर में मेरा सेल पोजीशन था 45,000 का तीन महने के बाद निफ्टी के प्राइस हुए वो बढ़ ग तो एक तरफ देखिए फाइदा तो दूसरी तरफ आपका नुकसान हो गया अगर आप हैजिंग से भी आप मान लीजे वाकिव हो चुक है तो अभी तीन चार चार पाच पोश्यन में आपको कराऊंगा वह कराते ही रफा दफा हो जाएगा मारा फ्यूचर का काम तमाम बता फटा फट से थमसब करो लाइक करके तम पहुचा तो अभी 400 लाइक हो चुका 500 लाइक पहुचा तो मैं समझ जाओंगा कि सबको क्लियर हो गया एक दम अच्छे से 500 लाइक पहुचा देते हैं अगर अभी तक समझ में है तो अभी हम कोशिन करेंगे और कोशिन को भी फूर खुला सार्ण अगर लगता फूर में बढ़ेगा फूर बाई लगता फ्यूर में गिरिएक करेंगे तो बहुचा में क्या पता समालों कि मुझे असा लगते हैं यह सब का क्लियर हो रहे हैं गलती हो सकती है लिखने में गलती हो गई है यहाँ पर आपका नुकसान नहीं है कि अधर से तो केस वन है इसलिए अभी ठीक हो जाती कभी कभी रिटन में कोई गलती हो जाती है आगे बढ़ना माफ्स करते हुए इसका मतलब क्या है कोफी नहीं पे रहे बस मंगवाने वालों भी कॉफी में तांकि एक्टम जुनून आजाए जोस आजाए अग्दम अच्छे से नाइंटी क्रोड का आपने इंवेस्मेंट क्या पोट्फोलियो से बहुत अलग अलग से अपने इंवेस्मेंट कर रहा हुआ तो अगर आप बहुत सारे में इंवेस्मेंट करोगे तो उस पार्टिकुलर से पोट्फोलियो 1.1 यानि इसका बीटा जो है वह 1.1 किए सेंट बैंक बैलेंस दियान रहे हमेशाए जीरो नहीं इसका बीटा कितना होता है ध्यान रहे हमेशा जीरो होता है कि इसमें कोई रस्क इंवाल नी रहता है अब मुझे buy sell जो भी करना चाहिए कितना amount का करना चाहिए इस बार में आपके उपड़ चोड़ता हूं क्योंकि मुझे लगता आप मेरे साथ रह रहे के smart हो गए आप उश्यार हो गए आप मुझे बता सकते हूं मुझे बताइए पड़ावड से जल्दी जल्दी बताओ 90 क्रोड का buy position है मैं hedging करना चाहता हूं मतलब तलाग देना चाहता हूं तो मैं future sell करू की buy करू और अगर nifty future मैं sell करूंगा तो मुझे कितना amount का करना ची answer आने लग गया 90 क्रोड इंटू 1.1 99 क्रोड का future sell करना पड़े अब मैं आपको एक दो बात साथ साथ बता देना चाहता हूं derivative market में एक्षींज में trade होता है और एक्षींज में आपको बता लॉट साइज होता है इंडेक्स किसका होता है सहर का नहीं होता है निफ्टी सेंसेक्स वगिरा का होता है तो इंडेक्स का future 4300 लेवल का है मुझे टोटल 99 क्रोड का future sell करना है और एक कॉंट्रेक्स करना है तो मतलब अगर हम 4605 कॉंट्रेक्ट और लॉट साइज 50 यूनिट इंटू अगर हम कर दे कितना कि 4300 करते पर दिखे हम क्या करेंगे 4605 का आड़े करेंगे एक कॉंट्रेक्स का दामें 43 यूनिट नाएं का अप देखिए आपको इतना का करना पड़ेगा थुड़ा ज्यादा होगा होगा उपाई नहीं यह पर फेक हेजिंग माला जाया क्योंकि यह 99 क्रोड माने 75 यू नहीं महत्वा नहीं रहती है तो अब देखिए हमारा यहां पर क्या है पिजिकल सेर्स और इंडेक्स चूचर ठीकि अब मैं आपको समझा रहा हूं देखिए कोशन में लिखा हुआ है है lefa means को लगता है की इंडेक्स 10% से घिरए इंडेक्स मतलब market तैन पर्संट और अगर मेरा वन पॉन्पर्षन से गिरेगा अगर मेरा इन्देक्स 10 x 1.1 और index futures मेरे 10% से किरेगा तो मेरे अभी cash market में मेरे क्या position है 90 क्रोड का investment है portfolio of sales में यह देखे 90 क्रोड का investment है portfolio of sales में और उधर अगर मैं index future की बात करूँ यहाँ पर मैंने index future sell कर रखा हुए 4605 contract 50 का लॉट से 4300 पर index की value अभी तो इतना आप करोगे तो इधर 90 क्रोड इधर 99 क्रोड नहीं है 75,000 एक्स्ट्रा से उपाई नहीं तो यह हमारा दो position है यह हमने हैंजिंग किया इधर buy है तो इधर sell है अब क्या हुआ जो भी एक मेहना यह जितना time बोला इन्होंने जो भी future में आपका बोलाने time मालों एक मेना दो मेरा बाद 10% से आपका index future गिरेगा physical sets 11% से गिरेगा तो buy position है 90 क्रोड का 11% से अगर आपका गिर जाएगा तो 90 क्रोड इन्टू 11% आप देख लिए कितना का नुकसान होगा आपका या फिर आप revise value भी निकाल सकते तो 90 इन्टू.89 इतने की revise value है और मतलब 90 क्रोड से इतना गिर गिया है यानि 9.9 क्रोड का पोटफोलियों का नुकसान है इतर नुकसान है अब index future में हम क्या करेंगे sell क्या है तो सोधा काटने के लिए हम buy करेंगे अगर मान लिजे 10% से गिरता है तो 4300 जो इंडेक्स का भाव आज चल रहे है वो 10% से गिर जाएगा तो इसका भाव हो जाएगा 3870 तो हम क्या करेंगे future में sell को काटेगा कौन buy हम same number of contract buy करेंगे सोधा काटने के लिए बूलना म तो sell buy से आपका इदर देखें गेन आ रहे है कितने का नाइन क्रोड नाइन क्रोड क्रोड का इदर गेन आ रहे है तो इधर नुकसान इधर गेन overall effect क्या हुआ नील हुआ यही अपके अंसर को justify करते हैं इन्होंने यही बोला आप से इन्होंने यही पूछा कि अगर मालो market 10% से गिरेगा तो आप अपने answer को substantiate करें कि manager का apprehension materialize करेगा क्या मतलब hedging हो गया क्या perfect तो आपको यह अपर दो answer देना है एक तो 4605 contract हम enter करेंगे future sell करेंगे 4605 contract into 50 into 4300 और हम यह भी बता देंगे hedging करके हम उसका 10% से market गिरेगा तो physical sets 11% से गिरेगा ultimately आपका overall effect नहीं देंगे answer को तो यह देखिए यह वाला किस्ता आप अराम से निकाल लोगे और यह वाला किस्ता कर दो कि अपने answer को justify कर दिया बस बात खतम बताई आगे बढ़ सकता हूं की नहीं बताई मुझे क्या यह क्लियर है कुछ भी दिक्कत नहीं यह कोशिन एक्जाम के लिए important है LDR लिख दो लिख दो एक्जाम के लिए important यह कोशिन यह कोशिन एक बार आप जरूर से practice कर लिजीगा रफ्क में सही practice कर लिजीगा बताओ किया मैं आगे next question में बढ़ू आया ना तब तक में कॉफी के इंदजाम कर वाले तो कॉफी पिलूआ जोस आ जाएगा पुरा रपार पढ़ा देंगे तम अच्छे से पुरा सा कॉफी देना पुरा सा जल्दी देना परफेक्ट है यस आगे बढ़ते किसी को भी समझ में यह तो बताओ रिविजनरी वीडियो पर फिर भी पूरा मेनत कर रहा हूं मैं ताकि आप सभी बच्चे को समझ में है जो धिरे समझता जो पी समझता सभी के सभी को फोकस कर रहा हूं मैं सभी को समझ पाए बताए यह एक दम अच्छे से हैं यह सरुना जी आज इस अभी को कॉफी बिला दूंगा यह सोजस्वाजी पूरे सर अभी कॉफी ले ली तो बाद में घर वाले नहीं देंगा ठीक है अभी पी लेंगे बाद क्या बाद में देखा जाएगा अब आ जाते हैं नेक्स कोशिन पर यह कोशिन भी बहुत ही आसान बहुत ही सिंपल है प्रेटल का पॉर्ट रूपीस 85 लाग का एट करेंट प्रिस करेंटली 85 लाग का पॉर्टफोलियो और 15 लाग कैस भी है पीटा ओव सेट पॉर्फोलियो 1.6 है यह जो 85 लाग का आपका सेट पॉर्फोलियो 1.6 अफ्टर 3 मंच सेट प्राइस 3.2 परचन से गिर गया अब बताए यह तीन महने के बाद अगर सेट 3.2 परचन से गिर और आपका बीटा 1.6 यह तो बताई मार्केट कितना से गिरा होगा मार्केट कितना से गिरा होगा यही मुझे आप से सुनना सर्स यह बनने के पाद आपके घर कॉफी ट्रेट आपको फिर तो पाटी देनी पड़ी मैं कॉफी फिलाओंगा मिठाई गिराना तो आप मुझे बताइए यहां पर अगर आपके साथ लाइव का मतलब ही क्या है जो का ही गिरावट और सहर का ही बीट है तो तो मार्केट का पॉल आ जाएगा कितना कितना आ जाएगा मार्केट गिरेगा 3.2 डिवाइट बै 1.6 तो परटशन से एकदम सही सभी ने एकदम अंसर देश यह तो मजारे को सब पार्टिक्टिपेट करें मजा आ रहा है तो परटशन अब आगे क्या लिखावा है डेट्रमाइन करके बता है यह करेंट पॉर्फोलियो बीटा 1.6 तो दिया हुए है यह सbenकाशन पूछ रहें आपसे इनकलोड करेंखोत्य पूर्टपॉलियो का, बीटा मता रहेए तो मता देंगे हम 100 जो है उसका 1.6 है 15200 का 0 है तो आ जाएगा यह देखिए 85% आपका investment है ना सेर्स में उसका 1.6 है 15% cash में investment है जिसका बीटा 0 है मतलब आपका portfolio बीटा आगे 1.36 बस बागता थम यह portfolio बीटा इनको link देना चाहिए इंक्लूडिंग cash पर चलो cash को भी portfolio का हिसा मान रहे तो आपका portfolio बीटा आ चुका है आप अब point number 2 में यह हुआ अब मुझे एक बात बताओ अगर आपका 85 लाग का buy position है आपको लगा हुआ है डर ठीके तो आप क्या करोगे निफ्टी future buy करोगी की sell करोगी यहा द्यान रहे झाल रहे यहां डिलो बीटा पूझे की तेन मेंने के बात का बताओ यहां रखे एक नातर मनुझे है वसको में की आप का पोर्टफोलियो बीटा बताई है अगर ट्रेडर जो रहना वो लॉंग पोजिशन में चला जाता है अंड्रेट लाग निफटी फूचर का लॉंग पोजिशन में अगर वो चला जाता है तो आप हमें बताईए पोड़ा दिये कि इसने अपने रिस्ट को बढ़ा दिय आप मेरी बास समझो अगर आपका कोई specific beta है और अगर आप मान लीजे हैज करते हो तो आप उल्टा जाते हो बाई position अब sell करते हो तब आपका है जीरो होता है लेकिन यहां पर आपका बाई position था 85 लग का आपने उल्टा और 100 लग का आपने क्या क्या पता है बाई position खरा तो यहां पर आपका उल्टा बढ़ रहा है वही हम यहां पर निकालेंगे अब देखो यहां पर इन्वेस्मेंट इन सेर से हमारा 85 लाग का जिसका बीटा है 1.6 कैस हमारा 15 लाग का जिसका बीटा हमें पता है 0 लॉंग पोजीशन हमने लिए निफ्टी फ्यूचर का निफ्टी का तो बीटा 1 हो दाई हमें पता है 100 लाग अब यहां पर आप देखे तीन महने के बाद हमें प कब गिरा होगा यह सेर कब गिरता है जब मार्केट गिरता है मार्केट 2% से गिरा तभी तो सेर और सभी सेर्स गिरे होंगे तो सेर्स 3.2% से गिर है तो हम मुझे पताएए अगर 85 लाग का आपका सेर पोटफोलियो है और सेर अगर आपका 3.2% से गिर जाएगा तो आपका revised portfolio of sets क्या होगा इपर rough करते ना ताकि दिमाग में घुसे एक्जाम में यह नहीं सोचना पड़े कि कैसे present करना दिमाग में सब घुस जाए हां 85 लग का सेर portfolio का investment है 3.2% से अगर सेर गिर जाएगा हमारा तो हमारा revised investment value कितने का होगा kt2.28 का होगा समझ में आया और उधर हमने क्या क्या 100 लग का nifty future buy किया था निफ्टी कितने से गिरा होगा market 2% से गिरा है तो आपका market में कितना होगा आप सोधा काटने के लिए आप sell करोगे 100 लग की value जो है वो 2% से गिर के कितनी हो जाएगी 98 लग हो जाएगी 100 ल का 2 लाग आपको cash देना पड़ेगा क्योंकि nifty future में settlement करोगे और वहाँ पर 2 लाग रुपीस आपको क्या करना पड़ेगा cash रुपिया देना पड़ेगा तो अब मुझे अब यह बताईए आपका नुक्सान क्या क्या हो जब market 2% से गिरा है आपका share portfolio में भी नुक्सान होग और इधर आपका nifty में भी नुक्सान हुआ सेर portfolio में नुक्सान कितना हुआ 85 लाग बन गया 82.28 लाग 2.72 लाग का आपका share portfolio में नुक्सान हुआ और जो आपका nifty future है वो 100 लाग की जगा 98 लाग बन गया वहाँ पर 2 लाग का नुक्सान हुआ यानि total कितने का हुआ 4.72 लाग का नुक्सान हुआ तो लाग आप बोलोगे सर कैसे देंगे हम कैस से देंगे तो यह जो कैस हमारा 15 लाग ने यह अब 13 लाग का रह जाएगा और यह 85 लाग जो है ने यह 82.28 लाग का हो जाएगा हमारा नुक्सान हुआ 4.72 लाग का अगर मैं आपसे percentage पूछूँ पता ही ने को मेरती वहाँ पर हमारा 4.72 लाग का नुक्सान हुआ है तो कि मैंने अच्छे से प्रैजन क्या देख्या है कि मृइस निक्सान हुआ तो कहां जब मार्केट 2% से रहा है परसिंटीज वाइज निकालोगे तो कहां से नुकसान हुआ 100 लाग का अपका पोट्पोलियू था घ्याने निफ्टी फूचर में कोई पैसा नहीं लगता है हमने सहर में 85 लाग का इन्वेस्मेंट के कैस 15 लाग का है 100 लाग में से 4.72 लाग का नु पैस्मेंट हो गया 82.28 लाग का और कैस हमारा 50 लाग का था पर निफ्टी में हमने एक्षेंज में तू लाग देना पड़ा नुकसान वजो तो कैस 17 लाग का यनि कितना 95.28 लाग का हो गया तो गिरा कितना 4.72 लाग किरा कहां से 100 लाग से इन्टू 100 यानि 4.72 परसेंट का ग गिरा हो एकप मौौचर फरसेंट का मार्केट 1 परसेंट से गीरता है मतलब यह होता है कि मार्केट 1 परसेंट सेगे पर आपका परसटो अगर market 10% गिरने पर आपका stock 20% से गिर रही, मतलब आपका beta 2 है, अगर market 10% से गिरने पर आपका stock 15% से गिर रहा है, मतलब आपका beta 1.5 है, changes in stock return by changes in market return, तुम यह बोलेंगे beta equal what, beta equal what हम लिख सकते है, beta equal changes in, यहा के लिए stock नी बोलेंगे, यहा के लिए overall, रिटन ओवरॉल पॉर्फोलियो रिटन न बोल सकते हो डिवाइड बैं चेंजेस इन मार्क रिटन हमारा ओवरॉल चेंजेस क्या हुआ पॉरे पॉर्फोलियो में जब मार्केट 2% से गी रहा तो आपका बीटा क्या हैगा 1.36 है मैं आपको बता रहा हूं और भी बहुत कुछ डीप इसमें एनलाइसिस किया जा सकते हूं और भी डीप एक्स्प्लेनेशन मैं आपको यहां पर दे सकते हूं बट मैं आपको नहीं द बात करता हूं दूसरा वाले में आपको क्या करना है आपको यह देखना है कि मार्केट स्टॉक 3.2 पर्षं से गी रहा तो मार्केट 2 पर्षं से गीर है मतलब आपका 85 लग बन गया 82.28 लाग और उदर मार्केट भी 2 पर्षं से गीर है तो आपका 100 लाग का लॉंग अपसान है 100 लाग में से मलब 4.72 पर्षं गीर आपका जब मार्केट 2 पर्षं से गीरा तो मार्केट 1 पर्षं से गीरता तो कितना गीरता 2.36 पर्षं उतना ही करना बस तो बताई क्या यह क्लियर एक्दम अच्छे से आपको ऐसे प्रेजिट करना मैंने क्लास के बद्चुप और अलग अलग तरीके से निकालके दिखाया था बट वह आपको एक्जाम में नहीं करना इक्जाम में आपको आईसे के तरीके से करना मार्केट का पिटा हमेशा वन होता है मेरे भाई मार्केट का पिटा कभी भी आपका वन से ज्यादा नहीं होगा कि यह अब हाँ पर चेंजेस हम देख रहे हैं ओवरोड ठीक है पोलो क्लियर एकडम अच्छे सें अब मैं Cost of carry model आपको फटा फट से समझाओंगा और उसके बाद एक कोशें नैं Cost of carry model से रिलेटेड आपके हम बहुत सिंपल है Cost of carry model इसको सिंपले से समझाने के लिए एग्जामबल भी रखा आप धिहां से सुनेगा मा ली जो मैने 5000 सो उधार लिए Πाइसे 10% के इंट्रस पाद मेरा कॉस्टिंग कितना लगा एक तो 5000 रुपीस outright už उधार ली 10% के इंट्रस पे 6 महने का उडेंक को जा sóड़े 자신. इन्टू 10% इन्टू 6 बेट वल यहीं आपका एराउंड 250 रुपीस इंटरेस्ट भी आएगा आपका तो आप मुझे बताईए मैं मिनिमम कितना प्राइस में बेचू सेर्स को कि मेरा घाटा नो ब्रेक इवन कितना रहेगा या 6 मेन किता आप 5000 रुपीस का सेर्स 5000 में बेचू तो आपका प्रेक इवन नहीं आपका तब होगा जब आपका जो इंटरेस्ट वॉस्ट है वो भी रिकावर हो जाया तो यहां पर आप यह समझे कि 6 मेने के बाद का सेर्स का प्राइस हुए वह थियोरिटिकल है क्या होना चाहिए प्रट प्राइस जो था वह तो हो गई प् अब एक ओर्षी में बता रहूं माल लीजे मैंने 5000 रुपीस देखे सेर्स खरीदा और यह 5000 रुपीस मैंने बैंक से उधार लिया है बैंक को मुझे 6 मेने के 250 रुपीस जो है के इंटरेस्ट भी चुका लेकिन माल लीजे 6 मेने के दोरान मुझे है न इस कंपनी का मैंने सेर सेर्स लिया था उन्होंने मुझे डिवरेंट डिविया 20 रुपीस का माल है अब बताइए मुझे मिनीमम कितना रुपीस में बेचना चाहिए तो मैं बोलूंगा तो मेरा इंटरस्ट है टोडल मुझे 525-0 मिल जाना चाहिए मेरे मेरा काम बन जाएगा ब्रीक इविन हो जा 20 रुपीस का तो बच्चा होगा 523-0 मुझे मिल जाएगा तो मैं खुस हो तो वही वाली बात यहां पर आ रही है कि अगर यहां पर जैसे 15 रुपीस लिखा है मैंने अगर 15 रुपीस मुझे डिवरेंट के रूप में मिल गया है तो एक्सपेक्टेट प्राइस जो है 5235 हो हुआ है तो एक मैने का फ्यूचर प्राइस का यहां से निकलेगा मतलब यह जानो कि एक मिने के बाद क्या होगा ब्रीक इवन हम मोलेंगे देखो कि यह सही है कुछ घरबड तो नहीं हुए है आपको ब्रेश में को गरबड हुआ है कि देख लेता हूं तो यहां पर दिखिए 4000 मुझे चाहिएगा spot price उसमें interest जोड़ूँगा एक मेने का 4000 इंटू 10% इंटू 1 by 12 क्योंकि वन मन्थ future निकाल रहा हूं यह दिखिए इंटू 1 by 12 डिविरेंट मैं माइनस करूंगा यहां डिविरेंट लिखा हुआ रहे हैं तो phase value से इंटू 1 घ्रिट लिखा हुआ रहेगा तो market price होगा मालीजे spot price उसका phase value 100 अगर सिर्फ डिविरेंट लिखावा रहे तो 5% इंटू 100 लगाओ लिघा तो जब लिखावार है तो time period बे आएगा एक तो market price पे लगए गा दूसरा time period बेगे तो आपका देखे spot price में interest जोड़ेंगे divirant minus करेंगे तो cost of carry model यही कहता है आगे मैंने यहापर कहीं लिखा है यह दिखे cost of carry model के साबसे future price कैसे निकालोगे spot price में आप interest जोड़ दीजे divirant minus कर दीजे एक storage cost भी होता वो जोड़ना होता convenience minus करना होता पर mainly आपके exam के लिए जितना books में question उसमें यह तीन चीज़ है spot interest और divirant तो यहाँ पर अब देखिए आपका theoretically one month का future price आगया 4016.67 आगया आपका बात खतम है न तो spot में interest जोड़ा divirant minus के अब अगर अगर आप उले 3 months का future price निकालना है तो क्या करोगे spot price पे तीन मेने का इंट्रेस जोड़ दीजे और तीन मेने का divirant minus कर दीजे तो 4000 इंट्व 10% इंट्व 3 by 12 4000 इंट्व 5% इंट्व 3 by 12 पस बात कदम six months का future price निकालना है तो आप spot में क्या किजे six months का interest जोड़ दीजे six months का divirant minus कर दीजे आपका six months future price आ जाएगा बात कदम तो अब यह समझे आप यहां पर future price जो होगा उसमें क्या होगा spot plus interest minus difference अब storage cost नाम कीजे भी future price में add हो जाए उसके पीछे कारण यह है कि आप देखिए हम क्या करते जो cash market और जो derivative market दोनों का parity में लाना चाहिए तो अब ही देखो अगर real में कोई potato जो है अगर वो commodity market है मालने चाहिए mcx commodity market अगर commodity market से अब real से commodity market है हमने cash market से सीधा potato खरीद है उससे store करोगे storage मार्केट में तो अपका storage का खर्चा लगता नहीं तो future price में वो adjust कर देते हैं जो भी चीज आपके cash market में होने का है वो सारा future में adjust हो जाता है तो storage का खर्चा हम क्या करेंगे adjust कर देंगे आप तो आप यह समझे interest cost और storage cost plus हो जाता है और convenience yield नाम की इसी होती class में मैं अच्छे से समझाए था अभी नहीं समझाओंगा जाद आपको convenience yield में इतना समझ जाई है कि cash market में convenient होता है तो पस अभी याद कर लो ज्यादा अच्छा रहे है तो future price में आप याद कर लो कि कैसे pot में हम क्या करेंगे interest जोड़ेंगे storage जोड़ेंगे different minus कर देंगे और convenience yield minus कर देंगे अलग कि एक भी कोशिन नहीं convenience yield वाले सच बतानो storage का भी नहीं है आपके लिए इतना ही relevant है और continuous compounding जब रहेगा तब हम continuously compounding करके future की price निकालते हैं वहाँ पर हम कैसे निकालते है future price पता है s e r minus d t r यहाँ पर interest rate में different minus कर तो into time period और अगर different नहीं है तो s e r t से निकल जाएगा तो continuously compounding में यह धियान रखना आप कैसे निकालोगे spot price उसमें exponential में इस्तमाल करोगे interest rate minus different into time period इस तरीके से निकलेगा जब continuously compounding होगा और अगर d नहीं है तो आपका तो डीजी रोगा तो आपका ऐसी आरटी बन जाएगा बस बात खतम यहाँ पर तो पते क्या आपको cost of carry model अच्छे से समझ में आ गया तो आपको बस इतना दिहान में रखना इतना दिहान में रख लोगे बस बात खतम आगे हम बढ़ सकते अभी एक और question है यह आपको आप खुछ से self कर लेजएगा इसमें रहेगा आपको आपको नोट तो मिली चुका टेलिग्राम में यह खुछ से solve हो जाएगा अभी मैं नहीं कर रहा हूं अभी मैं आपको सीधा question number 8 कराने वालों मैं आप एक काम करता हूं question bank को खोले तो इसमें मैंने question रखा नहीं है हलाकि बाकी में तो मैंने questions भी रखा है इसमें नहीं रखा है मलब आपके जो पेडियो में उसके अंदर ही maximum क्यों को बिल जाएंगे आप के पर रुख जाए अब अभी तक मजह आ रहे ना कि एक घंटा होगी है पड़ते हुए में इस क्योंकि पांच स्टार्टिंग में तो पांचस मिट बढ़ा नहीं तो पूरा एक घंटा से बढ़ रहे हैं और एक घंटा में अच्छा कवर अब किया है क्योंकि फ्यूचर में ज्यादा टाइम देना है तूचर में हम अच्छे से टाइम देंगे ना फ्यूचर एकदम सेक्ट्र और कर लेंगे अपनों कि यह दिखें आप पर कोश्य नंबर एट यहां पर है कि यह दिखें आज आगा इस तो दिक्कत नहीं है आप बिल्कुल टाइम का पता नहीं चलेगा अच्छे से रिवाइस हो जाए देखिए क्यों कोश्य नबर एट में क्या दिया हुए जैनवरी वन टू थाउचेंट इनको इन्वेस्टर का पांच अलग अलग सेर पोटफोलियो में पैसा लगाया था अलग अलग सेर्स उसकी प्राइस पर से नंबर और सेर्स आपने कितना खरीदा हुए और सबका रस्पेक्टिव बीटा दिया होगा तो पोटफोलियो बीटा निकालना बहुत आसान है पेसा यहां पर है कि अलग अलग सेक्यूरिटीस का प्रैस पर सेंखंज से कभी बीट नहीं एकि इतना एक चाह प्राइस हमने dv investment हमारे इतना investment value दिहां रखना हो यह निकालना होता आपको पर सहर value से कभी भी आपका weight नहीं आएगा तो आपको पता चलगी कि अलग-अलग सहर में आपका यह अलग-अलग investment value है और सबका आप क्या करो कि weight निकाल से तो कैसे total आपका इतना investment amount दोरा पूरे portfolio में पूरे पांचों सहर मिला के total आप पांचों को total कर दीजा आपका इतना investment का value है तो अब आप दिखिए weights कैसे निकलेगा security A में कितना पैसा लगा है this one divide by this one security B में this one divide by this one ऐसे करते करते आपका weight आजाएगा और सबका respective beta दिया हुआ है आपका weights into beta करोगे आपका portfolio बीटा आजाएगा बात करते हैं इन्हें सभी अलग अलग बीटा में उसका respective investment के सबसे weight लगा आप चाहते तो ऐसा भी कर सकते थे one seven four six five double zero divide by this into beta ऐसे करके भी आप सब का बीटा निकालते हो total आपका बीटा आ जाता पॉइंट पॉर नहीं तो के ज़रिये तो मुझे future का amount कितना sell करना चाहिए मैं भी आप से पूछना चाहिए अगर आपकी investment value इतनी है और आपका बीटा इतना है तो आप मुझे बताईए फटा फट से chat box में तोर डालिए और मुझे बताईए total आपको future कितना sell करना चाहिए मुझे बता दीजाए जल्दी से पटाफट जल्दी बदाऊ मुझे पटाफट से जल्दी बदो जल्दी बदो यहां पर आपको मैं समय दे रहाँ जल्दी से बताऊ मुझे आपको अभी तो सिखाया था इतने अच्छे से आपका बाई पोजिशन है आपको हैजिंग करना परफेक्ट तो फ्यूचर सेल करना है तो फ्यूचर सेल कितना करेंगे यहाँ पर सिंपल सी बाद आप बोले सर कुछ नहीं अब आगे हम क्या करेंगे यह देख आगे यहाँ पर लिखा हुए कॉस्ट ऑफ कैपिटल टू इन्वेसर इस 10.5 परसेंट पर है हमसे पॉइंट नमर तू में पूछा थियूरिटिकल वेल्यू बता है निफ्टी फूचर का इनिफ्टी फूचर का इनिफ्टी की वेल्यू न देवे निफ्टी फूचर की वेल्यू नहीं देवे आपको मैं कंपारिजन भी करा रहा हूँ जो पिछला कोशिन हमने किया था ना वहाँ पर उन्होंने सीधा में निफ्टी फूचर दिया था इंडेक्स के साथ फूचर वर्ड लिखा हुआ देखे आपको सीधा फूचर क देखें आं यहां पर इन्होंने निफ्टी लिखा हुए करेंट निफूटे स्पॉटे हम तो निफिटि फ्यूचर चाहिए वह भी कितने मेंने का भूब हाला कि question में यहाँ पर ICI ने क्या क्या पता question number 8 में days basis में क्या हुआ है तो कि नीचे लिखा हुआ अभी 365 days के इसाफ से कर और next question में उन्होंने months basis में क्या हुआ है तो हम यह बोल सकते हैं January का महना में 31 days होगा परवरी का महना में 28 days होता है वैसे तो लेकिन हम यह तो first day लेंगे या last day लेंगे यह एक जनवरी लो यह 28 फवरी लो दोनों में इस एक ही लो गया तो यहाँ पर 31 financial का value दिया हुआ है और natural log का value दिया हुआ है तो जहां पर भी e की value दीवी रहेगी नै ऐसे e की value वहाँ पर आप क्या करोगे पता है continuous compounding वाला इस्तमाल करोगे formula that is future equal pot plus interest minus dividend मत करना ser minus dt करोगे और यहाँ पर d ही नहीं डिया हुआ हुआ है तो हम सीधा sert रखेंगे आपर आर जबकि क्या है आपर 10.5% इन्हों ने लिखा हुआ है देकिन इन्हों ने बोला कि 10.5% natural log की value 9.98% मैं आपको बता दू अगर 10.5% लिखा है कि तो सीधा हम 10.5% नहीं लेते हैं पर natural log की value 9.98% आपके लिए 9.98% और time period आपका 58 days है तो यह मैं यहाँ पर rough में करा देता हूँ ताकि आपका practice भी हो जाए future equal क्या रिखेंगे as ERT spot कितना दिया हुए 59100 कि आर कितना अगर कुछ भी नहीं लिखा हुआ रहता ना question में natural log नहीं लिखा हुआ रहता हूँ तो 10.5% पर रहे हैं नहीं 0.105 लेकिन natural log की value दी भी है तो हम यहाँ पर 0.998 डी नहीं 9.98% वाम लेंगे हूँ आर टी ती मतला time period time period कितना 58 days divided by 365 तो पते कितना आईगा 59100 तो देखें इसकी वैलू दीविए एप देखें चाल स्टावत फैबरी का निफ्टी फ्यूचर हो गया यह इंडेक्स फूचे जो भी बोलोगे आप तो यही चीज देखिए मैंने हाँ पर निकाल रखा होगा एक दम अच्छे से तो जो ज़रूरी चीज़े वह मैं अच्छे से समझाऊंगा आप यह आप देखिए यह वाला आप नहीं करोगे मांगना चाहता है तो देखिए यह वाला आगया आपका अब आप बताईए मुझे लॉट साइज दिया वाए क्या कोशन में अब यह दिख लेए लॉट साइज लॉट साइज लॉट साइज दिया वाए यह 200 का लॉट साइज है एक निफ्टी फ्यूचर आपका 5994.28 हमने न कोशन में हैं 200 का लॉट साइज है तो एक कॉंट्रेक्वेलू कितना होगा डबल वन नाइन एट पाइट फाइट वेलू होगा तो आप मुछे बताए नमबर ओप कॉंट्रेक्वेलू कितना एंटर करेंगे हैं अपर हमें टोटल इतना आमांट ऑफ निफ्टी फ्यूचर स आपको लिखना पड़ेगा एग्जाम में अभी तब का पार्ट समझ में पहले तो बीटा अराम से निकाला अमाउंट ओ इंवेस्मेंट इंट इंटू बीटा से बता चल जाए कि कितना निफ्टी फ्यूचर सेल कर दो और इप्रिटिकल नलफ्रिक की वल्ल्यु हमने निकाले निफ्टी फ्यूचर की वल्ल्यु स του कRT करके निकाला आपका उससे क्या कि हमने Lord size से multiply करके एक contract value निकाले तो अब यहाँ पर number of contract आपका अराम से आ जाए कोई tension वाली बात नहीं है बताई हमारा यह चीज आ चुका यह तो हमने पता है क्या क्या कर दिया पीटा पुछा बता दिया theoretical value पुछा 5994.28 बता दिया फिर इन्होंने तीसरा हम से यह पुछा कि number of contracts कितना मैं enter करोगे अगर आपका Lord says 200 है हमने बता दिया number of contracts 13 या फिर 14 contract इसी बात बताओ अगर मैं 13 या 14 contract करूँगा तो क्या मेरा perfect hedging हो जाएगा हाई या न यह पर मुझे इतना बताईए मेरा क्या होगा अभी मैं प्रूफ नहीं करूँगा आप कर सकते हो चाहो तो बाद में आपका overall effect क्या होने वाला आप एक तरह में cash market रखोगे एक तरह में future market रखोगे suppose आप यह मानोगी कि मानलो market 10% से गिड़ गया आपका बीटा है 0.849 तो आपका portfolio गिरेगा 8.49% से उस आप से आप करके दिखो कि आपको पता चलेगा overall effect क्या होगा नील होगा बस मुझी एक बार आपके मुझ से सुनने का मने आपके chat box में सुनने का मने मुझे पता यह overall effect क्या होगा नील होगा ओवरोल effect क्या यहां पर नील होगा थोड़ा वो difference वो छोड़ो आप वो rounding of का difference चोड़ो वो तो आपका आएगा otherwise तो overall आपका substantially तो नील होगा overall effect substantially नील होगा आप पताई यह overall बीटा क्या होगा हमारा overall बीटा क्या होगा हमारा मुझे पताई यह overall यानि portfolio of sales और future मिला को net phone नहींने future में मैंने sell किया है तो overall मेरा बीटा क्या होगा पीटा का आप लोगों से पूछ रहा है एक बार तो थोड़ा साइक खुदन सस्पेंस रहना चाहिए स्टार्थक जी बोले overall बीटा नहीं बीटा क्या होगा यह कैसे हुआ पता है आपको मैं समझा रहा हूं देखें मेरा 0.849 का बीटा था मैंने क्या किया पूरा का पूरा 0.849 से जब multiply किया तो मेरा बीटा जीरू आए मैंने amount of investment को multiply किया 0.849 से और उल्टा किया buy की जगा sell किया तो मेरा बीटा जीरू आए लेकिन आपको बता है हम जहाए तो बीटा को जीरू की जगा कुछ और भी बना सकते जैसे इसके लिए मैं आपको rough में करवाता हूँ एक चीज़ कही पर भी मुझे जगा मिल जाए ना अपर उधर ही मिल जाएगा आपको rough में एक बात बताना चाहते है मेरी बात धिहान से सुनते अगर मेरा amount of investment है फिफ्टी थाउचिन का और मेरा बीटा है वन पॉट्ट फाइव अगर मुझे बीटा जीरो चाहिए ना तो मैं क्या करूँगा पता है सेल करूँगा निफ्टी फ्यूचर कितने का करूँगा फिफ्टी थाउचिन इंटू 1.5 करूँगा 70 था उचिन का यहाँ पर मैंने किया किया यह करने के बाद मैंने 1.5 का बीटा को मैंने किया किया 0 में पहुचा दिया इधर आपका distance कितना है पस इतना हम संद्धिया आपका distance कितना 1.5 यह नि 1.5 टाइंस मैंने तूचर सेल कर दिया माइनस 1.5 हो गया प्योंकि बाइक को मैंने सेल किया अगर मुझे बीटा मुझे चाहिए यहाँ पर 0.3 तो मैं पता क्या करूँगा अगर मुझे बीटा 0.3 चाहिए तो यहाँ पर मैं यह बोलूँगा मेरा 1.5 का फिलाल बीटा है और मुझे 0.3 बीटा चाहिए तो मुझे reduce कितना करना पड़ेगा मुझे बीटा कितना reduce करना है मैं आपको फिर repeat करो यह बात आप एक्दम अच्छे से समझ लो प्लीज request करो अगर मेरा बीटा 1.5 है मुझे बीटा को 0 करना है मतलब मुझे कितना कम करना है 1.5 से 0 तक का सफर कितना है 1.5 है पीछे जाओंगा ना पीछे 1.5 से 0 जाना पीछे जाना है तो 1.5 से multiply करूँगा investment value का और वो भी उल्टा करूँगा बाई यह तो sell करूँगा तब मेरा बीटा जीए लेकिन अगर मैं आपको यह बोलू कि मेरा 1.5 बीटा है और मैं investment को 1.5 से multiply करूँ लेकिन बाई की जगा बाई करूँगा तो मैं उल्टा आगी जाओंगा 1.5 बीटा जो मेरा ओ 3 बीटा बन जाएगा मतलब आप समझो आपका investment value 50,000 और अगर आपका बीटा 1.5 है अगर आप माल लिज्ये 50,000 into 1.5 sell करोगे न तो बीटा जीर हो जाएगा लेकिन आप अगर 50,000 into 1.5 का long position होगे तो 1.5 से वो 3 में चला जाएगा वैसे मैं आपको यह बूलना चाहता हूँ कि अगर मेरा बीटा 1.5 है फिलाल और मुझे 0.3 बीटा बनाना है overall तो मुझे कितना कम करना है 1.2 कम करना है तो ऐसे situation में आपका nifty future मैं sell कितना करूँगा पते हैं मेरा 50,000 का investment value ने उसको मैं 1.5 से multiply ही नहीं करूँगा अगर 1.5 से multiply किया तो पूरा perfect hedging हो जाएगा मैं 1.2 से multiply करूँगा यानि कितना 60 था हो जिन का अगर आ future sell करोगे न तो आपका बीटा पता कितना हो जाएगा आपका बीटा overall सब मिला कि अब चेक करना घर में आपका बीटा point 3 हो जाएगा class में तो मैंने बीटा कितना point 849 है मुझे बीटा को point 6 में पहुचाने है मैंने बोला बीटा point 849 है अगर आपको बीटा 0 करना है तो आप amount of investment को multiply किजे point 849 से उतना का future sell किजे लेकिन अगर आपको बीटा point 6 में पहुचाने है तो आप पता है क्या बोलोगे आप बोलोगे फिलाल point 849 है मुझे पहुचाना है point 6 पे मुझे कितना कम करना होगा मुझे बीटा point 249 कम करना है तो amount of nifty future में कितना sell करूँगा जितना मेरा investment value उसको point 249 से multiply करूँगा तो कि मुझे कम करना है कितना point 249 तो यहाँ पर मेरी investment की value कितनी है मेरी investment की value है 18854860 अगर मुझे बीटा point 849 से point 6 में पहुचाना है मतलब मुझे point 249 से multiply करना पड़ेगा तो अब मैं क्या करूँगा आप देखे चोथा point में current beta point 849 मुझे बीटा ची point 6 मुझे 0 नी ची मुझे perfect hedge नहीं करना है तो मुझे point 249 से multiply करूँ इन निफ्टी future कितना बेचोगे investment value into point 249 यनि कितनी का निफ्टी future आप बेचोगे एक contract value आपको तो पता है यह पहले से निकाला हुए एक index future into lot size एक contract value इतनी का है और मुझे इतना निफ्टी future sell करना है तो number of contracts आजाएगा 3.916 क्या यह समझ में आया मतलब आप कोई भी beta में बहुत सकतो अब इसनी question में मैं आपको बोल रहा हूँ अगर माल लीजे आपको beta 1.6 करना है तो आप मुझे बता सकतो मुझे निफ्टी future sell करना है कि buy करना है इक पर सीख लीजे फटावर से ताकि exam में कोई भी इस प्रकार का question है MCQ है तो भी समाल हो गया मैं आप आप मुझे बताई अगर आपका beta 0.849 है आपको beta 1.6 करना है तो बताए future आपको sell करना चाहिए कि buy करना है निफ्टी future हम sell ने करेंगे निफ्टी future हम buy करेंगे कितना buy करेंगे 0.849 से 1.6 के बीच का जो सफर है जो distance है उसको multiply कर तो investment value से बस बात करते है ना तो हम buy करेंगे है ना कितना जो difference है उससे multiply कर तो investment value का 1,8,5,4,8,6,0 into अब देख लो दोनों के वेज़ में कितना 0.6,0.75 होने क्या हो आप इतने का buy करोगे I think ये वाला चीज आपको clear है तो question number 8 आपका हो चुगा question number 9 आप अराम से कर लोगे question number 9 में को tension वाली बात भी बस मैं आपको solution को go through करा रहा हूँ बाकी question देखने की जड़त ही नहीं है similar question है एक दो जगा बस कुछ चीज है आप से इन्हों ने यह पूछा कि theoretical value पूछे में और जून का इंडेक्स फूचर इनिफ्टी फूचर बताएं और जून का इंडेक्स फूचर इनिफ्टी फूचर बताएं पॉट दिया हुआ 8500 आपको मैं और जून का बताना अभी फिलाल क्या चाह रहा है लुचर इहा यहाँ पर फूचर चाहि है और खुसी के बात यह पर आईसे ने मन्तवाइस से किया है आपकूछन दिया हुआ हुगा होगा का 2 months future क्या होगा 8500 E R minus T D तो है नी R T होगा R कितना rate of interest दिया होगा 20% .20 और 2 months में 2 by 12 होगा ये 2 months का future होगे और 3 months का future निकालना है तो 8500 E.20 into 3 by 12 हो जाएगा बस बात कर तो ऐसे करके आप निकालोगे यहां पर लेकिन यहां पर मुद्दा क्या है अब देखें आप अगर माई का future निकालोगे 85 minute E to the power .20 into 2 by 12 करोगे आपका ये वाला आएगा अब problem क्या है IECA ने E.03 का value दिया हुआ ये 0.04 का value दिया हुआ ये 0.0333 का value नहीं दिया हुआ पर आप भी बोली कि ये 0.03333 को मैं ऐसे नहीं बोल सकता है कि ये 3.333 percentage .03 मतलब क्या 3.3333 percent है इसको मैं क्या ऐसे नहीं सकता है 3% plus 0.3333 percentage और 0.3333 percent क्या होता है पता है 1% का 1.3 होता है आप देख लीजे 3% और ये हो जाएगा 1% का 1.3 हो जाएगा आपका होगा है आई इस ये नहीं 0.03 की value देवे तो ये 0.03 तो हमारे पास आ गया प्लस हमें चाहिए क्या 1.3 ऑफ e.01 चाहिए तो हम क्या करेंगे पता है e.03 है e.04 है दोनों का difference आपका e.01 आ जाएगा इसका 1.3 ले लेंगे यहाँ पर मैंने वही क्या आप देखें मैंने यहाँ पर क्या बोला e.01 कैसे निगाला मैंने बोला e.04 और e.03 को माइनस कर दिया मेरा e.01 आ गया इसका 1.3 मेरा ये वाला value आ रहा तो अब देखें e.03 है 1.03045 और 1.3 है प्लस 0.035 345 इससे मेरा सीधा आ जाएगा इसकी value 1.0339 आपका इससे मेरा फूचर आ जाएगा मैं मान रहो मैंने स्पीड में करा है यहाँ पर मैं जादा समय नहीं देना चाहता है इसलिए मैंने स्पीड में करा है I hope आपको ये समझ में आगे मैं फिर से एक पर repeat कर दिरूँ आपके लिए इसकी ये वाला exponential आ रहा है मैं इसको बोर रहा हूँ E.03 है और प्लस E.003333 है ये और कुछ नहीं 1.01 है और ये 0.03 इसकी तो value दी भी है already और E.01 निकाल के उसका 1.30 में हम ये value बैठा के हम ये निकाल सके और अगर जून की future की बात करो आप तो जून की future में तो को टेंसर नहीं नहीं 85 minute E.20 into 3.25 की value सीधा दिया हुए तो आपका सीधा theoretical जून future आ गया theoretical जून future आपका आचुप है तो 1 और 2 तो आपने निकाल लिए अब 3rd मैप से क्या पूछा number of nifty future आप बताए कितना sell करोगे अगर आपको hedge करना है total portfolio को तो total portfolio को आपको hedge करना है और यहां पर एक और बात है किनोंने quotation दिया हुए अपको दा पिछले वाले question में किनोंने nifty future का quotation नहीं दिया हुआ था तो जो theoretical था उसी को आपने quotation मात लेकिन जब quotation दिया हुआ रहे तो theoretical वाला मत लेना तो quotation दिया हुआ उसको आप लोगे भले आपने theoretical future निकाला हो बट यह आप लोग ही नहीं क्योंकि quotation दिया हुए ना देको माई future 8700 और आपका जून future का 555 दिया हुआ तो आपको यहां पर अगर पूरा portfolio अगर आपको हैज करना तो आप बोलोगे हमारी जो investment value है इंटू बीटा हम करेंगे यह amount of nifty future to sell आ जाएगा माना और एक contract की value कैसे निकालेंगे हम बोलेंगे कौन सा चीन हो आपने जून का पूछा है तो जून का डबल एट फाइब जिरो है और लॉट साइज है 25 एक contract की value आ जाएगे डबल एट फाइब जिरो इंटू 25 हम अब निकाल लेंगे number of contracts यह देखें कितना का future sell करेंगे divide by one contract value number of contracts आ जाएगा 5 contract यह होगे अब दूसरे वाले में क्या पूछ रहे बते हैं को रहे कि 50% of portfolio आप एक काम करो जितना आपने पिछली बार लिया था ना amount of future to sell उसका आधा ले लो पिछली बार आपने यह लिया था नो 1095884 उस पे 50% लगा दो इसका आधा ले लेना आ जाएगा इसी का आधा आधा आएगा 20% लगा गये हमने निकालने कुछ ही नहीं इस question में तो इस question आराम से आप कर लोगे practice करोगे तो बते ही समझ में आया की नहीं है या फिर आप बोलो कि सब्सक्राइब बहुत फीड करा दे बार repeat करना तो मैं करा सकता हूँ चलो मैं फट से बार repeat करा देता हूँ तो इसमें को टेंसन वाली बात ही नहीं है फिर मैंने आपको यह बोला कि यहां पर point number 3 में आप amount of nifty future कितना सौट करोगे 100% हैंचिंग के लिए तो amount of investment इन्टू बीटा यह 100% है कितना amount आया एक contract की value इतनी है तो number of contracts निकल के आगे दूसरी वाले में पूचा 50% ही करना है तो amount of investment इन्टू बीटा में 50% लगा दीजे क्योंकि 50% है आपका आ जाएगा तीसरी वाले में इन्हों ने आप से पूचा है 120% करना है amount of investment इन्टू बीटा इन्टू 120% लगा दीजे आपका अंसर आजाएगा बस बात करता तो पता ही क्या समझ में आया बताए क्या समझ में आया आपको यह बांकी तो प्रिवीजन में तो इतना ही चलेगा यह question number 7 आप self करोगे मैं नहीं कर रहाँगा भी solution देखोगे समझ में आ जाएगा मेरा अराम से नोट्स में खुद से देख लेना यह वाला question question number 3 मैं आपको भी कराऊँगा और उसके बाद मैं आपको कराऊँगा margin से related question पिर आपका future खतम होचाएगा हमारा में बताइए आगे बढ़े तर आज का रिवीजन कर लेंगे तो अध्यार देखनी की जरब नहीं पड़ेगी ना यह नहीं पड़ेगी देखनी है कि समझ में आया पुलो आगे बढ़े कि पुलो करने लगे पताने क्यों अचानक से तोमक में थोड़ा डिसकंफर्ट हो गया को लेंच टाइम नहीं भी भूल जाए वे लेंच नहीं कि भी बहुत कुछ पढ़ना है में था कि आगे बढ़ते हैं न कोई ब्रेक्विक नहीं मिलेगा भी बाद में मिलेगा अब कोश्चिन नमर्ट 3 में आ जाए यहां पर भी दिखिए बीएसी की वेल्यू दीविए 5000 मतलब यह बीएसी स्पॉट बीएसी फ्यूचर नहीं है इसे निफ्टी स्पॉट अलग होता है न लाग 10,000 पीटा दिया हुआ 1.5 तो आप खुद बताएं फूचर परफेक्ट हैचिंग करने के लिए निफ्टी फूचर कितना सेल करेंगे बीएसी फूचर कितना सेल करेंगे 10 लाग 10 थाओजिन इंटू 1.5 यह फिफटीन लाग 15 थाओजिन का फूचर सेल करेंगे फूर अब यहां पर यह लाइन बहुत इंपोर्टेंट जो नहोंने बोले एक तो बोला कि लॉट साहिचे 50 टाइमस का फुटी यूनिट्स का लॉट साहिच आप यह समझे यह लाइन बहुत इंपोर्टेंट वी एज्यूम डेटे फूचर कॉंट्रेक्ट ऑन बीएसी इंडेक्स विच फूर मन्स मैच्यूरिटी इस यूज्ट तो हैज तव वैल्यू पोट्फोलियो ओवर नेक्स त्री मन्स आपको तीन महने के लिए हैजिंग करना है लेकिन आप चार महने का बेसी फ्यूचर का इस्तमाल करना चाहिए बोला ना पूर मन्स का बीएसी फ्यूचर अब स्यूचर करेंगे लिए हमें फिचर लेना चार मैने करेंगे इस्तमाल करेंगे ऐसे स्यूचर करोओगे बोला पूर तो क्यासे लोग है प्राइस में आप इंट्रेस्ट जोड़ दीजे चार मेने का और डिवरेंड माइनस कर दीजे चार मेने का देखे डिवरेंड लिखाओ है तो मार्केट प्रैस पे लगेगा तो अब देखे फोर मन्स का बीसे फ्यूचर कैसे आएगा फाइफ थाउजिंट चार मेने का इंट्रेस्ट ले लिजे नाइन परसंट करके और डिवरेंड भी चार मेने का ले लिजे तो फोर मन्स का बीसे फ्यूचर आजाएगा फाइफ थाउजिंट और यहां पर कोटेट तो दिया हुए ने तो जो थ्यूरिटी का लिए वह हम कोटेट माले तो अब द दिस वन डिवाइड बय दिस से आपका कोंट्रेक्ट आ जाएगा तो हमें ये पता चलिया कि फिजिकल सेर्स तो हमारे टेन लाग टेन थाउजिंट का खरीदा हुआ है इसको हैज करने के लिए फूर मंस का फ्यूचर सेल करेंगे इतने का फ्यूचर हम क्या करेंगे सेल करे अब आगे बोल रहा है ये गेन बताओ सौट फ्यूचर पोजिशन में अगर इंडेक्स वह न वह फोर थाउजन फाइव इनिट हो गया तीन मेहने मेहने के बाद आपका support index अनिट्स फूचर में ना का इनिट फूरर्य पोजिशन खड़ाकर रखा वे ना इसको एलिमिनेट कर जुँँ जैसे aos आलिमंस का forward buy contract लिया हूए, दो मेने के बाद आप cancel करना चाथे हो, तो one month का forward sell करके आप cancel करते हैं, तो वैसे मैं आप से पूछना चाता हूँ, अगर आपने चार मेने का future sell contract ले रखा हुगा, और आप तीन मेने के बाद cancel करना चाहते हूं तो तीन मेहने के आपको क्या करना चाहिए तीन मेहने के बाद यह आपको फ्यूचर पाई करना चाहिए आपको क्या करना चाहिए या spot the future भाई करके सोदा कटेगा यहाँ पर कि कुछ और मैं आपसे यह पूछना चाहता हूँ क्योंकि 4 months का future आपने sell कर रखा हुआ आप 3 मेने के बाद खड़े हो तो आप खुद बताई जिस day में आपका future sell है उसी day में तो future buy कोना चाहिए तो simple सी बात है यहाँ पर आप ऐसा नहीं बोल सकते spot future buy करो यहाँ पर हमें one month future buy करना हो तो मतलब अगर 4 मेने का future sell होता अब 4 मेने के बाद ही सोदा काटे तब spot future buy करते यहाँ पर तो हम 3 मेने के बाद सोदा को रफा दबबा करना चाहिए तो मैं one month future buy करना पड़े हो अब problem क्या one month future दिया हुआ है का नहीं दिया हुआ है आपको spot दिया हुआ है तीन मेने के बाद अब आपका spot price 5000 ही रहा अब आपका spot price 4500 है तो यह spot price 4500 है मुझे चाहिए one month future तो 4500 में one month का interest चढ़ाऊंगा one month का different minus करूँगा तो one month future में कैसे निकालूँगा यह देखें spot price में एक मैने का interest चढ़ाया एक मैने का different minus किया मेरा one month future आगया इस rate में मेरा future भाई हो तो यहाँ पर सोदा कैसे कटेगा four month का future sell हुआ था तीन मैने के अद में सोदा काटने के लिए one month future को buy करूँगा one month future भाई होगा six contract का six contract लौट साइज भी 50 रहेगा किस rate में हम सोदा काटेंगे तो यहाँ पर आप देखें गेन हुआ 161625 का यहाँ पर यही नो ने पूछा है कि गेन बताइए short future position में जो self future किया था ना अपने short future उसमें gain बताइए हम बता देंगे 161625 का gain है 161625 का अगर आपका gain है तो बताए यह party दोगे कि नहीं दोगया आप मुझसे अब यहाँ पर भी जान मुझी है पुछ रहों में देखना चाहतो आप कितना समझदार हो यह party दोगे 161625 का आपका gain हुआ है यह party दोगे आप भुलो सर नहीं party नहीं देंगे यहाँ पर आपका देखे 5000 आपका था यह 4000 फाइल बिनिट हो गया तीन मैने में तीन मैने में 10% गीरा है तो इधर अगर आपका गीरा है इधर physical sets में भी तो आपका नुकसान होगा पर वो चीज कोशिन ने पूछा ही नहीं तो इसको हम नजर अंदाज कर रहे है आपका real माईने में overall gain नहीं वो overall hedging वहाथ इधर आपने gain किया है पर इधर आपका नुकसान भी होगा पर वो question का part नहीं था question में बस इतना ही पूछा आप से price of future contract बते ही 5050 हमने बता दिया और पूछा कि gain बते ही short future position में तो हमने short इतना किया था उसको soda इतना में कटा हमारा इतना का गीना किया बात खत्म यह हमारा part of answer ही नहीं होगा तो यहाँ पर ही यह question हमारा खत्म होता है बता ही क्या समझ में आया की नहीं है बता ही क्या समझ में आया की नहीं है यह वाला question कहाँ पर हमने अगर यह सारा चीज़ समझ लिया हमें आपर question number 4 आप अराम से खुद कर लोगे एक्टम simple है आर्बिट राजब आप खुद से देख लिए यह question number 4 आप just read करना मेरा notes देख के आपको समझ में आ जाएगा मैं गोध्रू नहीं करूँगा मेरा notes देख के बस ही question number 4 आप जरूर से go through करना मेरा notes देख के आपको समझ में आ जाएगा पूरा बाकि class के बच्चों को तो पढ़ाया हुआ पराम से हो करी लेगे बाकियों को भी समझ में आएगा अब मैं आपको करूंगा आपका initial margin और maintenance margin वाले question करूंगा यह बहुत जिरूरी है कि आपका जैसे कि हम future में जब contract करते हैं तो हमसे वहाँ पर upfront पूरा पैसा नहीं लिया जाता है तो रिलाइंस का asset 3000 का है तो वह माल लिजे मेरे से 20% margin ले लेंगे 600 रुपीस margin ले लेंगे तो जो 600 रुपीस मेरा margin deposit में दिखेगे अब माल लो साम एक दिन के बाद वह 3000 जो है न वह गिर के पता है कितना हो गया 2800 होगे तो 200 रुपीस में नुकसान प्यों न तो 600 रुपीस जो मेरे margin था न वह mark to market डेली बेसे मां mark to market होते वह वह 600 अपने 400 बन जाएगा 200 रुपीय में नुकसान प्यों पोटेंशली वह 200 रुपीया काट लिया जाएगा और अगर माल लीजिए 75 पर्सेंटर मार्जीन मेंटेनेंस करना होता है अगर 75 पर्सेंटर से नीचे चला गया आपका margin तो आपको बोलिया जाएगा और पैसा लाइए और पैसा डेपोसिट लिए कु कोशें में 5 में माँ आए वह एक जिसने को फाई में माते हैं कि यह थे ट्रेडिंग्रेंग डियर का डिटा वहाइए हमें हाई है लूँ से मतलब नहीं होता है है अब इसे कि नहीं से से इस जूचल बाई किया यह नियुक्त और सेल दूनों चेक करना अब एक्जाम है यह तो बढ़ने से फाइदा होगा सेल तो गिरने से फाइदा होगा एवरेज डेली अपसुलूट चींज इस टेली अपसुलूट चींज कितना हो रहे टेन थाउचिंज इसको मू बोला जाता है और स्टेंडर्ड डेशन है आपका सिग्मा और आपको मैं बता दू इनिशल मार्जिन क्या लिया जाएगा प्लस थ्री टाइम सिग्मा लिया जाएगा एपसुलूट चींज लिया जाएग मैंटेनेस मार्जिन 75 परसंट जाएगा बले यह 16,000 आप इनिशली डेफोजिट करोगे तो आप देखिए आपने चार तरीक को कॉंट्रेक एंटर किया चार तरीक आप 16,000 रुपीस जमा कर दो जमा कर दो के 16,000 रुपीस और सुनने जैरा अभी रुकिए अगर 16,000 आप जम लेके आने पड़ें तो यहाँ पर अब क्या हूँ हम देखते हैं चार तरीक को 3296.50 ता जिस दिन हमने सोधा किया 3294.40 हो गया और लॉट साइच कितना है यहाँ पर 50 का मल्टीपल है तो बते कितना कम हुआ यहाँ पर मुझे देख रहा है 2.10 कम हुआ आपका और इन्टु 50 कर दीजा आप कि तुपन्ट 101 कितने का नुकसान है 105 का नुकसान है तो डेली मार्क टु मार्केट आपका 105 का नुकसान हो गया 50 का लोट सेजे तो आपका जो 16,000 है उसमें से आप 105 माइनस कर दीजे आपका मार्जिन में पैसा 15895 कर रहेगा क्या अब 12,000 से नीची गिरा न नहीं लेकिया आपका मेंटेनिंस पॉर अभी पे सेवेंटिफए पर्सेंट फिर आगे हम देखते हैं आगे क्या हुआ फिर इती टू नाइन फोर से त्री टू त्री जिरो हो गया मतलब कितना 64 कम हो गया इंटू 15 यह थटी टू अंड्रेड कम हो गया तो मेरा थटी टू अं से नीचे जाने पर आपको लाना पड़ेगा अभी भी ट्वल थाउजिन की उपर ही है फिर वापस से देखिए टू थी जिरो पॉंट फोर जिरो से त्री टू वन तू हो गया मतलब कितना कम हो और ट्वंट एटीन पॉंट वन जिरो इंटू 15 यह नहीं नो अजार सब्सक्राइब कि नीचे आगया तो जब आप मार्जिन लाओगे ना उतना इमाउन लाओगे सब्सक्राइब कि वो पूरा 100% मार्जिन बन जाए तो आपको 16,000 में पहुचना है वापस से तो यह नहीं 4205 रुपीस आपको लाना पड़ेगा अगर हम नहीं लेकिया है आपका सोदा होई काट के खतम कर दिया जाए आपको मार्जिन लाना पड़ेगा तो अगर हम 4205 मार्जिन ले आए लिए लिए अच्छा है यह पर 4205 कुछ गरत हुआ देखिए 12695 ता इसमें से 905 कम हुआ तो डबल 1790 गल्टी होगी है अब आपको वापस से 16,000 में पहुचना है तो 420 आपको मार्जिन लेकि आना पड़ेगा यह देखिए इतना पैसा आप से मंगाया जाएगा और आपक म्यू प्लेस ट्री टाइम सिग्मा और मेंटेनेंस मार्जिन अपका 75 परसन अपको मेंटेन करना है 12,000 से जैसे नीचे जाएगा उतना सफिशन पैसला कि फिरस सिश्टी दाउजिन बन जाए हमने यहां पर लिख रखा हुआ बस बात खतम क्या यह कोशेन अब अराम से हो जाएगा इसी के साथ हमारा फ्यूचर पूरा का पूरा खतम होता है बदाए अब आपको फ्यूचर में रिवाइस करा देता हूं क्या कि आपको ध्यान में रखना है पांच मिंट का समय लेता ह प्राइस बढ़ेगा तो आप फ्यूचर पाई कीचे अगर आपका स्ट्रॉंग प्राइस गिरेगा तो फ्यूचर आप सेल कीचे बस बात खतम खुले सांड़ आप यहां पर लेकिन हैजिंग में आपका साधी सुधा तलाग वाला एक्जामपल या था मैंने हैजिंग मैंन अब यह प्यूचर कैसे निकालेंगे इंवेस्मेंट की वेल्व कितनी बाई पोजिशन कितना था उसको मल्टिप्ला करोगे बीटा से आप तो उतना निफ्यूचर आपको सॉल करों अब एक कॉंट्रेट वेल्व भी निकालना हो कैसे आएगा एक इंडेक्स की वेल्ली दे परकार से करोगे अगर कई पर हमने दिखा था मिल करना पर्फेक एचींग नीचीजए हमें बीट्ब तो क्युक्त तो जीतना पॉइंट ऑफोंट च्वर्ट करोगे और फ्रूचर साहज करों पर डिजायर बीट्ब तॉपोंट देखने वह ने देखा था तैंटब 10.5 परसेंट ता लेकिन नेचुरल लोग का 10.5 परसेंट का वेलू दियाओ था पॉइंट जिरो डबलाइन इन 9.98 परसेंट तो 9.98 परसेंट आप लोगे तो वह सारा चीज मैंने आपको बता दिया आप अगर और 85 लाग का टूचर बाई करते हैं तो आपका बीटा जो है ना वह कितना 1.36 था ना 1.36 से आपकर 2.36 में पहुंच जाएगा 85 लाग का आपने इन्वेस्मेंट इमाउंट उतना ही बाई करो कि तो 1.36 होगा क्या आपके अपने 100 लाग साक है तो उससे भी जादा बढ़ेगा तो हमने देखा है तक कितना बढ़ा था हमारा यह सारा चीज़ तो आप उसी साब से करना जैसे मैं आपको सिखाया था तो अब में ने बुला उसको फोलो मत कर अबहां जो बोल थे लिए ना in and और यह बाला चीज़ धियान रखना यह और यह यह वाला पारट खली ध्यान रखना यह यह वाला पर्षेन मल्टिप्लाय कर दिया बात कदम यहां पर हमने पूर मंच का फ्यूचर साल क्या था ती मंच के बाद सोधा काटना चाहते हैं तो वन मंथ का फ्यूचर भाई करेंगे धियान रहिए आपका बीए से स्पॉट है इसमें इंट्रेस दिविरेंट माइनस करेंगे इस प फिर हमने लिया पर पर एकदम अच्छे से रफा रफा किया है आप बताई मुझे आपको कितना हथ समझ में अब कितना मुझे रेटिंग दोगे फेले मुझे इतना बताई यह प्र फिर में आप सब्सक्राइब अब नहीं लगेगा अब मुझे आपको टाइंड देना था टाइम ले तो अभी भी में टाइम लिया अब कियों ताइम लगी का नी लेना चाहों तो कि उसमें जरुरत था उसमें आपका कॉंफिडेंस कितना सब्सक्राइब किसे को कम देना तो भी दे सकते हैं हुआ हमझ में कितना पूरी अब अच्छा बट बहुत अच्छी बात है बहुत बहुत शुक्रियस है टौ गहल रो खम कर तौut करके चतर ठीट शेर सिर्डा से करना जरूरत लिकार के confidence बना रहे हैं पता चलेगा कि कितना सब अच्छा रेटिंग दे रहे हैं एक नंबर हंड्रीड परसें टैन आसी जी ने वन दिया है चलो कोई बात नहीं आसे जी आफी जाओंगा मैं सब्सक्राइब कर सकते हैं पर मैक्सिमम बच्चे टैन में टैन दे रहें बहुत हैं बहुत बहुत बढ़िया तो पहले करवा रहा हूं वह तो पढ़ लो लहां तो कि कि तने बाद जीत के चलो बहुत बहुत वह सुकति अब ठन तन तंट बहँत ही बढ़िया है तो अगर समझ मेहरा तो लाइक करना प्रृब और में लइक कर सकते हो आप है की नेसे पार सेसे शुक्राइब टैनुक है आपका बहूत इसी आ तेंक्यू सो मच गर्द कलेक्शन जी कि यह सर वेरी गुड लेक्ट्चर तिल ना अगर आप बच्चो अगर आपको लगता सर्फ यूचर बहुत ईजय लगा तो आगे के टॉपिक्स तो एकदम पानी तूचर सी ऐसा है जिसमें थोड़ा ध्यान देने की चीज़े बागी तो निंबू पानी कुछ लेके मैं दो मिनिट में आ रहा है पिर उसके बाद हम आगे कंटिन्यू करेंगे ऑप्सें सिर्फ दो मिनिट का ब्रेक या अभी ब्रेक नहीं दूगा सिधा लांच ब्रेक बाद में अच्छे से दूगा तब तक हम ऑप्सेंस बाइनुमेल वगेर हम गटंगर लेके इगे झाल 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 चलो जी मैं आगे हैं पूर से हैर कर लिता हूं तो ठीक है जैसे भी है ना पडाय पे जियान देते हैं तो अभी हम आप्सें स्टार्ट कर सकते हैं मैरे ख्याल से अब बहुत इजी बना दूंगा टेंसर ना लो नमस्कार दोस्तों कि मैं जाग में भाई कोई ठीक से बोल दो है कि आप बकर रहे हो आप दो कि बैठनी का तरीका थोड़ा कैजूर का मतलब कि अच्छर्स रेस्टिं पीसवा मैं जी बोले सर बहुत स्मार्ट लग रहे हो आजाब सच में लग रहा हूं कि मुझे चड़ा रहे हो आस्मान पे ऐसी बीवज़ आस्मान पे चड़ा रहे हो न लेग जी कि अच्छे ले रहे हैं कि अच्छे मज़े लेने के लिए कि अच्छे पूछे से ज़्यादा हो गया स्टार्ट करते हैं कि अच्छा मैं अच्छा मैं आपकी परस्नालीटी अच्छी है थैंक्यू सो मच तरी यूर्वी ओव टीचिंग इस रियली रियली वेरी हल्फुल को मच है कि पूरूना ने मचायद कर पर सहर हमारे कर्थे जहर्म ताइरी लिखने एक्सप्रटं भी एसे होते हैं बहुत अच्छी बात है है अधान स्थी में मेच जी च cobra में completed अब स्टार्ट करतें हमुष लाइक है छोप्सन चार्ट करते हैं तो औरिशा इनसोररेंस कंपनी हमें हमारा को आप इसे मैं ने घ्रका हुआ है मैंने 20 लाइड का सब एशोड का हैं ले रखा हुआ है मैं एन्वली टेन थाउजिन प्रीमियम पेगड़ता हूं तो मेरा बस obligation क्या प्रीमियम भरना साल साल में मैं option का प्रीमियम दिता हूं बतले मैं मुझे प्राइट मिलेगा दो तरफा प्यार नहीं आपर जो option राइटर होता है वो हग देता है यहां पर यहां पर यह समर्लों बॉइफ्रेंड है और प्रीमियम है और बाकी आगे जाके सारे खर्चे आपड़ेगा लड़की ने प्रीमियम क्या आपको अहां बढ़ दिया यहां पर वही उसका प्रीमियम है और बाकी आगे जाके सारे घर्चे आपको उठाने यहां पर वही ऑप्सें राइटर जो होता है जैसे इंसौरेंस कंपनी है या फिर बॉइफ्रेंड जो है वो और ऑप्सें होल्डर कों ने जो मजी लेते हैं जिसके पास राइट रहते और ऑप्सें राइटर के पास अब्लीकेशन रहता बॉइफ्रेंड बन जो आपको आपको आइपोन देना पड़ेगा यह वो सब कुछ देना पड़ेगा पाटी मतलब पाटी देना पड़ेगा आए दिन मूवी इसमें दिखाना पड़ेगा अर्च जगा खर्चे आपके तो वही बेसिकली चीज मैं आपको यहां पर कुछ-कुछ इग्जामपल डालके समझा देने से क्या एंटर्टेइन्मेंट हो जादे थोड़ा सा मज़ा आ जादे समझने में तो अब यहां पर आप यह समझें और और अधिकार देगा और इधर ऑप्शन फोल्डर जो है व जो वह प्रीमियम लेगा और अधिकार देगा एकदम अच्छे से मैं सब की बात नहीं कर रहें कुछ-कुछ मैं बहुत सरे अच्छे भी मैं सब भी गल्फ्रेंट की बात नहीं कर रहें समको इस दिल पर बस मजा आगे समय लिए तो मैं यह रिपीट करना चारहा हूं वाप नहीं होता है ओप पर राइट होता है ओप्लिकेशन नहीं होता है तो यहां पर आप सब्सक्राइब के नदर 2 प्रकार के आप चाहएं तो फ्यूचर में नहां जातेएँ आप और में जा सकते और यहां पर कर सकता हूं तीन मेने के बद रिलायन्स का सैट गज़ा है मुझे लगता है तीन उप्स का सेर का call option खरीद लूँगा जहाँ पर एक premium होगा वो premium मुझे देना है मान लिए 50 रुपीज का मैंने premium दे दिया और मैंने अधिकार लिया है obligation नहीं है अधिकार लिया मतलब future में मैं चाहूं तो सेर को खरीदू या ना खरीदू मेरे उपर जिसे आज मैंने call option ले लिया कि मैं तीन मैंने के बाद reliance का सेर खरीदूँगा मेरे पास है right to buy सेर after three months at rupees 3000 और मैंने उसके लिए 50 को खरीदूँगा और मार्केट में फिर 4000 में बीज दूँगा मेरे 1000 रुपीस का फाइदा हो गया लेकिन अगर सोचो reliance का से 3000 से 2000 हो गया तो यहां पर क्या मुझे 3000 में खरीदना पड़ेगा नहीं तो मैं खरीदना होता था यहां पर हमें 3000 में नहीं खरीदना है हमारे पास राइट है obligation ही है हम call option को lapse करवा देंगे और हमारा नुकसान कितना होगा 50 रुपीस का प्रीमियम का नुकसान होगा यानि call option में यह फाइदा है आप जो holder होता है उसका नुकसान प्रीमियम तक ही होता है और उसका फाइदा unlimited होता है अब मैं speculation है put option को भी डालना च लाइब अब आने वाले टाइम में अगर सच्छ में 2000 हो जाएगा तो मेरे पास अधिकार है put option का मतलब यह right to sell sales मतलब मैं share को बेचने का मेरे पास right प्राइस करूगा थ्री थाउजन में वीज़ दूगा थाउजन रुपीस कमा लेकिन वह एकर पूर थाउजन हो जाए गाट की से इसका प्राइस तो मैं पूट ऑप्सन को लाप्स करवा दूगा यहां पर अगर आपका करना चाहिए अगर आपको लगता है कि फ्यूचर में प्राइस गिरेगा तो आपको पूट ऑप्सन बनना चाहिए तो बोलोगी सर्थ हरकोई बनेगा राइटर कौन बनेगा बड़ रेयलिटी में प्रैक्टिकली जब आगे निकलो कि आपको पता चलेगा जादतर लोग लोग राइटर बनते हों प्रीमियम से पैसे कमाने तो आप ऐसा भी कर सकते हों अगर आपका स्ट्रॉंग बिलीव आ रहा है कि फ्यूचर में प्राइस बढ़ेगा तो एदर आप कॉल ऑप्सन बाइटर बन जाए कॉल ऑप्सन बाइट करने का मतलब राइट टू बाइट गाल्र गेटर बनोगे तो आपके पास राइट टू आएगा और पुट ऑप्सन राइटर बनोगे तो आपके पास अब्लिकेशन टू बाइट राइट टू पाइट ले लू यह यही है तो यही चीज आप देखिए यहां पर मैंने आपको एकदाम अच्छी से समझा रखा हुआ है holder जो होता है call option का जो holder रहता है उसके पास right रहता है sales खरीदने का एक certain price में maturity में तो वही writer का उल्टा होता है अगर holder के पास खरीदने का right है मतलब writer ने तो premium खाया है उसके पास बेचने का obligation आएगा अगर holder ने अपना right को exercise किया तो writer को बेचना पड़ेगा obligation आजाएगा वही अगर हम put option की बात करें put option में holder के पास right रहता है बेचने का बेचने का right रहता है तो put option writer के पास क्या अगर holder बेचेगा तो writer को खरीदना पड़ेगा तो call option holder मतलब right to buy sales, call option writer मतलब obligation to sell sales हो जाएगा यहाँ पर, है न, obligation, एक के पास buy तो दूसरे के पास sell, right to obligation, यहाँ पर भी right to sell sales मतलब obligation to buy sales, और यहाँ पर pay off क्या होगा, pay off मतलब अगर call excise होगा, तभी तो pay off मिलेगा, holder को pay off मिलेगा, और writer को pay off दिना पड़ेगा, जैसे मान ल मिलेगा, तो holder के लिए pay off है 1000 रुपीज, holder के लिए pay off कितना है 1000 रुपीज ने, और writer को देना पड़ेगा 1000 रुपीज, और holder को मिलेगा 1000 रुपीज, वो है pay off, इसको net profit भी बोल सकतो, net pay off भी बोल सकतो, तो यहाँ पर आप दिखे, pay off क्या होगा, यहाँ पर अगर मैं लिखू है आपर, 4000-3000 यह pay off हो जाएगा आपका, यहनि 1000 का pay off हो जाएगा, और net pay off क्या होगा, 1000 का जो pay off मिला, माइनस 50 का premium आपका लगा, यहनि 950 का net pay off, आप इसको net pay off भी बोल सकते हैं, या फिर profit या loss भी बोल सकते हैं, समझ मैं है, तो यह pay off और net pay off भी अगर मैंने आपको समझा दिया, तो अभी मैं फटा फट से बीना किसे देर किये, आपको मैं example समझाता हूँ, यह example तो मैंने हमने क्या किया, हमने यहाँ पर इस example में 3000 में TCS का सेर का price है, हमने call option खरीद है, 3000 20 के rate में 30 रुपी स्क्रीम हम देखे, अब यहाँ पर अब देखो, futures में क्या होता, अगर मानलो बाद में 2520 हो जाता, futures में क्या होता, हमने 3 months future लिए 3020 देखे, अगर 3 महने के बाद 2520 हो है 3020 में, अगर 2520 हो जाएगा तो आप exercise दी मत करना, lapse करवा देना, अब lapse कर दोगे यहाँ पर, तो आपको यहाँ पर खरीदने का जरत ही नहीं, आपका नुकसान only premium तक ही होगा, तो option में यही फायदा है कि आपका lapse करवा दो, आपका नुकसान premium तक ही होगा, बट solution में नु प्रिमिटेट है, प्रॉफिट में unlimited है, option में नुकसान जो है वो to the extent of premium है, प्रॉफिट unlimited है अपना, तो यह अब आपको इतना ज्यादा है, इसमें धिहान देने की जरत नहीं, अब example में हम आ जाते हैं, किस से आपके portion बनेंगे, वो सारे example में हम आ जाते हैं, वो मैंने extra ही पढ़ा है, उसकी इतना ही नहीं, आपके syllabus में नहीं होतना, चलिए अब यह example हम देखते हैं, अब आपका book वाला part आ जाए, तो जो book में है, वो सारा part आपका आजाए, यहाँ पर आप देखें, रिया ने purchase किया call option to buy shares of Wipro Limited after 6 months at a strike price of Rs.1560, उसने put premium दिया है, तो जो, call option लिय किम होगा, गलती से लिए, रिया ने call option buy किया है, 6 मेने के बाद exercise करीगी, 1560 में, premium दे दिया 28 रुपेश, उचा कि gain या loss बताओ रिया का, अगर 6 मेने के तो 1750 हो जाएगा, अगर 1750 में अपने call option लिया है, अगर 1750 हो जाएगा, तो आप क्या करोगे, call option को exercise कराओगे, कि 1560 माइनस 1750, pay off आपका कितना होगा, 190 रुपेश का pay off होगा, और net profit कितना होगा, 190 रुपेश तो pay off मिलेगा, सुरुवात में 28 रुपेश, खर्चा क्या था ना, premium का, तो net pay off क्या होगा, 190 माइनस 28, यह नहीं 162 का net pay off होगा, यह नहीं net profit होगा, तो वही अगर 920 हो गया, तो हमने तो 1560 में खरीदने का right ले रखा, लाप्स करवा देंगे, हम बोलेगे, हम खरीदेंगे नहीं जाओ, तो हमारा नुकसान कितना होगा, pay off तो 0 मिलेगा मैं, pay off तो 0 मिलेगा मैं, नील, लेकिन हमारा net profit या loss कितना होगा, net loss only to the action और premium होगा, यह जितना 28 का आपने premium भी है वही आपका नुकसान होगा, बस बात खतम, और कुछ भी नहीं है, अब यह example में ने master example एक बनाया है, यह master example में आपको भी करवा दूँगा न, बस बात खतम, यह वाला नीता से, यह वाला था कि, यस यह वाला करवाता हो, एक master example में आपको कराता हो, इससे आपको clarity मिल तो उसका strike price is 680, two months का put का strike price is 645, प्रतिक जगाती ने क्या क्या पता है, एक call लिया है और दो put option लिया, एक call लिया है और दो put option लिया, तो बती यह premium कितना लगेगा, इसका, एक call में 22 रुपीस premium देगा, और put का premium ए 30 रुपीस, तो put तो 2 लिया है, यह यह premium कितना लगे है, 82 रुपीस का premium लगे है, यह दिहां दो, premium इसका 82 रुपीस का लगे है, उच्छा कि calculate gain or loss अगर share price बाद में यह हो जाते है, तो आप मुझे बताइए, call कब excise होगा, जब 630 के उपर जाएगा, तभी तो call excise होगा, और put कब excise होगा, जब 645 से नीचे जाएगा, आया ना पर जाएगा, तभी आप करोगे, और put आपका, put भी आपने लिया है, आप put, यहनि sell right to sell, आप sell कब करोगे, जब 645 से नीचे जाएगा, तब आप sell करोगे, तो आप मुझे बताए, क्या 635 में, मैं यह बोल सकता हूँ कि 635 में call भी excise होगा, क्योंकि 630 के उपर गिया है, औ call और put दोनों excise होगा, तो यहाँ पर अब देखिए, मैं यहाँ पर पहले call का कर लेता हूँ, call के लिए मैं दिमाग में रखूँगा, अपने क्या, 630 में काम करता हूँ, इसको मैं मिटा देता हूँ, ताकि आपके साथ मैं कर सको यहाँ पर, ताकि इसे आपका practice भी हो 630 के उपर जो जो उसमें मैं टिक करूँगा, 630 के उपर जो जो है, उसमें टिक करना है, यह जो टिक किया मतलब उसमें call excise होगा, और put गब excise होगा, 645 से नीचे, 645 से नीचे, yes होगा, yes होगा, 645 से नीचे, 645 में नहीं होगा, 645 से नीचे होगा, यहाँ पर नहीं होगा, 645 से नीचे होगा, यहाँ पर भी होगा, से नीचे होगा यहां पर भी होगा यहां पर नहीं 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 होगा से नीचे होगा यहां पर भी होगा तो देखें मैं यह बता दिया पर कहां कहां पूट ही सिर्फ देखना है तो 645 से नीचे 630 यह निए 15 का प्यॉफ मिलेगा पंदरा का प्यॉफ मिलेगा बता अर्पूट तो हमने दो लिया है यह लिग दो यहां पर यहां पर दो पूट लिया हमने प्रीमियम तो टोटल हर जगा 82 लिग दिया मैंने तो देखी यहां पर पूट एक्साइज होगा 30 का प्यॉफ मिलेगा प्रीमियम एक्सान आपका 52 का हुआ फिर 610 में भी आपका देखिए कॉल तो होगा नहीं पूट होगा 645 मैंने 610 35 बिन्टू 70 70 आपको प्यॉफ मिलेगा 82 का प्रीमियम मतलब माइनस 12 फिर 645 में आपका देखिए कॉल एक्साइज होगा 630 के उपर है ना 630 के उपर क्या होगा या फिर आप एक एक करके कॉल को खली लिख दो फिर पूट को लिख दो यह बैस में समझाने के लिख करो एक्जाम में इतना लंबा आने वाला भी नह सब्सक्राइब यहाँ पर चली एक और ले लेते हैं रेंडम नुगा में 660 देखिए 660 में कॉल एक्साइज होगा 630 के उपर यह निए 30 इंटू 1 30 मिलेगा पूट तो लैप्स होगा 30-82-60 फिर 593 में देखिए 593 में कॉल लाप्स होगा पूट एकसाइज होगा 645 से नीच होगा 660 के उपर यहने कितना आएगा 370 370 21 370 पूट तो लाप्स होगा 370-82-280 आएगा बताओ क्या नहीं कर सकते हैं 712 कॉल एकसाइज होगा है ना हमें पता है यह सारा अराम से कर लेंगे 640 में भी कॉल एकसाइज होगा इसमें दोनों हो रहे है इसमें कॉल अर्पूट में मिलेगा तो दुनों में 10 10 20 मिलेगा माइनस 82 माइनस 62 हो गया तो क्या यह आप अराम से कर पा रहे हो समझ पा रहे हो हाई ना मुझे बता दो इसमें ज्यादा समय नहीं देते हम यहाप यहापर पर आपको एक्जाम के लिए आपसं में इतना दिहान में रखना है पॉल पॉलडर के पास है उपटो क्यों के पास होगा ऑफ्लीघेशन तू सैल सेट तो कुट ऑप्सन जोलडर के पास है रइट कुछ तो क्या होगा कुट ऑक्षन रैटर के बास होगा अबलीकेशन तू बाइसप्स है ना तो पते क्लियर है एकदम अच्छे से बोलो अराम से कर लो कि तुम आगे बढ़ते हैं अब हम आई से का कोशिन देखते बहुत ही पानी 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 आए गए तो मचे कोशिन सारे पानी पानी है पड़े आगे देखिए एक्विटी से और पीक्यूर लिमेटेड प्रेजेंटली त्री ट्वंटी रुपेस कोड क्या हुआ है मार्केट प्राइस छे महने के बाद आपका अलग-अलग हो सकता है जिसकी प्रॉबिबिलिटी भी दीवी पुट ऑप्सन की बात कर रही है मैं पूट ऑप्सन राइटर बनना चाहता हूं मुझे लग रहा है कि दाम बढ़ेगा तो मैं पूट ऑप्सन राइटर में क्या आएगा मेरे पास क्योंकि मैं दूसरे को राइट तो यहां पर आप दिखिए 300 मैं पूट ऑप्सन राइट करना चाहता हूं मुझे जानने एक्सक्टेड वब और 179 मतलब आपका प्रीमियम पूछ रही है प्रीमियम क्या लेणा चैए था प्रीमिय उप्सन का जोगा आख सेगे six months का maturity का तो यहां पर आप बताई मुझे यहां पर हम कैसे करें यह बोलेंगे अगर आप बताईए मैं 300 का put option आपको बेचता हूं मुझे लगता 180 भी हो जाएगा 180 हो जाएगा तो आपको pay of केतना मिलेगा 120 मिलेगा अगर 180 हुआ तो आपको pay of MER 40 दोंगा 300 के नीचे 260 मैं आपको 40 दोंगा अगर 280 हुआ तो मैं आपको pay-off 20 दोऊगा 300-180 मैं आपको 20 का pew-up दोऊगा अगर 320 हुआ तो मैं आपको pay-off नहीं दूँँगा आप लाप्स करवार हो है ना lapse हो जाएगा अगर 400 diesel हो जाएगा मुझह आप नहीं मिलने वाला फायदा ना मैं आपको दूँगा ना आप मुझे दूगा 300 के उपर होने पर आप मुझे कुछ नहीं देने वाले तो यहां पर इसको मकटी कर देंगा पर प्यॉफ होगा यह अलग अलग प्यॉफ होगा अब 120 प्यॉफ होने का probability कितना होता है तो आपका जो अलग अलग प्यॉफ है देने का उसकी probability से multiply कर दो एक्सपेक्टेड वेलुफ उप्सन आ जाएगा वही हम प्रीमियम लेते हैं यहीं 30 रुपीज विल बी दा प्रीमियम अब देखिए एक्सपेक्टेड वेलुफ उप्सन आ गया अगर इतनी कोशिन में मैं आपको वापस से रब करके समझाओं आप मुझे क्या कॉल का प्रीमियम निकाल सकते हूं अगर मान लीजे 300 के strike price में कॉल हो तो आप क्या प्रीमियम लोग अब बोलोगे सर 180 में तो कॉल लैप्स होगा मैं आपको पेउफ नहीं दोंग तो 60 में भी कॉल लैप्स होगा 300 की उपर जाने से यनि 12 होगा कॉल का प्रीमियम यनि पुट का प्रीमियम होगा 30 कॉल का प्रीमियम होगा 12 बता ही क्या यह समझ में आए एकदम अच्छे से तो आपको एक्जाम में ऐसे ही करना है एक्जाम में अब क्या गरो अलग अलग situation में दिखलो कि क्या पुट का पेउफ होगा क्या तो आपका put premium call premium आपका निकल के आजाएगा class के अंदर मैंने अलग style से भी निकालने को समझाया था बट यह मैं अभी नहीं समझां तो इसकी एक्साम में ज़रत नहीं है तो यह मैं अभी आपको כघू से अलग style से मैंने class कें अंदर समझाया था से पूछा गया कि expected सेर के प्राइस बता है यह चार मैने के बाद क्या करना है सभी अलग-अलग सेर प्राइस में प्रविबिलिटी लगाओ आपका प्राइस प्राइस क्या होगा आप निकाल लोगे इसमें तो कुछ करना है निए निए प्रिवियल करने वाला मैच्यूरिटी में तब तो ऐसे सिच्वेशन में प्राइस को लोगी आप यहां पर बोलोगे जीर हुआएगा फिर दूए बात ही नहीं यह पर नेक्स इन केस्ट ऑप्संट इस हल्ट तो इस मैचुरिटी इस का पॉल उप्सं का वल्लू क्या होगा तो बोलेंगे देखो आपका ट्राइक प्रेस क्या 150 है 120 में call laps होगा 140 में call laps होगा 160 में pay off जाएगा 10 180 में pay off जाएगा 30 150 माइनस 180 180 में जाएगा 40 10 का 50% 5 30 का 10% 3 40 का 15% 6 कितना आएगा 14 आएगा तो 14 will be the value of call option बस बात कदम दीखें उस थाइन इस question में ये question important है LDR mark करो इस question इस question को LDR mark कीजिए question important है अच्छे सा कराऊंगा आपको इता बतो क्या तैयार हो आप इस question के लिए बतो क्या आप तैयार हो इस question के लिए higher नहीं यह 680 तो ठीक है 680 के वो पॉलेक साइज होगा ठीक है अब यहाँ पर दूसरे पहले वाले question में चले गए आप आई यह वाले question देखते है question में 33 अब तीन महने का call option ले सकते हो सिक्स रुपीज प्रीमियम देखें अब तीन महने का है to the option holder of a call and put separately मतलब call और put को आपको मिलाना नहीं है जैसे पिछला example मैंने काया था मैंने बोला था call और put को मिला दो यहाँ पर पूर बताओ separate call का हिसाब बताओ separate put का हिसाब बताओ strike price बोला call और put दोनों का 220 है और बोला कि exercise day में मतलब maturity में तीन मेहने के बद अगर सहर का प्रैस यह हो जाता है तो आप मुझे बताइए मान लेजे मैंने 6 रुपीज का premium भरा हर एक situation में मैंने 5 अलग अलग situation दिख रहे हर situation में मैंने 6 रुपीज का premium भरा और call एक ले लिए के call option लिए 6 रुपीज का premium भरा है मैंने आप मुझे बते अगर 220 में अगर 220 के strike price में मैं call लेता हूँ और बाद में 220 से जादा होगा तभी तो मैं call को access करूँगा अधरवेस तो access करूँगा नहीं तो 200 210 220 में तो मैं call को लाप्स कराऊँगा और यहां पर मेरा नुकसान कितना होगा जितना मैंने premium भरा उतना ही मेरा नुकसान होगा लेकिन अगर 230 हुआ तो मैं call access करूँगा तब मैं 220 में खरीदूँगा जो strike price में मैंने खरीदने का right लिया हुआ और 230 में मैं बेचूँगा मेरा 10 रुपीज का कमाई होगा और मेरा premium लगा 6 रुपीज तो 4 रुपीज net कमाऊँगा अगर 240 हुआ तब भी मैं 220 में खरीदूँगा जिसमें मैं राइट लिया हुआ खरीदने का 220 में और 240 में बेचूँगा 20 रुपीज कमाऊँगा यहां पर और 6 रुपीज प्रीमियम का लगा मनला 14 रुपीज कमाऊँगा तो क्या यह बात सही अगर आप पॉल अप्सन लेते हो तो पहला तीन सिचुईशन में तो आपका 6 रुपीज का नुकसान होगा और नेक्स दो सिचुईशन में 230 में आपका 4 रुपीज का फाइदा होगा 240 होने पर 14 रुपीज का फाइदा होगा मतलग इसको अगर हम प्रेजेंट करें प्रेजेंट हम अच्छे से करेंगे हम यह बोलेंगे पहले तो लिख देंगे सेयर प्राइस एक् किचे क्योंकि 220 उसके नीचे 220 उसके 220 से ऊपर जाएगा तब ही आप पॉल को एक्साइज करोगे तो यह दो सिचुईशन में को एक्साइज करेंगे तो पॉल एक्साइज करने का रियल सेंस क्या होता पत्तल है जो आपके पास अधिकार है 220 में खरीदने का उसमें आप खरी होगा यहां पर आपको 10 और 20 का पय आफ मिलेगा फिर पय आफ मैंसे आप क्या करोगे premium माइनिस करोगी तो net पय आफ आएगा तो यहां पर मैंने क्या क्या यहां पर दो जगा में मैंने राइट एक्साइस किया 220 में क्हरीदने का अधिकार था खरीदा फिर market price में बेज दिय मेरा pay off आया माइनस प्रीमियम करेंगे net pay off निकल के आगे put option में put option अगर मैं आपको समझाना पर देखिए put option में क्या होगा 220 के strike price में put option अब कब access करेंगे 200 हुआ तो हम access करेंगे 220 का pay off आएगा 210 हुआ तब भी हम access करेंगे 10 का pay off आएगा तो हम पर तो लाप्स होगा आपका यहां पर प्रीमियम जितना आपने भर है उतना आपका नुक्सा और यहां पर आपका प्रीमियम भर है तो नेट आपका 15 का फायदा यहां पर नेट आपका 5 का फायदा मतलब अगर मैं put option आपको समझाओ प्रेजेंटेशन के point of view से प्राइस आपका यह हुआ है प्रेजेंटेशन के आपको समझाओ आप सबसे पर लिए बताई प्रेजेंटेशन करोगे कि नहीं करोगे हम बोलेंगे पहला दो situation में तो put access करेंगे बागी तीन situation में नहीं करेंगे तो यहां पर बागी तीन situation में तो आपका premium तक का नुकसान आएगा बस बाग करेंगे लेकिन यहां पर हम put access करेंगे put access करने का मतलब हम क्या करेंगे जो त्योंटे पराइस में ऑखRIですね उसमें मार्केट में खरीद लो तो जैंड–210 मार्किप्रेस परेद लेंगे खाये चुätter प्रहएगा आपको प्रेजेंट करना आप यह दिहान में रखेत बस यह ध्यान रखिए को strike price call option strike price मतलब उस strike price में आप खरीदोगे put option strike price मतलब उस strike price में आप बेचोगे है न और उसको काटना है सोधा तो आप समझे के उसका ठीक reverse करोगे यहाँ पर अपका call option strike price था उसमें आप देखे आपने खरीदा था buy किया था call option strike price में अपने buy किया और market price में फिर sell करके सोधा करता यहाँ पर put option strike price मतलब put option मतलब right to sell तो strike price में बेचोगे यह अपने sell किये और market price में आप फूल्टा खरीदोगे आपका net payoff आजाएगा बस बात खतम तो इसी के साथ यह option का question भी हमारा हो गया और एक question option का है वो भी मैं सोच रहाँ आपको मैं फटा-फट करा देता हूं कि या फिर हम बाइनुमिल में जाए एक और option का question है फिर बाइनुमिल में हम अच्छे-च्छे question समय करना वो मैं कराऊंगा आपको अच्छे option का जितना आपका बुक का question है सारा करवा दे रहें कुछ छोड़नी रहा में कर सकते हैं वह एक और question जो हम लास्ट में कर लेंगा मुझे रिमाइंड करा देने एक दम लास्ट में शुषर में थटी फोर थोड़ा लास्ट में कराऊं तो चलेगा यहां पर देके एकस्पारेशन डेट कैस्ट फ्लो होगी आपका expiration date investment value expiration date net profit आपका net profit नेट pay off investment value मतलब अगयर आप exercise करोगे तो कितना पैसा लगेगा आपका और कितना मिलेगा अभी कराने तो बता अभी करा दूंगा ने तो बाद में करो आप बताओ क्या करना है आप बताओ क्या करना है अभी करा दें अभी करा दें कि कब आपका Gainfully Excise होगा कौन सा रेंज में Gainfully Excise होगा 220 का स्ट्राइक प्राइस है 6 टो हमें प्रीमियम रिकावरी करना है तो 226 से उपर जब जाएगा तब आपका Gainfully Excise होगा समझ में आ रहे हैं 226 के ऊपर जाएगा तब गीन फूल एक साइज होगा 226 में ब्रेक इवन है आपका और एगर मैं पूट की बात करूँ क्योंकि आपका प्रीमियम का रिकावरी पहले होगा चली तो यह वाला कोशन भी करा देता हूं उसके बाद में आगे बढ़ता हूं आपको आईसे के साब से प्रेजेंटेशन करना यह दियान रखेगा पॉल एंड पूट एग्जिस्ट ओन दा सेम स्टॉक इच ओप इस एकस इन्वेस्मेंट विलो नेट प्रोफिट बताईए अगर आप एक कॉल लेते हो तो सबसे पहला मेरी बात सुनिए आपका यह सारा अलगला एक्सपारी डेट में आपका प्राइस हो सकते हैं अगर मैं कॉल लोंगा कौन सा प्राइस में कॉल ले रहा हूं में आपर 60 में अब उस राइट को मैं एक्साइज करूँगा और 60 रुपीज में मैं खरीदूँगा तो आप यह समझे यह दो सिचुएशन में ही मैं खरीदूँगा उसी को बोला जाता है एक्सपारेशन डेट कैस लो अगर आप एक कॉल खरीदोगे तो पहले तीन सिचुएशन में तब एक् तो राइटर को 60 रुपीज में पीचना पड़ेगा मैं होल्डर हूँ मैं 60 रुपीज में खरीदूँगा यह दो सिचुएशन में तो मेरा तो 60 रुपीज आएगा खरीदने का और राइटर जो है देखो राइट अगर आप एक कॉल राइट करोगे राइटर जो है उसको बेचना पड़ेगा वन कॉल राइट करने का मतलब बेचना और बेचनी का ओब्लिगेशन मैं खरीदूँगा तो मेरा पैसा जाएगा माइनस 60 माइनस 60 राइटर बेचेगा तो उसके पास पैसा आएगा 60 अब पुट की बात कर लो आप मुझे पताएए होल्डर जो है पु आप 60 में बेचोगे कब पहला दो सिनारियो में तो 60 में बेचोगे आपके पास इंफलो आएगा और राइटर जो उसको 60 में खरीदना पड़ेगा उसका आउट्फिलो और राइटर को बेचना पड़ेगा उसका इंफलो होगा और वोई put buy करोगे तो बेचने का right है बेचोगे अब जब 60 से नीचे आएगा तो 60 में बेचोगे आप और writer को खरिदना पड़ेगा obligation to buy हो जाएगा तो यह बागी सारा 0 होगे यही होगे expiration date cash flow फिर पूछा next आप से क्या पूछ रहा है expiration date cash flow पूछा बता दिए फिर पूछे investment value investment value मतलब जैसे हम निकालते थे थे ना फार में derivative financial asset derivative financial identity कोई वाली चीचा मतलब नेट में आप क्या profit में हो या नुकसान दो तुम यह बोलेंगे कि देखिए अगर हम बात करें यहां पर अगर एक माल लीजिए आ गया अगर आप एक call buy करते हैं तो पहला तीन situation में तो आप call को lapse करवाओगे आपका कोई pay off नहीं आए लेकिन यहां पर आपका call exercise कर आओगे और आपको pay off भी मिलेगा 60 में 60 में खड़ी दिने का right है 65 में बेच सकतो 5 रुपीस का pay off मिलेगा यहां पर 10 रुपीस का pay off investment value मतलब pay off तो आप देखिए यहां पर आपको 5 और 10 का pay off मिलेगा और वही writer को 5 और 10 का pay off देना पड़ेगा और वही इधर भी हम क्या कर सकते है put में put में हम यहां पर 50 और 55 होने पर 60 में बेचेंगे 50 में खरी देंगे 10 का pay off 60 में बेचेंगे 55 में खरी देंगे 5 का pay off यहां पर आपको 10 और 5 का pay off मिलेगा और writer को देना पड़ेगा तो आपका investment value और कुछ नहीं pay off है और वही आपका pay off क्या करेंगे premium से minus कर देंगे आपका net pay off आ जाएगा जो कि यहां पर आने वाले तो जो आपको pay off यहां पर मिल रहे है 5 और 10 का pay off मिल रहे है तो call में premium भी तो लग नुकसान है net profit or loss में तो minus 9 minus 9 minus 9 यह और कुछ नहीं net pay off है मैंने speed में बताया आपको क्योंकि time की कमी है और इतना ज्यादा deep में में इसको नहीं बता सकता अब ही फिला क्योंकि time constraint है हमारा तो I think आपको समझ में आगे है net pay off कैसे निकाले आप यह समलिए जहां पर laps हो रहा है इ है यहाँ पर holder का नुकसान है और रैटर का उतना ही फाइदा है यह पर यहाँ पर put में लैप्स हो रहा है तो holder का इतना नुकसान है रैटर का उतना फाइदा है बात कंदम और बाकि जहां exercise हो रहा है वहाँ पर पे आप से आप premium को minus कर दीजए आपका net pay off आच आहगा पर पर बात करते हैं अब यह समय होगा यह आपका जो fraction exercise करने का पैसा लगेगा यह मिलेगा वह किस्त बेओ्ड इसमें करने और यह बॉुच्में यह इक Oит करों क करूगे तभी आपको फिया पैथ करों कि तभी आप मिलेगा आप नहीं की marrow आने वाले तो होल्टर का जितना प्यॉफ आएगा उतना राइटर को देना है तो होल्टर का प्यॉफ कितना आएगा अब दिखिए कितना 65 हो गया तो 60-65 इधर 60-70 इधर आपका 50-55 में पूट में आपका इतना काफी तो अब मुझे बताइए कोई को बोलते सब्सक्राइब यह वो करा दो है नहीं आपके उपस में तो क्या मतलत है और रिपीट नहीं होगा भूत कि और रिपेट नहीं होगा जल रहा है अब यह मत भूलिये को रेगुलर क्लास या फास्ट्रेक बैच निए फिर फ कि जितना टाइम देना चाहिए उससे ज्यादा में टाइम दे रहा हूं कि हैरिकट कराना पड़ेगा मुझे चलो सही है अब बाइनुमिल मॉडल बहुत इजी लगे लगे लच ब्रेक नहीं मिलेगा बच्चो ठीक है ब्रेक मिलेगा अब देखनो कब टाजिन लैक्स करने वालों जब ताउजन लैक्स कर दोगेगा रिक मांगाएं मैं इस नहीं कराना हैरिक बड़िया लग है तीक नहीं पर खरची आँभी सकता है पहले एक्जाम में तो आप्शन कुछ भी पूचा जा सकते हैं हम आज तो फास्टी कराते चाहरा वह फिर मैं ठीक जा रहा हूं मतलब बहुत ज़्यादा स्लू भी नहीं बहुत ज्यादा फास्ट भी नहीं एक्तम सही जा रहा है ना बुलो हजार नहीं अभी साथ सो के रेंज में लाइक है आंट सो का लाइक हो जाने हैं तब हम बात करेंगे कि लैंज प्रेक अभी नहीं मिलेगा हूं अब कुछ स्नेक्स मंगा के खालो अभी आस पास में अपनी बहाइन भाई जो भी है ममी पापा पापा तो सब्सक्राइब होंगे प्रेंज ममी जो भी है ममी भी काम पे गए तो खुछ से उठके लेक्या जल्दी जल्दी तो कह रहां उत्री सिकाची थोड़ा सब्सक्राइब करता तो फिर आपके लिए वह जादा कि तो लाइव ना आएगा ना पीजिव में थ खाना वाना नहीं चाहिए बस पहले पढ़ा दो हां पढ़ाई तो रहूं मैंने तो मम्मी पापा सबकी आईडी से लाइक कर दे क्या बात बहुत बढ़ी है हर्जी के लिए क्लैप बन करूंगा एक मिनिट का जैसे टॉपिक कतम होता है एक मिनिट का विराम सुरू कर कि लाइवरेरी के सभी बच्चों को मेरे तरफ से हाई बोलना है ठीक है है एपी हुडी पढ़वा यह से कुछ है आज में बुड़ी पढ़वा ऐसे कुछ है ना कि पानी पीलोर सर्जी कि मैंने अध्रक पानी मंगवा है कभी पीट खराब हो ना तब क्या करना बता है कि फोड़ा सा निम्बू और छोड़ा सा अध्रक का रस रस मिला देना पानी में इंस्टेंट रिलेफ मिलते हैं यह पी नुस्का पढ़ा रहा हूं आप लोग कर पता है मैं सुभी तोरी सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना नहीं कैमरा वगरा में पैसे लखते हैं आइपड एकर खरीदो पैसे लगेंगे कैमरा में पैसे लगेंगे अगर आपके पस लैप्तॉप है तो उसे भी आप कर सकते हैं अभी तो मैंने सेटप थोड़ा अच्छा कर लिए तो मेरा इंवेस्मेंट थोड़ा ज्यादा लग जब झाली नेपाली स्ट्वेंट्स को हाई बूलने के होगा रहे पूरे नेपाल को आई है मेरे तरफ से नेपाल में भी बहुत सारे बच्चे बढ़ते हैं अगर आप मेरी बात ध्यान सो सुनों अगर स्टॉक का करेंट प्राइस सुफ्टी रूपी से ध्यान रहे बाइन मॉडल में रिस्क फ्री इंट्रेट लेते हैं और बाइन मॉडल में सीच्वीशन ही हैं जोजी मैं यह 10 बढ़ए बाइन आपी मुडल में ऊपधा हैं हमीं सिच्वीशन करते हैं कि इतना बढ़एं विसुइशन और दूसरी जी यहां पर हम रिस्क फ्री रेट लेते तो यह अप्धिहान में रखेगा कि दो इस सिच्वेशन को अब हम पढ़ते हैं स्टॉक की प्राइस मालने चाहिए 50 रुपीज है रिस्क फ्री इंट्रेस्ट रेट 10% है तो बचिए बताए एक्सपेक्टेड प्राइस क्या होगा एक्सपेक् रुपीज होगा हमें लगता है तो आज की प्राइस क्या होगी 55 को प्रेजेंट विलू में खीज लीजे 50 रुपीज आएगी बस बात करता है वैसे आप देखिए नाव सपोस्ट एस पर बाइनुमिल मॉडल माल लीजे आपको लगता है कि एक साल के बाद अभी करेंड 50 य ấu यह आपको लगता है कि एक साल के बाद सेर का प्राइस यह तो सिक्स्टी हो जाएगा या फिर फॉट्य और चेस्टीआ लengo की टौर वड़ति पर्सेन्ट ए और पॉत्त है की probability 25% है तो मैं आपसे यह सवाल पुछना चाहता हूं मैं आपको सवाल यह दे रहा हूं अगर मालू आप भूल जाए आज का प्राइस नहीं पता आपको आपको इतना समझे आज का प्राइस नहीं पता आपको क्या है आपको लिए फूचर में यह लग रहा है एक साल के यह expected सेर का प्राइस एक साल के बाद कितना होगी आप क्या बोलेंगे सार 16 to 75% plus 14 to 25% कर दीजए आज आएगा एक साल के बाद सेर का प्राइस तो expected S1 लिखा है देखिए मैंने expected S1 एक साल के बाद 60 में 75% लगा तिया 40 में 25% लगा तिया expected value आ जाएगा probability लगा के 55 रुपीज प्राइस आया अब यह प्राइस तो आज का थोड़े नहीं तो एक साल के बाद का प्राइस है मुझे आज का प्राइस ही ए ऐस जीरो चीए अगर मुझे तो मैं कैसे निकालूँगा future के प्राइस को present में खीच दूँगा RF से RF अगर 10% है तो 55 को 10% से खीचो के तो 55 divided by 10% मत क की तरह यह तो capitalization हो जाएगा 55 divided by 1.20 क्योंकि इस 55 में प्रिंसिपल भी 100% और 10% इंटरस यह 110% से डिवाइट करोगे तो क्या आएगा 50 आएगा तो कहने का मतलब यह है formula आपका क्या बंद है एक साल के बाद क्या होगा आप स्टॉक अप दो ही सिच्वेशन हो गया आप या तो स्टॉक अप जैसे दिखेंगे यह तो अब जाएगा यह डाउन जाएगा यह तो 60 अप जाएगा यह डाउन जाएगा है ना दुश सिच्वेशन है तो मैं क्या करूँगा मैं आ पर यह तो क्या है यह क्या है इसमें probability लगा है और बाकी इसमें 1- probability लगएगा तो आपका formula क्या बन रहा है expected S1 का probability into stock up plus one minus probability into stock down यह आपका formula है और इस दी को अगर मुझे S0 में लाना है तो मैं क्या करूँगा मैं बोलूँगा probability into stock up plus one minus probability into stock down इससे S1 आएगा अगर मुझे S0 चीए तो divide by मैं interested factor कर दूँगा that is 1.10 तो मेरा formula जो है expected price at 0 tier यानि as 0 क्या होगा probability into stock up plus one minus probability यह नहीं रहे में निक्यों कि total probability one होता है इसलिए one minus probability लिखा हुआ है into stock down divided by R किया तो आप बताइए कि अगर binomial model के साबसे आपको कभी भी यह पूछा जाए कि सेर की price आज क्या होगी आप क्या बोलोगे देखिए binomial model के साबसे future में दो ही situation हो सकता है यह तो stock up या stock down अप में probability लगा दीजे पी लगा दीजे और stock down में one minus पी लगा दीजे और उसको present value में खीद दीजे आपका आ जाएगा यानि वही P into stock up plus one minus P into stock down divided by R आपका आ जाएगा सहर का प्रेस क्या यह कुछ आपका बहुत बड़ा कोई formula है नहीं symbol सी बात में अपनी आभी याद रहेगा अपनी आभी दिमाग में रहेगा बस बात कदम यहाँ पर अब इसी को में तोड़ना चाहता हूँ तोड़ने से एक value निकलता है मैं S भी लिख सकता हूँ S 0 मतलब S ठीक है यह R को मैं इधर ले जाओ तो यह बन जाएगा SR और यह बन जाएगा PSU अगर आपके साथ अगर करना चाहूँ तो मैं रफ में बार करा देता हूँ SR होगा PSU प्लस SD माइनस PSD यह हो रहा है अब देखिए SD को मैं उधर ले जाता हूँ SR माइनस SD हो जाएगा और इधर P common आ जाएगा P और S common आ जाएगा और यह आ जाएगा U-D क्योंकि इन दोनों में P और S common है तो SR SD इधर भी हम SR माइनस D लिख सकते हैं और इधर PSU माइनस D लिख सकते हैं देखिए SS आपका cancel होगे तो पी क्या आएगा R माइनस D U माइनस D आ जाएगा आपका बात करता है तो आपको पूरा यह equation इसी से ब्रेक होके निकला है लेकिन आपको यह लगाना है probability निकालते हैं मैं यह निकालते हैं अब मैं आपको इक बात बता दो अगर आपको portion में बोले risk-neutral method तब आप जब probability निकालोगे न तब इस तरीके से निकालोगे यह वाले को इस्तेमाल करके लेकिन अगर आपको binomial model बोले तब आप क्या करोगे इस से निकालो मैं दूनों आ आपको दूनों बता दूनों आप अब देखो यहां पर आप एक्जाम्पल एक लेते स्टॉक की प्राइस आज की दीविए 50 रुपी स्टॉक अब दियावा 60 स्टॉक डाउन दियावा 40 और आरेव दियावा 10% आपको बोला पी निकालके बताए इधर पी क्या होगा यह बत से निकालेंगे बता है वही जो एस जीरो का फोर्मूला है ना एस जीरो इकुल वाट प्राइट निकालना है इंटू स्टॉक डाउन डिवाइड वे आर एस की जगा वैलू लिख दिया हुआ है पी तो निकालना है इंटू एस यू है 60 SDA 40 पी इंटू 60 प्लस 1 मैनस पी इं अगर आप को बताऊंगा क्यों जरूरी अगर आप बाइनुमिल मॉडल करना चाहो तो बाइनुमिल मॉडल में आप क्या करते हो पता है यह वाला लगा तो पी इकुल आर मैनेस डी इसमें आर क्या पता है आर तो इंट्रसेट फेक्टर है दी मतलब डाउन का परसेंटीज और यू मतलब अपका परसंटी आप देखिए यहां पर आपको 50 से 60 हो जाना मतलब किया कितना बढ़ रहा है 10 बढ़ रहा है कहां से 50 से इंटू 100 यानि 20 परसंट बढ़ रहा है अब मुझे फैक्टर लगाने कि 10% को 1.10 माना है अब 10% को 1.10 मानोगे 20 को कितना मानोगे वही लिखा वा देखे आप कितना होगा 10 बढ़ेगा 50 से इंटू 100 यानि 20% अप होगा 20 परसंट यानि 1.20 यानि 1.20 अप यह देखे और मैं down की बात करो तो down कितना जाएदा 50 से 40 जाएगा down मतलब 10 जाएगा कहां से 50 से 20% down जाएगा 20% down मतलब 1-20% होगा 1-20% क्योंकि down जाएगा तो 1-20% कितना होता है इसी प्रकार हमने अप निकला और down निकाल आपको इसके लिए कुछ नहीं करना आपको देखना कितना percentage जा रहा है उसको 1 से प्लस कर दीज़े कितना परसेंट जा रहा है उसको 1 से मैनस कर दीज़े तो इसके आपका यू और डी आ अब ये पी लगा दीज़े। बयानुमिल मॉडिल में इसे करोगे। पी क्वडू आर माइनस डी क्यों माइनस डी है यह आर्क या आपका कितना वन-पुट वंचिरो में पता ही है बाइनवर मॉडल डोले थो पी एकुल फ्राइब ङाँ इसको तो अब ये तो निकाल्लानजा अब आगे बात क्या है हम ये कर क्यों एफ आप क्यों करते हैं इसलिए करते हैं तक कि कॉल असन की यांजा के और कि 60 में call exercise होगा अगर strike price 50 है और अगर future में 60 हो जाएगा तो call exercise होगा की नहीं होगा यह होगा यह call अप लिखते हैं CU लिखेंगे क्योंकि अप जाएगा अगर अप जाएगा तो call exercise होगा मतलब CU कितना होगा 50 और 60 यहनी 10 होगा और अगर down जाएगा तो call CD दाउन जाएगा थो कॉल लैप्स होगा यह जिरो होगा आप्यों घ्यों का प्यॉप मिलने का probability कितना है 75% जीरो का pay off मिलेगा probability कितना है 25% है तो आप मुझे बताई एक्सपेक्टेड पॉल की वेल्यू कि आउट बताई मुझे फटा वट से participate करी तब ही मजाएगा आपका फटा वट से participate कीजिए तब ही मजाएगा मैं यह कहना चाहतो मैंने probability से लिए निकाला तक कि मैं call की वेल्यू निकाल सकते तो यहां पर probability मुझे पता चल जाएगा मुझे call की वेल्यू पता चल जाएगा call 10 10 में 75% लगाएंगे जीरो में 25% लगाएंगे आपका अंसर 7.5 बारा पर यह 7.5 जो है न यह आपका फर्स चेर का वल्यू है जैसे stock के मामलें भी हमने देखा था है न स्टॉक के मामलें भी हमने क्या देखा था फर्स चेर की वेल्यू आएगे इन्हे probability इन्टू स्टॉक अप plus one minus probability इन्टू स्टॉक डाउन यह धा न डिवाइड बे आर करने से c0 आएगा विसे यहां पर भी अगर मैं probability इन्टू call अप करो plus one minus probability इन्टू call डाउन करो तो c जो आएगा call की value क्वास टेर के आएगे मुझे 0-3 की value चाहिए तो 0-3 की value का formula अपने आप ही बन रहे है जैसे as 0 equal क्या था probability इन्टू स्टॉक अप वैसे c0 होता है probability इन्टू call अप प्लस one minus probability इन्टू call डाउन डिवाइड बे आर होगा उसी तरीके से आप देखे मैं यहाँ पर निकाला मैं यहाँ पर लिखा भी जैसे s0 equal p into su plus one minus p into sd by r होता है same way में c0 equal क्या होगा probability इन्टू call अप plus one minus probability इन्टू call डाउन डिवाइड बे आर यहने 6.82 आपका अंसर आगे है ना 7.5 को present value में खीचो वैसे अगर put की बात करूँ में p u क्या होगा यहाँ पर 50 के strike price में अपने put option अगर लिया है 60 होगा तो put option laps होगा p u 0 होगा अगर 40 हुआ तो put option excise होगा 10 मिलेगा आपको अब यहाँ पर क्या गरूँगा यह बूलूँगा p 0 कैसे निकालूँगा probability into put up 1 minus probability into put down divided by r तो 0 into 0.75 plus 10 into 0.25 divided by 1.10 तो put की value देखिया 0.75 into 0 plus 0.25 into 10 divided by 1.10 आपका 2.27 आगया यहाँ हम अराम से c0 p0 निकाल सकते हैं यह कॉल प्रीमियम की value हम निकाल रहे है s पर binomial model binomial model के इसाब से तो यह तीन formula यहाँ पर आ रहा है चार formula आ रहा दिखा जाते हैं यह चार मैंने crux लिखा हुआ है यह क्या याद करना नहीं करना आपके खूल में चला गया होगा अभी तर्श जिरो कल probability into stock up plus 1 minus probability into stock down divided by r p0 में su की जगा c u आएगा s d की जगा c d आएगा बस बात करते हैं और आपका binomial model में हम ऐसे भी निकालते हैं probability हम निकालते कैसे तो अगर आपने यह समझ लिया है तो किया अब आप तयार हो मैं आपको question number 29 easily करवा दूँगा question number 25 भी मैं आपको easily करवा दूँगा और फिर हम two period binomial model discuss करेंगे अगर आप तयार होते हैं कि अगर आप तयार होता हूं मैं आपको question number 29 और question number 30 फटा वर्ट से रिवाइस करूं करेंट मार्केट प्राइस है 420 करेंट मार्केट प्रेस मतलब एज चीरो है 420 आया न एस जीरो 420 यह तीन महने के अंदर maximum और minimum प्राइस क्या होगा बता दिए बाइनुमल मोडल में तो दो situation होता है maximum minimum maximum five minute जाएगा minimum four hundred जाएगा यह 500 एस यू और यह 400 एस डी रिस्क फ्री रेट डिया हुआ एट परसेंट यह तो पर एनम है आपको तीन महने का चाहिए और यहां पर आप देखें तीन महने का ऐसे तो 2% होते हैं जैसे हम यहां पर इन्हों ने continuous compounding का इस्तमाल करने को बोला कैसे पता चला आप सिर्फ 2% लेकि 1.02 लोगे गलत हो जाएगा और उसका वेलू दिया हुआ हुआ 1.0202 तो आप देखें रिस्क न्हों पर देखें neutral method यहां पर इन्हों ने बूल भी दिये तो अगर इस neutral method बोला तो पी equal r minus d u minus d मत लगाना परबाद हो जाओ जाओ आपको लगाना ऐसे एस जे रिकल p into su plus 1 minus p into sd by r s0 दियावा 420 p into su 500 sda 400 सब पता है आपको तो इससे probability निकल के आ जाएगा पी आ जाएगा और one minus p आ जाएगा आपसे पूछा क्या इन्हों है आपसे पूछा three months का call option बताए मतला c0 बताएगे अगर मैं यहां पर बना भी लेता हूं चलो ठीक है ठागा है इन चाड़री और ट्वर कि आपका 500 भी हो सकता है यह आपका 400 भी हो सकते है और strike प्रैस ट्यआप है स्ट्राइड स्ट्री क्रैस 50 i0 450 अ कि अले को मैं तो बना जो कि अन्वा जो घ्र Champions होब यहां पर यह ही डिस गीर्पीस आएगा और यहां पर लेक्ष दो जीरो आएगा क्योंकि 450 स्ट्राइक प्राइट में कॉल एक्साइज होगा तो फिफ्टी इंटु प्रबिबिलिटी लगाओ पॉइंट वेट पॉर एट बचाव इधर होगा 0.7152 तो आपका यहाँ पर बनाया होगा ऐसे में आपके तो कॉल आप्सिन की विल्लू क्या होगी 50 इंटु प्रबिबिलिटी और जीरो एंटु वन मैनेस विल्लिटी बागी यह आएगा डिवाइड वे आर करती जापका थाटीन पॉर ना इन सिक्सागिया क्या था इस कोशिन में कोई दम था नहीं जी कोई भी दम नी था इस कोशिन में यह वाला कोशिन स्टार देना फोड़ा सा ध्यान दे देना य यहां पर बोले सुमन ने एक सेट्स खरीदना चाहती जिसका रींज 411 से 592 प्रेजेंट प्राइस देनी एस जीरो दिया हुए 421 देखें मैंने जीरो 421 लिख रहा हुए और यह जाएगा कहां पर यह 592 से 411 का रींज है मैक्सिमम जाएगा 592 मिनिमम जाएगा 411 उसे यू से कर सकतो तो यहां पर देखें हमें क्या निकाल ला है तो हमें पता है कि इन्होंने दे दिया सीधा कि 0.0361.037 हाला कि यहां पर कुछ प्रॉब्लेम में बताऊंगा आपको पर चलो ठीक है यह आरे आपका यू और दी निकाल ला है यू क्या होगा 421 से 592 बढ़ रहे है इतना बढ़ रहे है इतना परशन बढ़ रहे है यहां पर यहां पर यह पूछना चाह रहा है वन मन्त पॉल ठीक है और यह 3.6 परशन तो मानेंगी एक साल का होगा परेनम ही होता है यूजरी परसेंट इस तो पर आईसे ने क्या क्या बदा 3.6 परशन को एक महने का माना है उपाई नहीं यह प्रॉब्लम में आईसे के साब से करते हूं इसे वन मन्त मानते वह पूरा ले लेंगे 0.1418 आपका प्रॉब्लिटी आ गया तो इधर आपका 0.1418 है बचा वह नीचे होगा 1-0.1418.8582 इधर होगा कुछ नहीं करना है प्रॉब्लिटी इंटू कॉल अप कैसे आगा अब देखो अब आपको एक और सबसे इंपोर्टन चीज़ है यह एक महने का कॉल खरीदना चाह तो देखे मैंने स्ट्राइक प्रैस लिख रखा हुआ है 522 तो अक्की प्रैस बहले कुछ भी हो स्ट्राइक प्रैस तो कुछ भी ले सकतो तो 522 का स्ट्राइक प्रैस में आप कॉल अप्सन लेना चाहते हो अगर 522 को स्ट्राइक प्रैस में कॉल लो गया 592 वहा तो 70 का कॉ और इसमें तो नील मिलेगा सेवेंटी इन्टू प्रविबिलिटी नील इन्टू प्रविलिटी ओ डिवाइड बे प्रेजेंट गनू नाइन कुछ नहीं इसमें एकडम सिंपल था कुछ भी दम नहीं बस यह वाला लाइन ध्यान रखना यह 522 इसका स्ट्राइक प्रैस है पूले पर्फेक्ट पूले पर्फेक्ट है कि अब पढ़ने नहीं हसनी आईगा कि इतना भी ज्यादा मत हस लेना कि बाद में आप हसी के पात्रा बन जो है ना तो पीरेट वाइनमेल मॉडल अब हम डिसकस करते हैं कि इसमें मिस्टर रियाल का बहुत अच्छा उच्छे ने को पूछा जा सकता है इसमें हम थोड़ा सा ध्यान धियांद यहांपर दो प्रकार की होते हैं विर्यूपेन पॉप्षन होता है यहां से सुननेजिए जो अमेरीकन पॉल ओप्षन होता है वह अब कभी भी एक्साइज कर सकतो है जैसे अमान लिज अपने थ्री मंस का अमेरिकन कॉल आफ्षन लिए अब दो दिन के बाद अब जादा है इस तरह के से याद रखो अमेरिका में जब जहेंगा जब ठोड़े से बैकवर युडोक में आपका क्या होगा है या maturity date में ही exercise हो एक बर्मूड है exotic option बढ़ाऊंगा वहाँ पर भी यह दुनों का बीच कर रहा तो वह आदमें बढ़ाऊंगा थियोरी में तो वह कैसी भी exchange में trade नहीं होता है तो basically अब आपको यह clear हो चुक है American call option और European का फरक में नहीं समझा दिया American option और European option का फरक में आपको समझा दिया अब मैं आपको टू पीरेट बाइनुमेल मॉडल अच्छे सा समझा दो क्या त्यार हो ने क्यों ब्रेक करें तीन बज़े ब्रेक दूंगा तब तक में आपको ब्रेक खोझा गोँगी अगर आपको कभी ब्रेक चीना आप मुझे प्रेवेंट करोगी में कॉफी ना पूँ तब मैं खुदी ब्रेक दे दूँगा थक्ति कॉफी पीने से एनर्जी आ जाते हैं प्रेक सवाल ही नहीं उठता है जो बोले अमेरिकन तो वह थी बहुत ज्यादा मस्ती हो लिए आपकी है आपकी रिप्लाइस कर दूँगा मैं मेरे पास पावर है हाथ में पस एक माउस दबाऊंगा उदर क्लिक करूँगा रिप्लाइट अफ हो जाएगा फिर आपका बोजो हो जाएगा प्रेटर स्टेंजल एक चुटा से टॉपिक का पोशियन हो करा दूँगा इस नजीज जी कितनी अच्छी है अब पढ़ा हो से बहुत अच्छी है कर लेंगे फिर ठीके बढ़ जाएंगे फिर पढ़ाई में वह नहीं आएगा मतलब मूटिवेशन नहीं आएगा तो कम नहीं करते ना भी पढ़ाई करते छे से इसमें बाइनुमिल मॉडल में डिसे संट्री सो करेंगे मैंने बनाया वाब भी टेंसन ना लगा आप देखिए आपर ऐस जीरो दियावा फाइविनिट इजीरो स्ट्राइक प्रैस दियावाए बहुत पुट एंड कोल के लिए स्ट्राइक प्रैस से फाइविनिट फिटी रिस्कप्री रिट टी आवाँ 5 परसंट पर रहे लुकल बोला अब भी जा सकते हैं 20 परसंट से ये टाउन भी जा सकते हैं 20 परसंट से दो सब पिरेड में यहने तो आप देखिए यहां पर आप मेरे बात सुनिए हैं इस टॉक प्रैस अभी फाइविनिट का है यह दो बा होगा 600 यह मैंने बना रखाया ओल्डेडी आप चाहो तो अभी रफ में बना सकते हो 500 है यह बढ़ेगा तो 600 होगा घटेगा तो 400 होगा फिर एक और पी रेड़ की बात करते हैं पहले मैं European call option बढ़ाने जाओ तो यूरोपें call option और सिर्फ maturity में ही XS होगा in between एक्साइज नहीं होने वाले इना maturity में अमिरिकन वाला maturity से पहले भी आप एक्साइज कर सकते पर यूरोपेन वाला maturity में अब आप मुझे बताईए maturity में दो सब पेरिड है एकदम end में maturity में exercise होगा आप अगर बताईए exercise price अगर आपका 550 है यानि strike price 550 है यह दर मैंने लिक रखा होगा तो आप मुझे बताईए 720 में क्या call exercise होगा यह होगा इसको मैंने cwq लिखा पता है अब जाएगा फिर अब जाएगा दो बर अब जाएगा तो 205 आ रहा है 515 माइनस 720 अगर 480 हुआ तब तो लैप्स होगा यह निए c u d हो गया देखिए c up फिर down c u d 0 है अगर 480 हुआ तो भी आपका लैप्स होगा तो भी लैप्स होगा क्योंकि 515 की उपर ही तो call exercise होगा तो यहाँ पर मैंने c d u क्यों लिक है यहाँ पर मैं इसकी value निकालना चाहिए तो मैं यहाँ पर इसकी value कैसे निकाल सकता हूँ मैं बोलूगा देखिए तो चांद से इस note से तो यह दो निकला है आप खाली यह देखो यहाँ से दो निकला है इन दोनों में probability लगा कि प्रेजेंट वेलू में खीज़ दूँगा तो इस note का value आ जाएगा पॉल का वैलू तो अब देखिए मुझे इसके लिए चाहिए probability probability कैसे निकालते बाइनुगल मॉडल में R-D U-D R कितना दिया हुगा है यह जब कि 6-6 मेने का सब पिरेट है यहाँ पर लिखा हुआ अभी दिक है 6 months each 6-6 मेने का सब पिरेट है तो अगर आपका 5% पर रहन में तो 6 मेने का 2.5% होगा यहनिए R क्या होगा 1.025 होगा तो P equal R-D U-D D और U क्या होगा 20% अब जाएगा तो मतलब 1.20 20% डाउन जाएगा तो मतलब 1-20% नहीं 0.80 तो अब अराम से निकलेगा देखे P equal R-D U-D R तो 1.025 पता ही है डाउन होगा 1-20% क्योंकि 20% डाउन ही हर सिनारियो में तो 0.80 होगा अब 1-20% अब है तो यह करके मैंने P की value निकाला और 1-P का भी value निकाला मैंने probability निकाल लिए तो अब पता ही यहाँ पर यह node B मानता हो में इसको node B मानेंगे इसको node C माल ले हम बोलेंगे 205 में probability लगाई यह जो अपने निकाला 5.5625 का है ना और 0 में प्रड़ेटी लगाएंगे 0.435 का present value में खीज देंगे किस से 1.025 आर से खीज देंगे तो आप देखें यहाँ पर वह एक है C U क्योंकि यहाँ की मैं value निकालना जाता हूं C U 0.5625 into 205 plus 0.435 into 0 divide by R मेरा इसे C U आ चुक है पर एक बात और में पूछना जाता हूं मान लो for example अगर हम यहाँ पर exercise कर पाते और 600 रुपीस अगर price हो जाता तो हम तो सीधा 515 का हमारा 515 का strike price है और जब 600 आपका हो जाता और ह सीधा ही हमें payoff मिल जाता 515 माले difference amount सीधा मिल जाता क्योंकि यह कभी भी exercise हो सकता है तो आप सीधा exchange में जाके बहुत है प्राइस हुआ हुआ है देखो जो difference 85 रुपीस हमें 85 रुपीस दे दो इसको intrinsic value बोलते है पट यह 85 रुपीस आप कब consider करोगे आपको पते जब American call option होगा क्योंकि American call option ही आपको allow कर तक कभी भी exercise करोगे लेकिन अभी तुम European call option पढ़ रहे है तो European call option में पता हम इसको ignore करते हैं intrinsic value को दिहान रखना European call option में ignore करोगे यह निए exercise price और चूँ उस time की value है इसको हम ignore करते हैं क्यों क्योंकि हम European call option पढ़ अमेरिकन call option होता तुम इन दोनों का बड़ा वाला figure है हम देखते है present value में खिचने पर क्या price आ रहे है और intrinsic value क्या है दोनों का maximum वाला लेगे यूरोपेन में maximum नहीं यूरोपेन में सिर्फ discounted value लेगे तो discounted value क्या आ रहा है इन दोनों का present value probability लगा के 112.5 आ रहा है यह हमारा CU का यहां का value होगा अब देखे मैंने यहां पर इसकी value लिख भी रखे तो इस node पे यह मेने का इस node पे call option की value है 112.5 और अगर इस node पे बात करूँ जीरो talked to probability जी रर्फ प्रसेटि जीरो होगा प्रेजिड़िटबी जीरो जीरो होगा तो यहां पर इसकी while जीरो आने वाली और Intrinsick value भी जीरो आएगी लेकिन गोनों जीरो आएगी एंड्य सिख प्रोपी ज्राबूट और इंट्रिंसीक है अगर कुछ भी न पच्छे से अब आप बताईए किस नोड पे पॉल की वेल्व हंड्रेट वेल पॉंट पाइगा और प्रोबिटी तो सीम होगा क्योंकि हर एक पीरेड में 20% अपे 20% डाउन है तो पी आप निकालोंगे वो सीम ही रहेगा जो पहले आता तो अब देखिए जो हमने 0.5625.4375 निकाला था ना 0.5625 में यह लगा तो पॉइंट 4375 में यह लगा दो और प्रेजेंट वेल्व में खीच दो आपका सीजीरों आजाएगा 61.74 तो कॉल की वेल्व क्या ही 61.74 मतलब आपको कुछ नहीं करना है आपको इन दोनों कॉल को प्रेजेंट वेल्व में खीचना प्रेजेंट लगा कि यहां पर वेल्व आ जाएगी इन दोनों से यहां पर वेल्व आ जाएगी अब यह दो वेल्व पर प्रेजेंट वेल्व option होता है तो ऐसे situation में आप क्या करते हैं इन दोनों का higher max ले इन दोनों का max भी आपका 100 12.5 भी आता और इधर तो 008 यह तो 008 मैक्स आपका जीरो ही होगा ठीक है इन दोनों call option में intrinsic value को ignore करेंगे American call option में discounted value intrinsic value का बड़ा वाला figure लेंगे यहीं दोनों का maximum वाला लेंगे अगर आप यह समझ गये तो क्या मैं put option में आ सकता हूं European put option American put option में आ सकता हूं मुझे आप यह बता दीजे क्या आप यह कर लोगे अराम से हाया न आपके लिए मैं rough में एक बार फिर से करना चाहूंगा 500 आपका S0 है E0 515 है यह 5 इन आपका 68 हो सकते है 20% बढ़ेगा फॉन्डेट हो सकते है तिक सेवनेट 720 हो जाए यह 480 हो जाएगा और यूरोपें में तुम्हें इंट्रसी इग्नोर करना है अब 112.5 में प्रोइबिटी लगाओगे जीरो में प्रोइबिटी लगाओगे प्रेजेंट वेलो में खीचोगे यहां का वेलू आ जाएगा यही तो करना है फटावट से हो जाएगा मैंने लिखके भी एक बार रिवाइस करा दिए तो अब हम बढ़ते हैं पुट ऑप्सन की तरफ आपके P की वेलो तो वही हा रही है पुट ओप्स हो गा की सुट अब आपकी में फ्रोइटी लगाओ प्रेजेंट वेलू में खीचोगे पूट की वेलू यह रिख फिर इधर भी 35 में probability लगाओगे 195 में probability लगाओगे present value में खीचोगी ये value आगे अब इस पे probability लगाना इस पे probability लगाना present value में खीचना आपका put का value आगया बस बात कर दो ये तो European call of European put option लेकिन अगर वोई American put option होगा तो आपको intrinsic value को भी ध्यान में रखना है तो यहां पर आप देखिए intrinsic value इधर तो 0 आ रहा है पर इधर intrinsic value आपका 515 से 400 के बीच में intrinsic value 115 आख और जबकि आपका discounted value 102.4 है तो दोनों का max 150 है देखिए पिछली बार हमने 102.44 ही लिया था तो कि पिछली बार European put option था जहां पर हम intrinsic value ignore करना था लेकिन American put option में दूनों का higher लेते और यहां पर intrinsic value आपका 115 आ रहा है तो इसका दूनों का max जो है वो क्या 115 है और वही 115 हम यहां पर लेंगे और इन दूनों को present value में खीचेंगे तो put की value अब देखे अलगा तो यहां पर क्या यह अब आपको समझ में एक्दम अच्छे से concept तो मैंने आपको समझा दिया अब मैं कोशिन बस आपके सब discuss करूँगा बस बात खता कोशिन 28 आपके सब discuss करूँगा अभी में और फिर एक और कोशिन है कि इस कोशिन 28 discuss करने के बाद सीधा मैं आपको riskless hedge portfolio Mr. देयाल वाला कोशिन आपको मैं करूँगा कोशिन 26 28 26 कराने के बाद फिर हम आ जाएंगे real options और black souls वह हम साथ break के बाद भी कर सकते तो अब आप बते ही कोशिन 28 में आ जाएगे यह इस पूट option में गीरेगा तो एक्साइज होगा पॉल अप्सन में बढ़ेगा तो एक्साइज होगा बता अमजा आ रहे की नहीं आ रहे बोलो है कि इतना तेज़े से खुद पढ़ पाते क्या अगर फुद से रिवाइस करते तो इतना तेज़े से होता ग्या इतना clarity के स इन घंटे में इतना कर पाते हैं या खुदा बहुत मस्त सिखाया अपने सर्थ वह बहुत बढ़ी आदिविया जी थेंक्यू सो मच अमेरिकन ऑप्सन में इंट्रेंसिंग नहीं समझाव और जो डिसकांटेट वेलू दोनों का हायर लेना है इंट्रेंसिंग वेलू मतलब होई देखें पचास और साथ कॉल आप्सन में 10 रूपीस इंट्रेंसिंग वेलू आईगी न और अगर पुट होगा तो 50 और 40 10 सब्सक्राइब नहीं चुआ होगा आपने तब ऐसा हो रहा होगा रवी सुट बोलते सर अब थोड़ा उपर जा रहा दिमाग की उपर से क्योंकि आपका दिमाग ठक गया लगते हैं और आप ध्यान नहीं और या फिर आपका पहले से डबबा गोल है अब रिवीजन में इस अब खुद से नहीं कर पाते लिकिन ऐसा क्यों था क्योंकि प्रैक्टिस की जरत है प्रिया जी प्रैक्टिस नहीं करोगे खुद से नहीं होगे मेरा काम है समझाना मैं आपको ड्राइविंग सिखा रहा हूं आप खुद से चलाओगी नहीं प्रैक्टिस नहीं करोगे तो क अलग अलग निकालना पड़ेगा कि अलग अलग होगी है कि इस इस बात बोलने से पहले इतने स्वार्थी कैसे हो सकते हैं कि हम यहां पर इक्जाम को टाइम नि बचा है हम सकंदर कर रहे हैं और यहां पर इसा बोलना भी नीजें मतनची अपको थार मानीचे आपको एस बोलने से पहला अभी होल्ड की बात भात ही नहीं इन खतम करना है पूरा चलो मेहनत में कर रहा हूँ और आप ऐसी बात कर देऊ आप लोगों को तो बस सुनना है में तो सोचे चिला चिला के बता रहा हूं में ऐसे बच्चे पसंद दिये मुझे यह पढ़ाऊंगा ही में आप कितना ही बोलो कितना ही चिला लो मैं पढ़ाऊंगा लगने से और कोफी पी जाओंगा लें पढ़ाओंगा आपको छोड़ूंगा नहीं आज ये question number 28 जब तक है जान तब तक पढ़ाओंगा भी consider it 2 year call option 2 साल का call option है 2 साल का call option है मतलब 1 year 1 year आपका होगा अगर 2 period अगर है तो पिछला example जो क्या वो 6-6 मेने का था यहां पर U 1.20 होगा D 0.80 होगा और R आपका 1.06 होगा 1.03 मतले नहीं क्योंकि एक इक साल का period है यह 6% पर रहने में 1.06 ही हुआ binomial model के इसाब से आप बताईए probability निकालिए और 2 step binomial tree भी बताईए POP के साथ इच नोड का अराम से होगा देखिए यहां पर आपका probability तो अराम से निकलेगा R 1.06 D 0.80 इससे आपका अराम से probability आगया 0.65, 0.35 आपका आ चुका है अब देखिए stock price 50 है exercise price भी 50 है यह आपका एक साल में 20% बढ़ेगा यह 20% गीरेगा 60 जो है 20% बढ़ेगा 20% गीरेगा तो 22 और 0 किसको मैं probability लगा के present value में खिजूँआ 22 into 0.65, 0 into 0.35 divide by 1.06 जो R तो उससे मेरा value R है कितना 13.49 और मैं इसको American call option मान दो question में American लिखा हुआ है क्या नहीं लिखा हुआ है इसको American assume करेंगे तो अब देखिए intrinsic value भी तो आएगे 50 और 60 के पिछका फरक 10 intrinsic value है और discounted value 13.49 है दोनों का max किया 13.49 ही हम लेंगे cu की value इधर तो 0 ही आएगा intrinsic value भी 0 हैगा 00 max 0 ही होगा अब 13.49 को present value में 13.49 में probability लगाई है 0 में probability लगाई है present value में खीचे C0 की value आगे 8.27 तो 3 node का value निकालना आपको यह node B पकड़ ली जए 13.49 है यह node C यह 0 और यह node A हो गया node A हो गया आपका 8.27 तो यहाँ पर आप इस तरह के इस exam में present कर सकते हो यह तो मैंने यहाँ पर ही करवा दिया exam में आप क्या करना अलग-अलग दिखा देना यह वाला जगा node B दिखा देना देकि जो उपर लिखा वह वह वही 13.49 ने जो उपर मैंने लिखा वह यहाँ पर वापस से लिख दिए यहाँ पर लिखा वह वह वही वापस से लिख तो अराम सी question में कुछ दम था कुछ भी दम नहीं था simple सा question था बस question number 38 में problem है जैसे कि आप सभी को बता है स्टॉक प्राइस आज का 30 है यह टेकिट 10% से बढ़ रहा है यह 10% से गिर रहा है इधर भी 10% से बढ़ रहा है यह 10% से गिर रहा है मलब यू होगा 1.10 और दी होगा 0.90 और आपका आर है 5% लेकिन आप ध्यान से सुने यहाँ पर क्या तो कि question ने थोड़े ना बोला कि annually compounding है लेकिन idea solution कर तेसे मैंฏयूम किया है कि 5% annually compounding है और इन्होंने क्या क्या पता है 5% into six but twelve करके sub nat000 निकाला दे इन्होंने क्या क्या कि इन्होंने इसमें क्या पता है1.05 डे पावर 6 cuts व εκ कर birth deci कर है आपको रट्टा मांड़ा रट्टा मारी उपाई नहीं मेरे पास तो 1.0247 आपको लेना है आर की वल्लू जो कि आई से किसाफ से मैं कुछ नहीं कर सकता है पाक्या प्रॉब्लिटी अराम से आ जाएगा क्योंकि कि 0.9 और 1.10 तो मैंने बताई दिया था इससे देखिए प्रॉब्लिटी आपका आ चुका है अब यह डिसेंट्री तो कोशिन ने कुछ बनाया और यह जबकि आपका कॉल ऑप्सन ही कोशिन तो देखिए जो कॉल एक्साइज हो रहा है इसको प्रॉब्लिटी लगाएंगे प् रही रिपीटेड एक्स्ट्रा और कुछ भी नहीं आपर बताने के लिए तो मुझे नहीं लगते हैं आपर टाइंग खराब करना चाहिए सब कुछ सेम ही है बस आपको यह आर की वल्लू में थोड़ा सा ध्यान देना है और कुछ नहीं है अब यहां पर एक और रिस्क्लेस अब यह आइज इन पॉल पैचेंजिन स्टोग की तो है तो चेंजिन स्टोग 6 है एजिन कॉल आपका कितना है इस पार में बताओंगा पहले रिस्क्लेस हैच पोटफोलियो आपको मैं समझा देता हूं उसके बाद में आपको उसका भी पार्ट को करवा दो इंसना लो आइसी बात है तो साथ की साथ ही बता देता हूं तो बहुत अच्छी बात है इन दिनों अब चेक नहीं किया अगर किया तो बहुत अच्छी बात है कोशिन बादा दीजिए तो फटाफट इसलिए मैं आपको बोलता हूं कियाने इसलिह मैं पर क्लास में भूझत हूं जादर करक्टि करूं मानते हूं ना वैसा कोशिन पर कोई बता सकते हैं काई कोशिन ही नहीं यह वाला 22 तो Mr. देयाल वाला है किसने बोला था चेंज कर दिया था अरुम जी बता ही कौन सा कोशिन है फिर यह तो मुझे स्टेडी मेटरल में दिखी नहीं रहे है कोशिन 22 तो Mr. देयाल है 9.22 अच्छा यह रहा काँ चेंज किया देखो ऐसे इसे बोलो चेंज कर दिया कुछ भी बोलते हो कहाँ चेंज किया है फिर से आईसे का वेबसेट से डाउनलोड करूँ किया रिसेंटली किया था मैंने चेंज तो नहीं किया आप लोगों ने बोल दिया तो मैं करकी आगे बढ़ूँगा फिर कि एक लिए तो मैं पर फिर से एक तो आजकल आईसे का साइट आपको नहीं लगता बहुत स्लू हो गया है पुलता ही नहीं चल्दी से वो ज़्यादा स्लू हो गया इसे का साइट अचकल है ना कि वो खुली नहीं रहें किया है यह सेज की अरुण जी गलत की आपने हमारा समय खराप के अरुण्जे माफ नहीं करें आपके और पता नहीं कि सा गलत का मैं क्यूं करते हूं यहенद हम बेकार इंसाने यह मतलब का समय खराप करते हैं कि यह मतलब कि आपने बहुत गुस्सा दिला है मुझे मन तो गर आपको बैन कर दुम्हां से ऐसे गलत हरकते करते हैं वह सरम आनीची आपको क्या क्या करते हैं यह से बच्चे मनद यह बच्चे आप पर यसी हरकते करते हो बताओ को अच्छी बात है कि इसका थोड़ा सा अगर कोई भी मालेचे एफ नो वगेरा में करते है ट्रेडिंग वगेरा उनको डेल्टा यह सब के वारे में नौलेज होगा बट खेर अभी हम एक्जाम औरिंट पढ़ाई करेंगे तो आप देखिए आपर करेंट प्राइस मालेचे स्टॉक का 600 है स्टॉक प्राइस ही भी बाइनुमिल मॉडल से रिलिटेट ही जो आपका हम पर रिस्क लेस हैज पोड़ो अब स्टॉक प्रेस 30 परसन अब जाते सकता मालेचे मैं एक्जामपल बनाया यह हलेकि कोशिन भी प्राकार क्या तो उसमें भी हल्प मिल जाएगे स्टॉक प्रेस स्टॉक की प्रेस 30 परसन बढ़ सकती है 20 परसन गिर सकती है नेक्स तीन मेहने में स्ट्राइक प्रेस है 630 तो देखिए मैंने वह लिखा ऐस 0600 और स्ट्राइक प्रेस 630 जो इनफोमिशन दिया हुए एक्ज दोई सिच्वीशन होता है या फिर यह 20 परसन गिरे हो तो अब देखिए इन दोनों में ग्याप कितना है इन दोनों में ग्याप कितने है 300 का ग्याप है अब अगर मैं बात करूं कि माल लीजिए कॉल अप्शन का बोजिए अगर 630 का स्ट्राइक प्राइस है तो कॉल एक्स कब से इस्घ्रतिक का स्ट्राइक प्लेस है 480 हो जाएंगा तो कॉल का प्यवक dollars 0 तो यहां पर मैप देखिए स्टॉख में जो गैप स्टॉक के मूड–्य स्टॉक के मूंट है आपको दिक रहा होगा frost 300 फों अ का गैप स्टॉक के मूवभमेंट 천 P आगे जब धीरे धीरे प्रैक्टिकल लाइफ में आओगे तो आपको पता चलेगा कि जैसे हम कोई कॉल ऑप्षन खरीदे माली जै मैंने निफ्टी का फॉल ऑप्षन खरीदें 15 तो अगर 15,000 से वह 15,200 होगा ना और माली जै मैंचुरेटी के अभी तक हुआ नहीं है तो 200 से अगर निफ्टी बढ़ेगा तो इसका मतलब भी नहीं कि आपको पॉल ऑप्षन का वैल्यू भी 200 से बढ़ेगा वह पर एक डेल्टा का इस्तमाल क्या जाते है उसके पेचे बहु चाहिए कि जितना स्टॉक में मुवमेंट है उतना कॉल में मुवमेंट ही नहीं उसका आधा मुवमेंट और इसलिए इसका डेल्टा पॉइंट फाइव माना जाता है डेल्टा पॉइंट फाइव मतलब स्टॉक के प्राइस में जितना मुवमेंट होगा उसकी है न तो कम है न call का spread और इसलिए आपका hedge ratio कैसे निकलता है पर एक कम simple दिमाग में जाएगा hedge ratio क्या है change in call divide by change in stock और अगर put का बात करेंगे तो hedge ratio क्या होगा change in put divide by change in stock तो अब देखे change in call कितना 150 है change in stock कितना 300 है तो hedge ratio क्या होगा change in call by change in stock यहनि cu minus cd divide by su minus sdp यहनि क्या आएगा 150 by 300 यहनि 0.5 आएगा अब अब मेरी बात सुनी यहाँ पर अगर मैं एक stock खरीता हूं अगर मैं एक stock खरीता हूं और दूसरी तरह मैं call को right करता हूं तो दोनों में parity कब आई है ना मेरे perfect hedging कब होगा जब मैं call दो लूँ एक stock के बदली मुझे दो लेना नहीं पड़ेगा क्योंकि एक stock में moment 300 कर अगर एक stock में मैंना buy position है और मुझे hedge करना है तो मुझे क्या करना चाहिए तो put option लेना चाहिए put buy करना चाहिए call right करना चाहिए आप तो पहले यह समाल लिजे मतलब अगर आपका buy position है stock में अगर आपको hedging करना है तो आप यह समझे hedging करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा मुझे sell करना पड़ेगा buy position sell कैसे होगा या तो put buy कर लीजे आपका sell होगा या फिर call option writer बन जाए call writer जहाँ पर आपका obligation to sell होता है तो आप सी माइनस कीजिए आप आप सिंपल सी बात है अगर आपने सहर buy किया सहर में आपका 300 का fluctuation देखने को मिल रहे है तो सहर में आपका 300 का fluctuation होगा अगर मैं put or call option लेता हो तो वहाँ पर तो 150 का fluctuation है तो मुझे खुद बताईए मुझे put or call तो 2 लेना पड़ेगा तब जागे मेरा parity होगा तब जागे मेरा perfect hedging होगा और इसलिए hedge ratio आपको यही बताता है hedge ratio यह बोल रहा है कि call में जो change है वो आधा है तो एक stock की comparison में आपको 2 call लेना पड़ेगा यह एक stock की comparison में आपको 2 put buy करना पड़ेगा यह जैसे मैंने कहाँ one stock अगर आप buy करते तो आपको 2 call right करना पड़ेगा और इसकी जगा ऐसे भी लेख सेगा तो वन stock को आधा stock बोल दीचे आधा stock अगर आधा करोगे तो एक call right करना पड़े यह एक call equivalent to आधा stock माना पड़ेगा तो वही ची मैंने लिखा यहां पर देखिए यह one stock equivalent to two call होगा इधर one stock equivalent to two put होगा क्यों क्योंकि आपका hedge ratio 0.5 है hedge ratio 0.5 का मतलब यह है कि एक call के बदली आधा stock की call आधा है ना तो आपको call double करना पड़ेगा तो एक call लिया तो आधा stock होगा एक stock तो double call होगा तो क्या यह समझ में आया 0.5 है ना तो यहां पर 0.5 के लिए यह चाहो तो यह चीज़ आप ध्यान में भी रख सकतो याद रख सकतो 0.5 का मतलब यह है कि आपका एक stock के बदली दो call या फिर आधा stock एक call के बदली तो यह खरीता हूं तो मुझे call right करना पड़ेगा दो और या फिर अगर मैं एक stock खरीता हूं तो मुझे put buy करना पड़ेगा दो क्योंकि buy को काटेगा कौन sell और sell कब होगा या तो आप call right कीजे या फिर आप put hold कीजे तो यह चीज़ आपको clear हो चुका है हाला कि class में मैंने दोनों example स करवाय था बट अभी मैं सिर्फ और सिर्फ जो book में आपका है सिर्फ और सिर्फ call right का ही उन्होंने बोला हुए वही मैं आपको पड़ाओंगा यह वाला मैं नहीं पड़ाओंगा यह वाला मैं आपकी इस note से हटा भी दिये यह वाला नहीं पड़ाओंगा इक्जाम के comment आधा है तो आधा सेर और एक call right के जाब तो वही हम करेंगे और देखेंगे कि क्या होना है सिनालियो तो अब देखें आप यहाँ पर मेरे बात ध्यान से सुनू, तीन मेने के बाद, या तो आपका सहर का प्राइस दो ही सिचुईशन हो सकता है, तीन मेने के बाद या तो सहर का प्राइस 780 होगा, या फिर आपका सहर का प्राइस 480 होगा, या मैं बता है, फिलाल सहर का प्राइस कितना है, 600 है, और फिलाल अभी हम क्या कर रहे हैं Riskless hedge portfolio बिनाने के लिए हम क्या कर रहे हैं हम आधा share खरीद रहे और एक फॉल्राइट कर रहे है आधा share खरीदने का कितना पैसा लगेगा कोई मुझे बता सकते हैं कि इंक्रीज हो जाए कोषिन इंपोर्टन इसले थोड़ा टाइम ले रहा हूं अब आप मुझे पते ही आधा सेहर खरीदने का कितना पैसा लगेगा एक सेहर का आज खरीदने का दामिस छिक्स एंड़ आधा सेहर खरीदंगा 300 रुपीस लगेगा मेरा और मुझे यही निकालना है कि 1 call right करने का मैं minimum कितना रुप्या 0 1 call right करने का premium भी मुझे निकाल आилось कि मैं minimum कितना रुप्या लू कि मैरा नुफसान नौagit उसके लिए हम क्या करेंगे पता है हम ये बोलेंगे कि 3 मेने के बाद 2 situation हो सकता है अगर 3 मेने के बाद 780 हुआ तो क्या होगा अगर 3 मेने के आद 480 हुआ तो क्या हुआ दोई तो प्राइस हो सकते हैं या तो 780 या फिर 480 हो सकते हैं अगर 780 हुआ 3 मेने के बाद तो हम क्या करेंगे जो हमारे पास आधा सहर उसको हम बेच देंगे तू रखना है तो आधा से हम कितने में बेश सकते हैं इन्हें 390 मैं बेश देंगे 390 रुपीज मिलेगा बेचने का और अगर 70 80 हुआ अगर 780 हुआ तो आप बते ही call exercise होगा की नी होगा और हमने तो call right कि है एक call right कि है हमें क्या 150 रुपीज पी आफ नहीं देना पड़ेगा क्योंकि हमने कॉल राइट किया है तो बास वाला जिसने कॉल होल्ड किया है वह 150 रुपीज मांगीगा हमें 150 देना पड़ेगा मतलब आपका अगर 780 प्राइस हुआ तो हमें आधा सहर बेचने पर 390 मिलेगा और हमारा कॉल एक्साइज हो जाएगा जिस पर प्योंकि जाएगा मतलब नेट इनफलो हमारे पास 240 रुपीज आएगा तीन मेने के बाद और वही अगर माल लीजे सहर का प्राइस 480 हो गया 780 नहीं हुआ 480 हो गया मतलब एक और सिच्विशन है ना 780 नहीं हुआ 480 हो गया अगर 480 हुआ तो आधा सहर में बेच देंगे 480 इंटू आधा 240 में बेच देंगे और कॉल तो लाप्स हो जाएगा तो कॉल में तो कुछ पैसा दी नहीं पड़ेगा मैं 480 में तो कॉल लाप्स होगा आपका केमपल देखिए तो यहां पर आप देखिए कॉल लाप्स हो जाएगा देख लो तिकра戟िका स्च्टराइक प्रह से कॉल लाप्स हो गया आप डेंगा यह तो हमें confirm हो गया कि दोनों situation में 240 मिलेगा तीन महने के बाद क्या confirm है दोनों situation में 240 मिलेगा और क्या 240 सर्टेन है क्योंकि binomial model तो दूज सिच्विशन मान दे या तो यह situation होगा या फिर यह situation होगा और दोनों situation है क्या देख ने क्या देखा 240 रूपीज आएगा मतलब क्या 24 रूपीस 13 इस 13 सख कब आएगा लेकिन आज निया है का पल सकते है तो i sy biography उसका प्रेजा लगा सकते है त्शोट का क्रेजीन का प्रेजेंट लुख कितना मुझे मेने का कितना है 2.5% मैंने एक्जामपल में रखा है 10% पह रहे नहीं तो 3 मेने का 2.5% तो आप मुझे बताइए मैं आज maximum कितना पैसा लगा सकता हूं अगर मुझे confirm है कि 3 मेने का मुझे 240 मिलेगा क्योंकि ज़्यादा मैं पैसा नहीं लगा सकता हूं मैंने ओरेड़ी 300 रुपीस लगा दिया सेर खरीदने में तो पते ही मुझे minimum call का क्या premium लेना चाहिए कि मेरे 234 लगे 234.140 मेरा पैसा लगे मैंने तो 300 पैसे फसा दिये तो मुझे कितना call का premium लेना चाहिए कितना call का minimum मुझे premium लेना चाहिए यह मुझे बस बता दीजे that's all बस बात करता हूं कितना मुझे मुझे लेना चाहिए मैं बूलूँगा 300 लगा दिये 234.15 भी लगाना था यानि मैं एक काम करता हूं 65.85 ले लेता हूं कि कॉल का premium call right करने का premium मिलता है तो call right करने का मैं प्रीमियम 65.85 ले लूँगा अगर minimum मैं 65.85 ले लूँगा तो मेरा धाटा नहीं मुझे minimum 65.85 प्रीमियम मिलना चाहिए तब मेरा कोई रुकसान नहीं है सर्टेनिटी के साथ में जो रिस्क फ्री रेट एडिस वो तो कमा लूँगा तो यह आपका अंसर है तो यहां पर आपको यह पूछा जाएगा कि call की premium बताए यह value of call of sun बताए हम बता देंगा 65.85 यह वाला चीज ही मुझे आपको सिखाना था तो अब अगर यह वाला चीज आपने सिख लिए अब हम कोशें नमर 20 से करेंगे आपको पांदी में होगा चुट्कियों में होगा कोशें आराम से हो जाएगा बताए क्या आप तैयार हो इस को करने के लिए तो अब आप देखिए इस कोशें में मैं फटा-फट करूँगा फ्रीटा में सीमी रखा तो एक सन्रेट आपका स्टॉक का प्राइस है यह 30 परसन से बाढ़ सकता है 780 होगा या फिर 20 परसन से गिरेगा 480 होगा अगर 780 होगा तो कॉल एक्साइज होगा 150 और CDA 0 इधर आपका 300 का गयाप है इधर यहां पर हम भी बोलेंगे कि पाई करो 0.5 सेर और राइट करो वन कॉल मैंने यहां पर किया है ना यहां पर मैंने क्या क्या मैंने बोला इनिशली मेरा आउट फ्लो लगेगा 300 रुपीज एक सेर खरीदने का मैंने यहां पर प्रेजेंटेशन थोड़ा से डिफ्रेंट कर द नेट इंफलो 2.40 वही पहले जो समझाया था और 4.80 में भी 2.40 है तो सर्टेनिटी की 2.40 तीन मेने की बाद मिलीगा मतलब प्रेजेंट ली मैं इसका इतना पैसा लगा सकता हूं मैं प्रेजेंट वलू मैं इतना पैसा मैं प्रेजेंट लगा सकता हूं मैंने 300 ओलरेडी हम बोलेंगे आदा सहर खर लिए एक पॉल राइट कर लिए बात ख़ता है दूसरा वाट सुट भी दा वैल्लीव ऑप्सन टूडे 65.85 होना चाहिए फिर पूचा वाट इस दे एकसे निकालेंगे हम देखिए कोशिन यहां पर क्या बोलना चाहता है परता एक और चीज यह होना चाह रहा है कि 60% और 40% चांसे 780 और 480 होने का है तो देखिए हम जो निकालते हैं यहां पर अभी जो 780 अभी फिलाले 600 प्राइस 780 और 480 होने का 60% और 40% चांसे तो हम इस प्रकार से कॉल की वेलू भी तो निकाल सकते हैं सी जिरो एकवल क्या होगा 780 इंटू 60% प्लस 480 इंटू 40% प्लस 480 इंटू 40 पर्सेंट और इसको प्रेजेंट वेलू में खीचते 1.025 से कितना आएगा अपका कि इसन पूंट इट आ रहे क्या है कि पॉल की वेलू इतनी हो नहीं इची है तो यहां पर यह होनी चीए कॉल की वेलू बट हम इतना मिनिमम मिलने से भी हमारा काम हो जाएगा हमारे तो 65.85 मिलने से भी काम हो जाएगा हम एक्स्ट्रा कितना कमारे है हम बोलेंगे हमें 87.80 कोई भी दे देगा क्योंकि 60 40% चांस के सबसे कोई अब यह में 87.80 देवेगा बट हम 65.85 में भी हम खुश हैं तो एक्स्ट्रा कितना कमार यह आपका रिटन हो लेकिन आईसी ने क्या क्या इसको नहीं लिया इन्होंने 90 लिया यह वह भी भी सकता कि तीन मेने का रिटन बता रहे फ्यूचर का रिटन बता रहे उस आपसे चु इस पर आईसे उन्होंने बोला इस टी वन निकाला उन्होंने टी जी रो नी टी वन मतलब टूपट फइंट मंस के बाद का तो इन्होंने 90 लिया इसको आर से डिवाइट नहीं क्या प्रेज़िए फिर इन्होंने क्या क्या रिटन कैसे निकाला 65.85 हमें मिलने से हो जाएग लेकिन हमें 90 मिलेगा इक्स्ट्रा जो रिटन मिलेगा वो पर 스UN परखेंटी चीलोंने निकाला इन्हें 36.67 परषेट आपको निकालना है यह आपका अंजर होगा बाद मतलब लेकिन हम इसको प्रेजेंट विलू में नहीं खीच रहें में सा 90 मान रहें तो उस आप से जो एक्स्ट्रा आप कमारें 65.85 मिलियों सो जाए कि 90 मिल रहें तो एक्स्ट्रा जो कमारें वही आपका एक्सपेक्टर रिटेन है बस ही करना तो क्या यह कोशें अब आप आराम से कर प्रेमियम मिल जाना चाहिए और 90 इसका प्रेमियम होना चाहिए अगर आर का इस्तमाल नहीं करते है तो 36.67 परसेंट आपका एक्स्ट्रा रिटेन है डैडिस एक्सपेक्टर रिटेन बस बात करना तो क्या कोशेंबर 26 हम डेन करते भी बताऊं कि एस पर आई से 36.67 लो एक दम अच्छे से अगर यह एकदाम अच्छे से समझ में आया मैंने फीड अपको एकदा मच्छे से सब्कूंपाइल करें डीया है अब हम प्रियल ऑप्संट फीर हम पढ़िंगे बा courtroom हम गरिदेंग हैसे इस एक सीय पर इसलिए हम ही डेरिय आपको कराऊंगा लेकिन आप बोलोगे तो ब्रेक के बाद करा दो ब्रेक के बाद हम रियल उप्शन करेंगे ब्लैक सोल्स करेंगे और फिर टॉपिक डिसकस करेंगे और दूगंटा लगेगा दूगंटा तो लग जाएगा पुल यह फटावट अभी ब्रेक चाहिए नीच यह अभी और पड़ोगे रियल उप्शन खतम करके ब्रेक लोग है क्या जफिर अभी लोग है रियल उप्शन में ज्यादा टैंक नहीं लेगे अमेरिकन मन अगर कुछ नहीं बोले तो अमेरिकन कॉल उप्शन मान लोग है प्रेक चाहिए इन आपने मैंने का था आप 800 लाइक भी नहीं पहुचा आपने तक तो नहीं मिलेगा पड़ना पड़ेगा हूं यह लोग सन कर लो फिर प्रेक ले लो खुलो कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर कि तुक्दीव जी क्या पक्वास बात करों से मल्टिप्ले नहीं कि आप अच्छे देखो गलत गलत बात बोल रहे हो आप कि अधिक ब्रेक ले ले लूँ कि कोशें 28 में कि क्यों कि मैंने क्लास में अमेरिकन नहीं बोला क्या मैंने कि देख लेता हूं रुको कि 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 आई से बीन अा 28 में कि अमेरिकन नियस समझने अब पुछ को अब अगर पुछ नहीं पूरे तो कि एक मीनोंने अमेरिकन तरीके सिक्ठेग में ये येंट से आप अमेरिकन के इसाफ सी करना है अब हम अफ्य को ने अफ्याइज करो है वे तर्शा डिना ताकर ने तक ने लिए फाल में भी और आपती सब्सक्राइब बहुत अच्छी बात है हमने कर लिया और कर लिया कर लिया कर लिया कर लिया अब अच्छा एक और बाते में बता की ब्रीक देता हूं कि अब कुछ बच्चे चलेगी होंगे ना तो फिर पिर सुननों बाद को शें 38 में आप देख लो इब कोश्चे में आपको पूछाता नहें आपर रिस्क्लेस हैच फोटफोलियो मैंने बता था चींजिन कॉल बाद चींजिन स्टोक यहां पर आपर आपने के PERIOD 1 में आप आपका दिखिए अगर 28 का स्ट्राइक प्राइज है तो यहां पर फाइब का कॉल एक्साइज होगा है और और तो मैं ऐसे बता देता हूं 30 रुपी स्टॉक का प्राइज है 33 27 क्योंकि आगे भी 10% अपन डाउन ही है इस्ट्राइक प्रैस 28 है तो यहां पर अब दिखे चेंजिन स्टॉक मुझे 6 का दिख रहे है जो चेंजिन स्टॉक है न वो 6 का है 33 और 27 का गयाप है अगर 33 हुआ तो 28 का स्ट्राइक प्रैस में 5 कॉल का एकसाइज होगा और इधर 0 होगा तो चेंजिन कॉल है 5 चेंजिन स्टॉक है 6 तो हैज रिशियो क्या होगा 5 पै 6 यह नि 0.83 होगा क्या इस पॉइंट इट्री होगा पॉइंट इट्री होगा आपका तो हैज रिशियो आपका आ जागे इससे प्रकार से ठीक है और इधर भी अगर मैं करूं तो ऐसे भी इधर भी वह आना चाहिए कि फिर वो 28 से नहीं आएगा फिर ठीक है अब इसी पिरिएट से करना आपके अपने सुगदीब जी नंबर नहीं मिलेगा बहुत सारे काम है अभी इस पॉसिबल नहीं अभी फिर मैं नहीं उठा पाऊंगा तो पूरा मान जाओंगे तो ब्रेक लेते हैं कि दा चार बजे मिलते हैं कुछ जादा बैतर रहेगा है न कि दा चार बजे मिलते 55 मिनिट का ब्रेक दिया है मैंने कि दा फॉर पीम को मिलेगे कि आप भी रिलाक्स हो जाओ इंदम अच्छे से झाल ज वे वे लिए झाल ओई भीम्स, ट्यूट प्सक्वाट कर दो ऑगगे पैन और क्या-क्या डिस्कस करेंगे लैक्सूल्स यह लॉप्शन्स वाकि जो थ्यूरी पाटे ना अब डिस्कस करेंगे अब को मोटिटी डेरिवेटी वेदर डेरिवेटी असा सब डिस्कस करेंगे इक्सूर्टिक को मोटिटी डेरिवेटी वेदर डेरिवेटी वेदर डिफोल्ट स्वाब सारा चीज़ में डिस्कस करेंगे अब तक पैंट को चार्ज में लगा देता हूं किन आजाएगा लुक्टो कि जाओ भी ब्रेक ले लो कि यह सब आजाएगा इनन याची सब दिखेंगा कि यह दिव्यांग जी देखते बाठे टोपिक्स एसे तो है सारे टोपिक्स के रिवीज्ट मेरी वडियो पर ठीक है यह तो पहले खतम करते हैं आज कि कि वह सबू़ कि अभ है ढ आऑ़ न kn дог sorry कि अच्चर से करते हैं ग्हां यह से देंहसित रहता है यह संबु़ust। कि यह सब्ते हैं हSON झाल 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 तो झाल झाल इस्टार्ट करते हैं पूरा अब एक बात पूछू सकता हूं कि अब मंजूरी दो गे तो मैं पूछूंगा अधरवेस नहीं पूछू आप से पूछता हूं यह पर यह से तो पूछा ने बड़ाई करेंगे दूकर मैं हमें पढ़ाई करना हमारी एक्जाम आगे और उसे सबसें पढ़ाई करेंगे बस एक रेंडम एक बात पूछना चाहता हूं पूछ सकता हूं कि अब आप लुक बोलोगे तो पूछूंगा अधरवेस नहीं पूछूं यह से लो में एक बूली एदिया यह से लो में एक बूली एदिया आप लोगों से पूछता हूं कि एक जन्न है ना एक इंसान यह बोल रहा था हूं कि ना बच्चे जो है ना वह दस फंद्रा बीस बच्ची हैं जो मलब पोस्पॉन्मेंट के खिलाब बोल रहते हैं पागी सारे बच्चे कोई नहीं भोल रहें पूछी मुझे बहुत धक्का लगे बात को मतलब जैसा प्रोपागंडा है सारे बच्चे जो प्रोपागंडा कर रहे हैं यह वह मतलम सहीं लगा मुझे पूछा की मतलब आप लोग उसे वह पूछता हूं मतलब यह मैं देखिए चलू ठीए कि आप बहुत सारे बच्चे हैसे होंगे बोलेंगे सार में में एक्जाम हो जो मैं उसकी बात नहीं कहा रहा है जो हार्सनेस है जो मतलब इस होता है ना किना कुछी जो को समझ के जो कि अधक्या कि वह वाकई में तो अधकी के सथ हो रहा है तो देक्टिय्टेटर से की बात होती है यह ना कि इसे डिक्टियर से नहीं बोल सकते हैं कि अब मंगे मिस्ज़ को मैं आपको देखना चाहोगे तर एक दुखा सकता हूं ऐसे तो से ज्यादा बच्चे बोल रहे हैं तरही नहीं है कि दुखती नश्प में हाथ रख दिया से नहीं हाथ में रखा भी तुम बढ़ा ही करेंगे लेकिन स्क assistance करें हम दोनों कर नहीं है कि समझ सकते हैं सब्सक्राइब कर लिखा दिखाना निहीं है और दिखाना कि शिक्टों कर दollen वह कि अच्छा नहीं दिखेगा इसका वो अलग होता है कि मेरे आइपेड में नहीं हो कि आसीजी पॉरे सरीन रियालिटी आल्मोस्स नैंटी परसंट स्टुएंट वन पॉस्पॉर्मिंट इटी परसिंट कंड कम आउट अपनी ड्यू टू पियर ओप इस लिए सब को लग रहे है किसी को दिक्कत नहीं हो इसा पहले हुआ है जिसके चलते बच्चों के में अब पढ़ाई करना अब कुछ मतलब नहीं है कि छोड़ों अभी हम पढ़ाई करते हैं कि इस मामले में आई से गलत था और यार हमें हम देखिए पढ़ने वाले बच्चे हम पढ़ाने वाले लोग हैं हमें प्रोपागेंडा वगेरा फिलाने का समय नहीं हमारे पास तो बोला जा रहा नहीं कि कुछ बच्चे और टीचर्स मिलके प्रोपाइगंडा कर रहे हमारे बास बहुत काम है हम दीन बर कुछ सब्द जो इस्तमाल किया ना वो सही नहीं था मतलब कुछ सब्सक्राइब करते हैं कि रियल औप्सन स्टार्ट करते हैं कि मेरा मान अगर सब्सक्राइब अगर उनको यह मतलब दी नकी सब्सक्राइब ना पड़ेगाइब करते हैं कर На comment love हुआ यह वह वान करते हैं रियुल अपशन में हमाते हैं ओलगोर और सिरिएस्ली हमें कोई सौक नहीं है आपको भी नहीं है आपको भी नहीं हमें सोक है भी वज़ागंडा भी वज़ा करने का कोई तरह प्रॉबलम होती है ना सब पढ़ाई के कंटेंट के अलावा आपको कितने बाकी कंटेंट मिलेंगे मैं तो ज्यादा कोई दूसरा टैप का वीडियो बनाते ही नहीं हूँ आप चेक कर सकते हो मेरा यूटूब चैनल जैसे कुछ बोल देते हैं कि व्यूज के लिए करना होगा तो हर दो दो दिन में मोट पढ़ा ही हम करें और आप भी पढ़ने के लिए आते हैं अचाने ट्वीटर देखा ना वह सब अच्छा नहीं लगा मतलब कि यूँ कि अच्छा लग स्टार्ट करें सबसक्राइब को करते हैं कि अबी टाथ कि अभी तक जो मैं पढ़ा था वह फानीशाल स मतलब फानीशा आइटम में हम ऑपसंस लेते हैं जी सब चूरिटीस हो गया सेर्स बांड यह सब जो रहते ने इस पर उपसंस प्रोजेक्ट पर जैसे हमने एडवांस कैपिटल बजेटिंग में देखा था कि जो प्रोजेक्ट यह उससे रिलेटेट रहता है प्रोजेक्ट को एक्सेट करें की ना करें बाद में इन फ्रोजेक्ट कितना आएगा हमारा तो उसके मैटर में उसका भी ऑप्सन कॉंट्रेक्ट होता है उसमें भी कॉल ऑप्सन होता है जिसे हम ग्रोथ ऑप्सन बोलते हैं और उसका भी पूट ऑप्सन होता है जिसे हम अबं करना मतलब भी बीचने के बराबर हुआ growth option मतलब आगे और expand करना investment यहने call option को investment भी बहुत सकते हो further investment करना that is what call option हो गया तो वो हम सीखेंगे आपर इसके साथ साथ एक timing option है वो भी हम सीखेंगे आपर तो यहाँ पर आप आपको पहले फटाफट से ऐसे तो मैंने real option के matter में detailed video बना की YouTube में डाला है बट अभी मैं फटाफट से revise करूँगा अभी मैं आपको ज्यादा समय हम यहाँ पर नहीं लगाएंगे तो चलिए real option में अगर बात करें प्रतिक जगाती है वो एक प्रोजेक्ट स्टार्ट करना चाता है जिसका इनिशल इंवेस्मेंट है 10 लाग मैंने सूचा कि मैं financial reporting की class पढ़ाऊंगा और उस पे मेरा पूरा setup वगेरा का खर्चा मेरा 10 लाग रुपिस लगेगा तो 10 लाग रुपिस मेरा खर्चा लगेगा और मैंने देखा 10 लाग रुपिस मेरा खर्चा लगेगा और यह मुझे पात साल तक मुझे लगए कि ट्यूशन फीज बगेरा के नाम पे मुझे यह collection तो मैंने इन सब को क्या करूंगा सभी को प्रेजेंट वेलू में खीचा तो मेरा आ रहा है सबसे मेरा एंपी बी नेगेटिव आ रहा है तो आप मुझे बते क्या मुझे जो मैंने प्लाइन की अभी तक मैं टीचर नहीं हुमें चास यह पास आउट हो मैंने सोचा है मैं एफ आर की क्लासेज बढ़ाना चालू करूंगा यह इनिशल इन्वेस्टमेंट ही यह मेरा क्यास लोग तो आप बते क्या मुझे क्लासे स्टार्ट करनी चाहिए मेरे तो एंपी बी नेगेटिव आप बोलोगे ना सख बत कीजे क्लासे स्टार्ट इससे नाम बन जाएगा मैं एफ भी पढ़ाने लग जाऊंगा उससे भी मेरे कलेक्शन आएंगे मैं टैस सेरी बगेरा भी लिनेजर लग जाऊंगा उससे भी मेरे पैसे आजाएंगे और इसके अलावा मान लीजे और भी कुछ-कुछ है न मान लीजे मोटिवेस्नल टाइप का एक होते हैं ना वैसा कुछ-कुछ में करूंगा उससे भी मेरे पैसे आ जाएंगे YouTube में में बहुत सरे अलग-अले content डालूँगा व्यूज आएंगे उससे भी मेरे पैसे आजएंगे तो मैंने देखा कि मेरे पास other growth options भी है expansion option है आगे जाके future में मैं अलग-अलग जगा में ऐसे जाके expand कर सकता हूं मैं अपने धंदेबू तो मैंने ये देखा कि अगर मालीजे दो साल में मैंने नाम बना लिया यसे तो 5 साल में बात करें ना प्रोजेक्ट की मालीजे 2 साल में मैंने नाम बना लिया तो 2 साल की बाद मेरा business expansion का option आ जाएगा बतला मैं और दूसरी उ अलग-अलग service देखें वहां से पैसे कमा सकता हूं ऐसा मेरे पास idea है और वहाँ पर मैंने क्या देखा कि मैं CMA course CFA course वगेरा में भी same subject है वो सब पढ़ाने लग जाओंगा test series mentoring वगेरा ये सब के जरिये मैंने सूचा 2 साल के अदर मुझे क्या करना पड़ेगा कुछ-कुछ और investment होगा मुझे देखा कि अगर मैं 2 साल के बार 3 lakh रुपेज investment करता हूं तो मेरा जो ये cash flow है ये तो हो गई मेरा cash flow इसके अलावा 3 lakh रुपेज इंवेशमेंट करने पर मैं आगे जाके 3 साल तर 1 lakh 90,000, 3 lakh 50,000, 4 lakh 50,000 additionally cash flow generate कर पाऊंगा तो यहाँ पर मैंने देखा कि additionally मैरा investment होगा 3 lakh और additionally मैं ये cash flow generate कर पाऊंगा और इससे मेरा present below cash inflow इतना आता है और additional NPV मेरा इतना आ रहा है पर ये additional NPV जो मेरा आएगा ये तो second year के end में आएगा क्योंकि आज नहीं आज तो मेरा ये cash flow है मैंने सूचा दो साल की बाद जब मेरा नाम थोड़ा सा हो जाएगा तब दो साल की बाद में 3 lakh rupees invest करूँगा और third year, fourth year, fifth year मेरा ये cash flow होगा यनि मेरा NPV का रहा है ये कौन से year में आ रहा है ये second year के end में मेरा NPV आ रहा है और ये नाम बनाने का थोड़े ना 100% chance है क्या पता नाम ना बने क्या पता बैर डूप जाओ तो मैंने देखा कि 60% chance है यसा मुझे लगा कि 2 साल के बाद 60% chance है कि मेरा नाम बन जाएगा और 60% chance है कि मेरा यह NPV आ जाएगा 454 डबल 15 का मेरा यह NPV आ जाएगा कब आएगा second year के end तो पहले तो मैं 0-13 में एक हर आँ तो मैं देखूंगा 0-13 में मेरा NPV आ रहा है तो इसको मैं present value में 2 साल बैक और pull कर लूँगा तो मैंने देखा 2 साल बैक और pull किया तो 0-13 में मेरा NPV additional इतना आ रहा है और यह होने का चांग 60% यह होने का अगर नाम बना तो मैं 3 लाग invest करूँगा और यह कमाल होगा नाम नहीं बना तो नहीं करूँगा तो अब देखिए expected additional NPV क्या होगा मेरा यह होने का चांग 60% है और 0 होने का चांग 40% है तो मेरा additional NPV यह आ रहा है इसी को हम कहते है real option के value यानि expansion option के value ही मतलब अगर हमारा नाम बन जाएगा 2 साल के बाद जो की 60% chance है अगर हमारा नाम बन गया 2 साल के बाद जो की 60% chance है तो नाम बनने पर हमारे यह cash flow होगा यह investment होगा यानि NPV हमारे यह आएगा second year के end में हमें 0-3 का चीब तो 0-3 में हमारे यह NPV आएगा अगर हमारा नाम बन गया तो जिसका chance है 60% तो इसी का 60% जो है वो ही आपका real option की value है तो हम अगर सिर्ल plane देखे अगर plane project को देखे तो हमारे यह negative आर है दोनों को एक साथ अगर हम consider कर ले तो ऐससे situation में हमारा NPV जो है वो positive बैट रहे है तो अगर दूर तक की सोचोगे तो आपको लगेगा कि हाँ हम इसा नहीं कि NPV negative आप project को reject कर देतो आप देखतू कि क्या पता हमारे पास other option होगे यह जैसे अम्मानी जी होगे है ना अम्मानी जी बोलेंगे जीओ में हम पूद रहे हैं तो जीओ में अगर हम पूदेंगे तो ऐससा situation में उन्हें दिखा कि हमारा NPV negative है हम जीओ में नहीं उतरते हैं दिजिटल धंदा कर लेंगे आज जीओ डॉट कम खोल लेंगे है ना जीओ सिनेमा में आई पेल मैच दिखाएंगे यह वो कर लेंगे उन्होंने दूर तक का सोच तो उन्होंने देखा कि अगर हम देखें NPV तो negative है लेकिन अगर हमारे पास expansion option है उस expansion option को अगर हम consider करें तो ऐससा situation में हमारा NPV positive आ रहा है और वो जो expansion option का आज का जीरो तेर में जो NPV है और पांच साल तक मैं 100 100 121 50 150 कमाऊंगा cost of capital 10% तो मुझे देखा NPV नेगटीव आर यह प्रेजेंट वे लोग call cash inflow minus initial investment मेरा NPV नेगटीव आर पर मैंने देखा कि पांच साल के और मेरे पास business expansion option है पांच सालों में मैं अच्छा का सामने hold बना लूँगा जितने भी officer वगेर होगे इनलों के साथ में अपने अच्छा link बना लूँगा है ना थोड़ी बहुत में politicians लोगी चमचागी दी भी कर लूँगा मैं तो उससे क्या होगा मुझे अच्छे project मिल जाएंगे बात में ब लेकिन मैं दूर की सोच रहा हूं कि अगर पांच साल के बाद मेरे पास business expansion option है पांच साल के बाद मुझे 300 क्रोड का investment करना होगा अगर Congress के सरकार आई तो भी मुझे project मिलेंगे मेरा cash flow कम होगा लेकिन होगा लेकिन अगर बीजेपी सरकार आई तो मेरा cash flow अच्छा खासा अगर मैं अगर मैं expansion option को देखे भी मैं consider करूगा कि NPV क्या होगा तो आपका bad situation में additional NPV आ रहे है 89.91 तो हम क्या करेंगे हम बोलेंगे भाई अगर congress आईगी negative आईगी तो हम क्या करेंगे हम expand करेंगी ने तो हमारा देखा जा तो NPV 89.91 नेगेटीव है पर इसको हम consider नहीं करते हैं इसको हम zero मानते हैं क्योंकि 40% चांसे ना congress आनेगा अगर congress आई तो हम project expand करेंगी ने हमारा NPV तब zero रहेगा लेकिन वही अगर मान लीजे good situation हुआ जिसका 60% चांसे कि NPV positive आएगा 60% चांसे तो अब देखिए यहाँ पर additional NPV हम क्या बोलेंगे अगर Congress सरकाराई हम project को expand ही नहीं करेंगे NPV zero उसका 40% और अगर BGPI तो additional NPV आ रहे है 105.16 इसका 60% आगया आपका तो 63.10 का आपका additional NPV बैठ रहा है लेकिन ही 5th year end का बैठ रहा है तोकि 5 साल के बाद ही तो हम यह करेंगे और उसकी आज की 0-10 की value क्या होगी present value में खीच लीजे तो expansion option की value कितनी आ रही है 39.18 आ रही expansion option की value यह expansion की value आ रही 39.18 तो यहाँ पर हम बोलेंगे यही जो है real option की value 39.18 अब देखे यह plain vanilla NPV तो आपका 40.70 नेगटिव था real option की value को इंत्रूट करते उसके बावजूद भी नेगटिव मतलब BJP आ भी जाएगी 5 साल के बाद expansion option होगा भी तो उसकी भी NPV ले ले तो भी नेगटिव आ रहा है तुम यहाँ पर बोलेंगे प्रोचेक्ट को accept मत कीजए तो यह जो आफ इस बादमिक एबसकी यहाँ और व lot करेंगे अगर्गायरे खिट रहा तो ॉकूजर में इन्वस्त करेंगे एक वारे खारी पासtime पहांब और बड़ा ィकूर में वही ही खार्यायओ uesta करें अब हम बात करेंगे put option that is abandonment option की बात करेंगे उससे पहले एक बार मुझे बताई कि अभी तक आपको समझ मैं जो मैं समझाना चाहता हूं तब हम आगे abandonment option के हम बात करते हैं यह यह अपका positive रहेगा जीरो में 40% लगेगा इसमें 60% लगेगा इसको जीरो मत बोल दे न यह तो आपका initial NPV आपका जो main plane vanilla आपका जो project है उसका NPV यह तो negative रहेगा आपका तो अब मुझे बताए क्या abandonment option में जा सकते हाया ना मुझे बता दो यह अब मैं investment कर दूंगा 10 लाव रुपी और अपना से का पोर्स पड़ाओंगा फिर मैंने सोचा कि मेरे पास ऐसा option भी कि अगर 5 साल से पहले मुझे पता चलिया कि धंदा चोपट है तो मैं इसको किसी को बेच बाच के निकल जाओंगा और मेरा ज्यादा फाइदा हो जाए मतलब बीच में प्रोजेक्ट के बीच में किसी को बेच देना इतने बार आप देखना बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट रहते जहां पर गॉवर्मेंट आपको option देती है कि आप बीच में चाहोगी तो मैं बेच सकते हो हम खरीद लेंगे आपको धर्ट पाटी आपको option देती सिनारियों की probability दिएगे और बता दिया आपका अलग अलग सिनारियों का cash flow इपर यह लाइन को में delete कर देता हूं आपका वर्ट सिनारियों का cash flow खराब आया normal का average अच्छा है और best सिनारियों में आपको और अच्छा cash flow आपको दिख रहे हैं तो हम क्या करेंगे तीनों सिनारियों में NPV निकालेंगे तो मैंने पहले worst सिनारियों में NPV निकालना चाहाँ तो मैं क्या करूँगा यह सारे 80,000 को और 1,000,000 और 1,000,000 और 1,000,000 को 10% से present value म मेरा पूल करूँगा मैनस इनिशियल इन्वेस्मेंट करूँगा मैरा NPV आ चाहेगा तो दीके सभी cash flow को present value में खीचा मैनस इनिशियल इन्वेस्मेंट किया मैरा NPV नेगेटिव आ रहे है और बेस्ट सिनारियों में मेरा NPV आ पॉजिटिव तो यहाँ पर अब दीकिए अलग-अलग सिनारियों में वर्स NPV नॉर्मल NPV बेस्ट NPV और तीनों का probability भी तो दिया हुए है तो तीनों अलग-अलग NPV जो है तीनों में मैं probability लगा देता हूं तो तीनों अलग-अलग NPV मैने probability लगा दिया हूं मेरा expected NPV स्टिल नेगेटिव आ रहे है तो यहाँ पर plane व 6.66 निकाला था ने इसको अलग तरीके से भी निकाल सकता था मैं क्या कर सकता था बते हैं मैं कहता है यहर वन में 80,000 भी हो सकता है वन लग भी हो सकता है वन लग 20,000 हो सकता यह 80,000 वन लग और वन लग 20,000 में probability अगर आप लगाओगे तो expected cash flow आपका वन लग आएगा 80,000 का 30 24,000 वन लग का 40% 40,000 और वन लग 20,000 का 30% 36,000 अब तीनों को करोगे वन लग आएगा तो मैं क्या करूँगा सभी cash flow उसी year का जो अलग-अलग cash flow है उसमें probability लगा के expected cash flow निकालूँगा यह expected cash flow निकाला और अभी सब यह cash flows को हम क्या करेंगे present value में खीच के 5,000,000 से minus कर देंग हमारा सीधा भी आ जाएगा यहनि जो expected cash flow निकाल लिया हमने और उसको present value में खीचेंगे तो भी आपका वही answer आ रहे है तो दोनों तरीका चलता आपका अब अलग-अलग 3 NPV निकालो फिर उसमें probability लगाओ या फिर अब हर साल का expected cash flow निकालो और उसी को फिर present value में खीच लो अब दोनों चीज़ करोगे आपका NPV नेगटीव ही आएगा अब माल लिचे for example now suppose we have an option to sell the project after two years माल लिचे हमारे पास option है कि दो साल के बाद हम project को 3 लाग रुपीस में बेच सकते हैं यानि abandonment option है हमारे पास कब 2 साल के बाद हम 3 लाग रुपीस में बेच सकते हैं आज नहीं दो साल के बाद हम चाहे तो 3 लाग में बेच सकते हैं इसलिए मैंने दो साल के बाद यहां लाइन दे दी हैं दो साल तो आपका जो है वही चलेगा दो साल के बाद हम 3 लाग में बेच सकते हैं तुम यह देखेंगे दो साल के बाद अब remaining कितना साल बचेगा तीन साल उसका present value गर 3 lakh से ज़्यादा आएगा तो हम क्यों 3 lakh में abandon करेंगे अगर 3 lakh से कम आएगा तो ही तो abandonment करेंगे तो इक काम करते हैं ये 1 lakh 1 lakh और 1 lakh 20 था जिनको 10% से present value में खीचेंगे एक पार देखिए आपड़ा वर्स सिनारियो में आपका remaining 3 years का cash flow ये है इसको मैंने present value में तो आप बताईए अगर मेरा वर्स सिनारियो हुआ future में तो क्या मुझे project को continue करके ये cash flow लेना चाहिए कि मुझे second year में 3 lakh में बेच देना चाहिए तो कि मेरे पास जब option है 3 lakh में बेचने का मैं क्यों ये cash flow से इतना ही कमा हूँ मैं ज्यादा कमा हूँगा तो यहाँ पर आप देखिए बेचने के पर क्या फाइदा है हमारे यस हमारा बेचने पर फाइदा है अगर बेचेंगे तो 3 lakh मिलेगा अगर नहीं बेचेंगे तो इतना ही मिलेगा तो कितना फाइदा बेचने पर 3 6 2 8 9 कब मिलेगा ये पैसा second year के end में मिलेगा तो zero tier में इस abandonment ये abandonment option की zero tier में pull किया तो two triple nine one आ रहा है मेरा zero tier का value तो क्या हम ये पूरा two triple nine one को क्या पूरा का पूरा two triple nine one को मैं मानू value of abandonment option नहीं मैं नहीं मानूँ मैं बूलूँगा ये होने का chance तो 30% ही पर फिर भी चलू ठीक है हम नहीं बोला abandonment की option की value जो है worst scenario में कितनी है two triple one two triple nine one है और इसक probability 30% मैं फिर इसे repeat कर दे रहो त्री लाग में हम बेच सकते है second year के end में लेकिन नहीं बेचेंगे तो हमारे इतना cash flow होगा मला extra cash flow हमें इतना मिल रहे है अगर हम बेच दे तो इसी को बुला जाएगा value of abandonment option in case of worst scenario और ये second year में मिलेगा zero tier की value of abandonment option है in case of worst scenario जिसकी probability 30% वही normal scenario की बात करो normal scenario में ये cash flow होगा और जिसको मैं present value से pull करूँगा तो मेरा 3 लाग से ज्यादा आ रहे है तो मैं बेवकुब थोड़े ना हो जो 3 लाग में बेचूँगा तो यहाँ पर मैं abandonment नहीं करूँगा क्योंकि abandonment नहीं करूँगा तो ज्यादा कमाऊंगा और यहाँ प क्योंकि आप और ज्यादा कमाऊंगे तो यहाँ पर भी 0 है तो आप मेरी बात ध्यान से सुनिए मैंने तीन अलग सिनारियों में abandonment option का value निकाला मैंने कहा वर्स सिनारियों में मेरा abandonment option का value इतना आ रहा है यहीं बेच देंगे तो इतना फाइदा होगा हमारा और दो सिनारियों में बेच देंगे तो 0 ही फाइदा होगा तो अब हम expected value of abandonment option ही निकाल सकते कैसे हम बोलेंगे कि तीन सिनारियों 29991 का फाइदा हो सकते है 00 किनों में probability लगा देंगे तो आप देखिए 29991 में 30% probability लगाया हो 0 में 40% 0 में 30% आपका abandonment option का present value आगे यह रहा तो यही आपका value of abandonment option है तो हम यह बोलेंगे एंपी भी बिना abandonment option का तो इतना आरहा नेगे लेकिन abandonment option को consider करें तो एंपी भी हमारा थोड़ा सा कम होगा क्योंकि इतना फाइदा आपको मिलेगा तो आपका still लेकिन negative ही रहेगा मतलब simple सी बात है आपको यहाँ पर 29991 का आपको value मिल रहा है और इसका chance 60% ही है इस पर 30% जो लगीगा वह आपका होगा value of abandonment option यह तो मैंने example खुद से frame किया है and I hope आपको समझ मैं है बाकी मैंने detail में भी एक और shortcut तरीके से कराया था class में बढ़ अभी नहीं कराओंगा मैं अभी सीधा में question में आना चाहता है बताओ क्या तैयार हो illustration 5 अभी हम करेंगे abandonment option का ही question है करेंगे तीन-चार question अभी मैं कराओंगा आपको मैं अच्छे-चे question नहीं question भी है आई सी आगे जाके पूछ भी सकते हैं तो यह मैं कराओंगा आपको तो बुले तयार हो फटा फट से बुलो कि इलस्टेशन 5 में आजाए को बुली इलस्टेशन 5 में आजाए आया ना आये इलस्टेशन 5 के अंदर इस समझ में आ रहा है नहीं तो मच्छे से बता हूं करें यस रेडी इलस्टेशन 5 आई पील अल्रेटी इन प्रोडक्शन और फटिलाइजर इस कंसीडरिंगे प्रोपोसल विल्डिंगे न्यू प्लांट प्रोड्यूस प्रोड्यूस प्रोड़ो option के पीना abandonment option का आपका 100 crore present value है however अगर market condition favorable हुई तो ये present value proposal 30% से बढ़ जाएगा और अगर sluggish रहा यह निए unfavorable रहा sluggish रहा तो ये 40% से गिर भी जाएगा आप समझी फिलाल 100 crore इसकी present value है proposal की फिलाल इसकी value बेंदर्वक कितनी 100 crore है यसकी value होजाएगा यह आगे जाके 40% से गिर भी सकता है अगर 40% से गिर जाएगा यतों 20 crore कृट हुग शसक्ति कृट हूझ जाएगा अब मुद्ना यहां पर कुछ और यह लाइन अंडरलाइन कीजिए इन केस कंपनी इस नॉट इंट्रेस्टे इन कंटिनुएशन अब दा प्रोजेक्ट इट केन भी डिस्पोज्ट ऑफ और रुपी सिटी क्रोड इस एट परसें दिन वाट विल बी ता वेल्ली ओफ अबंडेन में अप्सन मेरी बात यहां से गर इसकी वेल्लू फेल्ली ओट्टी करोड हो जाएगी तो हम क्यूं अबंडेन करेगे अपन करना चाहेंगे जब 60 वेल्लू कि तभी तो अब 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 अबंडन करोगी अधरवेस क्यूं बंडेन करों है न मतलब आप 80 क्रोड में अबंडन कर सकते हो ना यहां से सुनिये आप अगर इसको बेचोगी आपको 80 क्रोड रुपिस मेलेगा तो मेरे भाई जब प्रोजेक्ट से मुझे 130 क्रोड मिल जाएगा मैं क्यों 80 क्रोड में बेचूँगा तो 130 क्रोड में तो मैं अगर एट्ट क्रोड आपको मिलेगा तो 60 क्रोड अगर प्रोजेक्ट की वेल्लू की तब तुम बेच देंगे तो हमारा यहाँ पर put option का फाइद है 20 ग्रोड का यानि value of abandonment option कितने 20 क्रोड है मतलब simple सी बात है उपर value of abandonment option 0 जीरो है नीचे value of abandonment option कितने 20 ग्रोड है अब हमें क्या निकान ले हम इसका present value निकान ले तुम क्या करेंगे 0 में probability लगाएंगे 20 में probability लगाएंगे और present value में खीज देंगे आपका वेल्यू पूट अपसना चाहिए जैसे हम करते थे थे ना प्रॉबबिलीटी निकालना होगा उसके लिए में प्रॉबिलीटी निकालना और यहां पर मैं आपको बता दो रिस्क न्यूट्रल मेथद जैसा ही इसे करती है बड़ थोड़ा सा अलग करती है जो आपको यहां पर करते हैं दोनों से अंसर से ही आएगा बड़ मैं आपको बता दूगा कैसे करना पहले तो मरिस्क न्यूट्रल मेथद है जमें पता है एस जीरो एकॉल यादे ना उसकी सब से करेंगे एस जीरो प्रॉबिल क्रोड अभी चैनल उसकी वैलियो आज की सफिद में है जैसे इस प्रोजेक्ट का आज मार्किट प्राइसे अग्नलीनली गया यह से अपका फॉजेक्ट ना जा सकता हूंक। तो मैंने वह लगा 130 और 60 मैंने लगा इससे मैंने P की value निकाल ली पर ICA मैं आपको बता दो ICA क्या करते हैं यह देखिए ICA इसको मैं रव्ड कर रहा है पर मैं आपको solve करवा देता हूं ICA क्या करते हैं देखिए यही तरीका यहाँ पर जो हमने लिया था ना यहाँ पर ICA बस यह कहते हैं कि S तो आपका ऐसे भी कट जाएगा सब में S कॉमान आप देख लीज़े तो यहाँ पर हम IC के साबसे करम जाए तो हम यह बोल सकते है आपका यहाँ कितना आपका आपका 100 से 130 होगा फिर आपको 1.30 लेना पड़ेगा प्लस 1-3 डाउन कितना जा रहा है 100 से 60 चला जाएगा यहनि 40 परसें डाउन जा रहा है यहनि आपका इंटू 0.60 लेना पड़ेगा इस प्रकार से भी आप करोगी आपका अंसर आएगा बट मैं आपको बता दू आईसी ऐसे नहीं करते हैं आई से 1 का फेक्टर लेता ही नहीं लेता है तो 1 पे हम इंट्रेस रेट चड़ा रहे ना वो नहीं लेता है इसे बोलता है आप ऐसे करो सीधा 8 परसेंट है तो सीधा 8 परसेंट लेको और यहाँ पर आप कितना जा रहे है आप जा रहे 30 परसेंट तो आप 30 परसेंट पी लेको प्लस 1 माइनस पी डाउन कितना जा रहे है 40 परसेंट जा रहे है 40 परसेंट जा रहे है तो माइनस 40 परसेंट लेको इस तरीके से भी आपका निकले गाए 8 परसेंट नहीं 0.08 तो यहां पर अब देखिए अगर हम P P को प्लस करें तो 0.70 P R हमारा और इधर आजाएगा 0.48 आजाएगा therefore P इक्विल आजाएगा 0.48 by 70 यहीं 0.686 आजाएगा और 1-P आजाएगा 0.314 यानि अलग-अलग तरीके से कैसे भी कर अंसर आएगा आप आप यह ध्यान में रखना अगर आप R को 1.08 लोगे तो आपका अब जो है न वो भी आपका 1 प्लस 30% यानि 1.30 होगा और डाउन 1-40% यानि 0.60 होगा आपका 1 कब इस्तमाल करना पड़ेगा आपको हर जगा में अगर आप कहीं पर भी 1 का इस्तमाल नहीं करना चाहते तो R सीधा 1.08 की जगा 0.08 ले लो और अप जो 30% आपे सीधा 30% ले लिया डाउन आपका माइनस 40% है गिरना तो सीधा माइनस 40% लिखा माइनस लिखना पड़ेगा आपको से क्या पता मोगी जी आई सीए न्यूट्रल रिस्क न्यूट्रल के साथ से मार्क्स ना दे इसलिए तो मैं यह ची बता रहा आपको नहीं तुम्हें क्यों बताता है क्लियर है नहीं यह तो यह आप मिस्टीक क्या कर सकते हूं 8% की जगा 1.08 लिखना मत सीधा 8% लिखना 1.30 भी मत लिखना सीधा 30% लिखना और 0.60 मत लिखना 1-40% नीचे सीधा माइनस 40% लिखेंगे मैं लिए 1 का इस्तमाली नहीं करें बस बात खतम तो अब देखिए यहां पर मुझे probability मिल चुका है तो मैं क्या करूँगा 0 into probability 20 into probability divided by present value कितना 1.08 बस बात खतम तो अब देखिए value of abandonment option क्या आएगा आपका मैं सीधा निकालता हूँ यह क्या आएगा आपका देखिए probability क्या 0.686 into 0 plus 0.314 into 20 divided by 1.08 आपका अंसर जो आएगा 5.814 यह दागी अंसर पहले भी यस यह यह 5.81 प्रोड तो abandonment option की value क्या 5.81 प्रोड बताओ illustration 5 क्या आप आराम से कर लोगे आप बताओ मुझे क्या illustration 5 आप आराम से कर लोगे हाई या ना मुझे बता तो स्पार्क्लिंग जी बोरे सुरूती जी सर आप जब यह पढ़ाते हो अब यह क्यों बोलते हो कि सुन्दर लड़की मिल गई अब यह भी तो कह सकते हैं कि अच्छी लड़की मिल अच्छी को मेरी नेजर में सुन्दर ता कलर नहीं है मैं सुन्दर उसी को मानता हूं जो दिल से सुन्दर का फी डेफिनीशन आप गलत साइट इंटर्प्रेट करें सुन्दर का मतलब यह कि आप दिल से कितने सुन्दर हो काला गोरा की बात नहीं कर रहा है ऐसे होगा तो फिर हम लोग तो फिर सुन्दर में आएंगे ने पिर कहरें से थोड़ी नहीं संदर होता है दिल से इंसंस उन्दर होते ना आप गलत भी मिले रही हूं पर मुझे आ बोल रही है अच्छा किंद्र कर दिया तो है डाना कवर कैसा अच्छा कि न रही है कोशे में फोटी मान आधों करते हैं यह जो कवर में नहीं सची बोले मैंने लुग है कि कि है कि अखम उसी इंसान से प्यार करते जो दिल से सुंदर प्यार करते यसा होता तो पीछे पड़िया है तो पीछे नहीं पढ़ा होगा ना का नाम जो रिश्टपन के पीछे पड़िये हैं जलो कि यूटूब पर एड्स बन कर दो एड्स बन दी स्टार्टिंग में बस आता है और एंड में आता है बीच में तो एड्स आता ही नहीं ऐसे भी और में एक्जाम टैमी यूजली बंद भी कर देता हूं आपका टैलेंट तो कमाल का है बैए चलो थैंक्यू सुमा चलिए एक नमबर कवर क्या से आईए कोशें में 41 हाँ और वसी रोटेल के लिए कोशें में 41 कि कॉल ऑप्सन ओन गोल्ड विद एक्ससाइस प्रेश 26 हो जी नहीं अलग कोशें पर यह करवा देता हूं क्या पता बू 27,300 हो जाएगा 24,700 हो जाएगा या तो 26,000 से price 27,300 हो जाएगा या फिर 24,700 हो जाएगा एट प्रेसंट ये लाइन बहुत इंपरेटन एट प्रेजिँ इस सॉपसन इस अट दमनी कब होता उतर स्ट्राइक प्राइब उर स्टॉक की प्राइस सेम हो तब हम उसे प्राइब न हम रिस्क न्यूटल मेथद का इस्तमाल कर सकते हैं कि यह फाइनिंशियल ओप्षन है ऐसे बहुत है जैस बोल सकते हैं रियल ओप्षन तो नहीं है अध्लिस है अब सकते हैं कि अब ब geography सिखाय को हैंजीं का जटी कर सकती है बश्चय में कुछ बूल सकार्वितल मेस करें यहां तो आप फिर बेस्ट न्यूत्र मेथद नगा देना सली है यहां पर आप再 al les आपका आचाएगा अब कैसे भी करके देखलो आपका आएगा पी इंटू 1.05.95 लगा या 1.03 आपका देखिए 80 और 20 आएगा प्रोब्लेटी आपका पॉइफित एफ्टेंड अब हम बात करेंगे हमसे क्या पूछा जाँ रहा है हमसे पूछा जा रहा है कि जो करेंश च्पॉर्प्रीमियम हे क्या वो जस्टीफेट है या नही मंन ad 1000 10 जो कॉल आप्सिं की प्रीमे में हो जस्टीफेट है या नही उसք और प्रेजेंट वेल्यू में 1.03 से खीज़ दीज़े बस बात खतम तो आपका 1010 ER मतलब करेंट प्रीमियम जस्टिफाइड है यह कोशन तो कितना सिंपल था इस कोशन में कुछ ही नहीं दम आपको बता रहूं बस यह ध्यान अगना यह लाइन आपको प्रेजेंट वेल्यू में खीज़ना और बताते न वो जस्टिफाइड बस बात खतम और कुछ ही नहीं इस कोशन और कुछ ही नहीं यह इसको हैज रेशियो से बहुत कर सकते हैं आई से अप चाहो तो वैसे फुच्चे कर ले ना वह मैंने सिखाया होगा अब मैं आपको टाइमिंग उप्सन पढ़ाऊंगा क्योंकि मैंने ग्रोथ ऑप्सन आपको पढ़ाया जहां पर कॉल ऑप्सन के हम बात करें तो उसका कोशे नहीं था इसे का फिर मैंने आपको अब आपको पढ़ाऊंगा टा आज करूँ कि थोरह रुख जाओं वही बात है प्रोजेक्ट में आज इंवस्मेंट करते इमीडिटली स्टार्ट करते प्रोजेक्ट को कि एक साल रुख जाते तो वही टाइमिंग और आपको बताऊंग आईसे का एक कोशेन टाला हुए पर उसका सोलुशन गलत है और गल या आईसे कैसे बोल सकते हो यह वो अब कामी यह से मत करो नहीं बोलेंगे नया स्टेडी मैटरेल है उसी में आप गलती करते हो तो बोलेगी ना लोग अरे एम तक को सीयम पीम तक हम क्रिटिसाइज कर देते हैं डेमोक्रेसी वाली दुनिया में रहते है तो आईसी क्या ची है अकल से नहीं मिलते है काम से मिलते है रस्पेक्ट आपको चैब वो ऐसे क्यों ना हो चलिए टाइमिंग ऑप्सन हम देखते हैं माल लीजे आप प्रोजेक्ट का कॉस्ट 50 क्रोड रुपीज है एन्वल कैस लो आपको 4.8 क्रोड मिलेगा अगर आप इमीडिटल स्टार्ट कर अगर मैं लाइफ टैम तक 4.8 क्रोड कमाऊंगा और डिस्काउंट रेट 10 परचेने तो उससे मैं कैपिटलेस कर दूंगा इंफिनिटी कैपिटलेस कर दिया हम तो एन्पीवी कितना आएगा 48 क्रोड प्रेजेंट वेलोफ वाल कैसे लोगा इनिशल इन्वेस्मेंट 50 अगर मैं एक सालं इंटजार करता हूं तो आपका 2 सेनारिय हो सकते हैं या तो मैं हर साल 6.5 क्रोड कमाऊंगा हर साल 6.5 क्रोड क्याफ दो उसकता है अगर मैं एक साल इंदजार करो तो रिसक फ्री रेड भी दिया होगा तेन परचन है तो यहां पर आप देखें इहां पर देखें अगर इमेड़ेटली स्टार्ड करते हैं तो उसकी वेलू क्या है जिसे हम वेलू बोलते हैं इसीने क्या कर रखा हूँ मैं बतारू गलत कर रखा हुआ है आपको भी पता चलेगा हम यहाँ पर क्या लेते है आज का मारकेट प्राइस होता है तो कि जो भी present value cash flow होगा जो भी future का cash flow होगा उसका present value तो आज का market price है तो यह 48 crore है यह 48 crore जो आपका आज का market price है यह future में क्या हो सकता है अगर 6.5 crore करके हमने cash flow हर साल generate किया तो 6.5 divided by 10% 65 crore होगा और अगर 4 crore करके generate किया तो 40 crore होगा मतलब अभी इसकी value 48 crore है एक साल बात 65 crore भी हो सकती है एक साल बात 40 crore भी हो सकती है अब आप मुझे एक बात बताओ अगर एक साल के बात 65 crore होगी तब तो हम project में काम करेंगी क्यों करेंगे क्योंकि 65 crore इसकी present value होगी और हम 50 crore इंवेस्ट करके 15 crore का एंपी भी दिखीगा हमें हम project तो accept करेंगे लेकिन वही अगर 40 crore हुई तो हम project में investment नहीं करेंगे क्योंकि कौन 50 crore लगाएगा और 40 crore मिलेगा अभी तो दिखो हमें समझ नहीं आ रहा start immediately एक साल रूख जाओ अगर 65 crore दिख रहा president will invest कर देना 6.5 divided by 10% अगर दिख रहा 40 crore तो मत करना तो अगर नहीं करोगे तो इसका NPV आप मुझे खुद बताईए 50 crore investment की cost initially 40 crore मेरा president will of cash influence तो आप बोलोगे सर NPV minus 10 crore आएगा लेकिन मैं तो investment करूँ। यहीं ना मैं तो project में investment इनकरूँगा तो इसका NPV मुझे minus 10 crore लेना चाही कि 0 लेना चाही आप मुझे बताईए आप मुझे बस इतना बताईए इसका NPV मुझे minus 10 crore करो लेना ही जिए कि 0 obviously बाते मुझे 0 लेना चाही फिर आपको IC का solution बढ़ाऊंगा चो उन्होंने बरबाद कर रखा हुआ है तो यहाँ पर अब देखिए अब मुझे निकालना है probability तो probability कैसे निकालूँगा मैं देखूंगा अब डाउन कितना जा रहा है 48 क्रोड आज की value है यह अब जाएगे 65 क्रोड तर यानि 35.42 परसें अब जा सकती है या फिर डाउन जाएगे 48 से 40 क्रोड यानि 16.67 परसें डाउन जा सकती है तो यह आप है यह डाउन है तो probability इंटू अ आपर equal 10% आपका risk free rate तो इससे मैंने P और 1-P की value निकाल दे अब क्या करूँगा 15 में मैं probability लगा दूँगा यह वाला और 0 में मैं यह वाला probability लगा दूँगा present value में खीज दूँगा मेरा आ जाएगा 6.98 क्रोड बस बात कर दो तो करना तो कुछ था ही नहीं आपर करना क्या फिर 40 क्रोड हो जाएगी अब मुझे एक बात अब बताओ आप से मैं पूछता हूँ अगर आपको कोई पूछे कि कितना percentage बढ़ा है 48 क्रोड 0-13 में value है यह future में 65 क्रोड बढ़ सकती है अगर मैं आपसे पूछो कितना percent बढ़ेगा कितना percent अब जाएगा आप तो 48 और 65 के इच के difference देखोगे ना आप क्या कभी इससे difference देखोगे कि 50 क्रोड हमारा cost लगेगा और future में 65 क्रोड हो जाएगा एक साल के बाद तो क्या यह 15 क्रोड को आप मानोगे क्या यह जो 17 क्रोड है इसको आप मानोगे आप खुद बताई यह तो 15 क्रोड आप नहीं यह तो profit है यह तो यहाँ पर मैं 50 से 65 को compare करूंगा तब तो यह आप कहलाएगे नहीं जो आईसे की तरफ से problem है तो यही ची मैं आपको बताना चाहता हूं कि गलत कुछ कोई बच्चे होते हैं वो पोलते नहीं आईसे सही हो सकते हैं आप ही गलत हो सकते हैं तो मैं आपको बता रहूं आई आप बताएगे कि आमें इमीडेटली प्रोजेक्ट को स्टार्ट करना ची करना ची करना ची इमीडेटली करेंगे तो माइनस टू करोड है एक साल इंतजार करके करेंगे तो 6.98 करोड है तो अब आजो आईसे के कोशिन में जहां आपको रट्टा लगा देखिए यहाँ पर और 21 लाइक डिवाइट बे 10% करोगे 2.1 करोड आपका प्रेजेंट वेलू क्यास इंफ्लो है मतलब माइनस पॉइंट फॉर करोड का नेगेटिव आपका आरे तो दीके माइनस पॉइंट फॉर करोड का एंपी भी नेगेटिव आरे मतलब इमीडेटली प्रोजेक्ट को स् शार्ट करें तो यही जो 2.1 करोड आज की वेलू है सकती है या 35 लाइक दिवाइट बे 10% या फिर ये घट के 12 लाग दिवाइट बे 10% 1.2 करोड भी हो सकते होना ऐसा ही चाहिए बट IC ने क्या क्या रट्ता मरवाना है आप आइसी ने क्या क्या मैं आपको बता रहा हूँ IC ने यहाँ पर क्या किया 2.5 करोड ले 2.10 करोड की जगा 2.5 करोड ले और 3.5 करोड और 1.2 करोड तो सही है अब मैंने बोला कि यहाँ पर NPV क्या आएगा 1 करोड आएगा वो तो सही NPV 1 करोड आएगा आपका लेकिन ये 2.5 करोड लेना सही नहीं कि ये गलत कर दिया आएसे नहीं ये जगह में रट्टा लगाना आपसो रट्टा ही लगाने कोश्चिन समझ चाहिए उपाई नहीं NPV आपका 1 करोड आएगा क्योंकि 3.5 करोड आपको प्रेजेंट विलोग क्या से लोग क्या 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 है और इधर तो आपका निकाले अब दाउन निकाले यह भी गलत पढ़ा दिया और फिर इसके चलते इन्होंने प्रॉबिलिटी निकाला दोनों का और वो जो प्रॉबिलिटी आप देखिए नेगेटिव में भी लगा कि यह वेल्लू निकाला और वह तो फर्स यह का वैलू आएग उसको जीरो त पूरा का पूरा यहां पर मैंने छूटा सा गलती कर दिया कि आपका फ्रस्ट यहां पर भी वह होने हम चाहते तो इसको सीधा ही लिग सकते थे लंबा चूरा क्यूं बनाने कि वाइट बई वन पॉइंट वन जीरो और एक बार बता दे तो मैं आपको आपको याद होगा जब हम प्रॉबिबिलिटी निकालते हैं रिस्क न्यूट्रल मेथद वगेरा का इस्तमाल करते हैं बाइनूमेल मॉडल रिस्क न्यूट्रल मेथद हम आपर आरेफ लेट तो यह बस धिहान रखेगा कि आप जब यहा बागी जगामे तो क्यापिटलाइजिशन वह तो यह बागी जगह में तो कैपिटलाइजीशन वह तो प्रसंट है तैन परसंट जैसे हर साल कमाएंगे तो उसको टैन परसंसे खीचना इचिसने लेकिन जब आप रिस्क न्यूटल मेथद का इस्तमाल करोगे वहां पर रिस इसलिए आर हमें यहां पर एट पर्सन लिने यह गल्टी मत यह मिस्टेक नहीं करोगे तो आपका अराम से हो जाएगा बट यह कोशिन इतना इजी कोशिन हो सकता था इतना सिंपल हो सकता था जिसको आई से ने कॉंप्लिकेटेट कर दिया गलत सोल्यूशन करके तो यहां पर इसलिए मैं बोलता हूं रट्टा मार उसलिए मुझे मज़ा नहीं आया इस कोशिन को पढ़ागे बाकि यह वाला कोशिन मैं अभी नहीं करूंगा आप इसको सेल्फ करना और सेल्फ करने की बिज़रतनी यह डियल ऑप्सन का ओल्रेडी वीडियो मैंने जो डेटेल वीडिय अल्रेडी वीडियो यूटूब में है महां से आप कर सकते हैं अभी नहीं कराओं तो आप बताइए क्या यह सारी चीज़ा परफेक्ट एक्दम अच्छे से यह वाला रट्टा मारना आपके बास उपाई नहीं है तो इसी के साथ हम रियल ऑप्सन का हमने रोद ऑप्सन ने खतम कर दिये अग्दम अच्छे से तो अभी हम आ जाते हैं ब्लैक सोल्स में यह थोड़ा सा रट्टा लगाना पड़ेगा कोशन उपाई नहीं है दो जगा गलती की देखिए एक तो 2.10 लेना था 2.5 क्रोड लिए है वहां गलती है अब डाउन भी उसाब से गलत निका लिए है यह सब प्रॉब्लम इन्होंने क्रियेट कर दिये है अब हम ब्लैक सोल्स करते हैं ब्लैक सोल्स खोड़ की मज़ाना इस बात का दिहान रखेगा झाली कर दोड़ चाहिए ब्लैक सोल्स खोड़ कर दो आए है यह झाली कि हुआ हैं लिए यह जो जाँ पनार गता दारे ग्रभ कर दो जो आए है अगर ऑट शोड़ का एक से लुजो ग्लेक्सो स्टार्ट करते हैं अच्जार्ट करो स्टार्ट करते हैं कर दिए ब्रॉजो अज्टार्ट कर अचक्ट-प्रीन एक अच्छार्ट कर एक अच्छार्ट विए अब यह तो सवाल एक्जाम में कौन सा लिखना है यह तुम मैं बताने के पोजीशन में नहीं हूँ कास आइसे वाले मेरी बात सुनते हैं तो मैं उनसे पूछ के आपको बता देता हूँ कि मैं आपको यह बोलूँगा गलत वाले लिख्या यह यह मेरा सजीशन अब आगे क्या पता हो सजिस्टेट में सही कर दे क्योंकि आप तो यह भी हो चुक है कि उन्होंने बोल दिया है कि जो मारा स्टेडी मैट्रेल है वह अलग डिपार्टमेंट मनाता वह एक्जामिनेशन को नहीं पता कि इस्टुएंट को स्टेडी मैट्रेल को फुलू गरना चाहिए कि जो सजिस्टेट अंसर है बोर्ड ओ स्टुडिस के वह फुलू होने चाहिए वहाँ पर भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स है खतरनाग है खतरनाग है 900 लाइक सब्सक्राइब है तो लाइक बचा हुआ 898 हुआ है लो जी ब्लैक सोल्स स्टार्ट करते हैं देखिए ब्लैक सोल्स के अगर मैं बात बताओं बाइनमेल मॉडल में हम सिर्फ दोई सिच्वीशन देखे लिए बढ़ेगा या गिरेगा पर रियालिटी में तो आपका बहुत अलग-अलग सिच्वीशन हो सकता है बढ़ भी सकता है बहुत अलग-अलग तरीके से बढ़ स्मय के अपट फूर्मूल आपको स्टर्मबे मैं वाइट नंगा और कि इता उस तार्टार्ट के जाता हूं करने मैं थोड़ा-धौרכ को याद कराऊंगा इप उससे पहले मैं आपसी सवाल पूछना जाता हूँ अब बताये ही बाया option exercise कब होगा call option तभी तो exercise होगा ना जब strike price से ज़्यादा हो stock price मानले ज़्याइक प्राइस से फाइव इनिट से ज़्यादा तभी तो आपका call exercise होगा यानि आप यह बोल सकते हो कि call की जो value होगी वो simple सी बात है stock minus exercise price होनी चाहिए आप यह से एगरी करते हो कि लिए करते हूं मैं काम करता हूं लास्ट पीज में लेकि जाता हूं फिर मैं आपको उसमें लेकि जाओंगा मेरा केना यह है कि अगर आप मुझसे पुछोगे सर्कॉल की वेल्लू क्या होगी लुग प्रइस कग ट्यमनिस एक्ससाइज सब्सक्राइस कि यह आप से में पूछो पूट की वेल्लू क्या होगी अब लो सर्कॉल प्रैस माइनस टोप्रैस कुंकि पूर्ट तब एक्सैस में बाद में खरीर के मुनाफ़ा कमा ले तो यह तो समझ गय एक्सद्राइब माइनस नक़्राइब यह नहीं अब पर ने क्यों लग इसा anonymous अस्याना करती कि तो हम क्या करते है पोर्मुला इस्तेमाल करने से पहले मैं आपको यह बता दू है और में आज की प्राइस यह ए इस लिए एक्सराइस प्राइस को भी हम प्रेजन्ट विलू में लेकि आते हैं और ब्लैक सोल्स में सब कंटिन्यूस काम बाणिंग होता है और इसलिए इसको एक्सपोनेशल, इर्ट का Jakobs करके हम इसे प्रेजन्ट विलू में लेकि आएईगे तो अभी call-boxon की value का formula क्या होगा मैंने पोला स्ट्राइस माइन्स exercise फ्रेश को प्रेजन वैलो में ऍशुपारऊ – और राट करों अब इन्डी और यह आपका call- 본 daw के बात करते हैं तो पुट प्राइक प्रैस में लगा था यहां पर भी करेंगे लेकिन यहां पर हम वन माइनस एंड़ीवन करते हैं एदर हम करते वन स्वरी वन मैंनस ंड2 और इदर हम करेंगे वन माइनस एंडी वन यह आपका पुट की प्राइस पुट का प्राइस है तो यह आपको याद अराम से हो जाएगा एक यह याद होगे तो फिक अपनियाप की होगा यह इदर आ गया और यह जीरो में लेगा याद कीजिए मेरे साथ सथ अभी के भी खतम कीजिए अभी के भी हम इवाब बुट को बूल जाते हैं हम कॉल की बात करते हैं कॉल का फॉर्मूला क्या होगा वेल्योफ पॉल अक्षन सर याद आ रहे हैं तो प्रेस मैनस एक्साइस प्रेस इमें आप लगा दो ए अर्टी तक पहले मुझे दीवन दीटू निकालना पड़ेगा फिर मैं ऑदिवन एन दीटू निकालना फिर नत्रीट अब प्रेस तर alltså क्या होगा एक बात बताईए यह जब कॉल ऑप्सं एडदा मनी होता है न तो यह आपका वन आएगा आगा दिखते है तो कि जो stock का price अगर 15,000 है तो exercise price भी 15,000 होगा अगर call option in the money होगा तो stock की price ज़्यादा होगी और exercise price से ज़्यादा stock की price होगी अगर in the money होगा तो यह ln s0 by यह आपको बता देगा कि option जो वो in the money की at the money है जैसे अगर मैं आपसे पूछू अगर 1.25 आया माली तो यह 1.25 कब आएग जब e से बड़ा s0 है मतलब यह in the money call option in the money होगा अगर मालीजे ln s0 by 1 आया मतलब यह call option at the money होगा और अगर मालीजे ln आपका .90 आया मालीजे तो मतलब s0 कम है ज्यादा है मतलब यह क्या बोलेगा out of the money call option out of the money तो उसी हिसाब से आपको यह represent करके बता देगा कि यह क्या in the money out of the money कि क्या है उसको factor मिली जाएंगे तो अब मैं वापर से repeat करों डीवन डीटू हमें निकालना फिर ंडीवन डीटू निकलेगा पीवन कैसे निकलेगा नेचुरल लॉक एस जीरो भाई इना प्लस हम करेंगे आर प्लस हाफ्स वेरियंस आर प्लस पॉइंट फाइव हाफ वे कोई बात नहीं है तर हमें अराम सी याद होगा लन एस जीरो भाई यह तो याद होएगा नेचुरल लोग स्टॉक प्राइज भाई एक्सराइस पैस यह तो अराम सी याद हो जाएगा इससे आप इंदा मनी वाला देख लेना मतलब जो हमने लिया था ना एजिरो और यह ब लेकिन आर में कुछ आदा वैरिंस को भी जोड़ दे और नीचे और कुछ नहीं है यह वैरियंस की जगा में एस डी लिया गया है और इसलिए टाइम भी रूटी में आ जाए तो इसलिए यहां पर सिग्मा रूटी लग रहा है तो अब मैं वापस इस फोर्मूला को लिखत करने में मुझे एकदम पसंद लिए एए यह आपको समझ में आया प्लैस हम क्या करेंगे आर प्लैस आधा वैरिंस इंटु टाइम और आप देखें नीचे हम वैरिंस नहीं लेंगे सिगमा लेंगे सिग्मा लेने के वाचे से टाइम में रूट लग जाएगा तो यह आपका D1 वह आपका और फिर D2 क्या पता है D2 कुछ ने D1-Denominator D1-Denominator मतलए D1-Denominator इसकी बात करो D1-Sigma रूट यह आपका D2 है इसके साथ यह formula बते कि आप अराम से याद हो रहें की निए मेरे परपस एक बार यह कि आपको याद करा दो एक बर यह याद करा दे ना आप बलो यह सब ब्लैक सोल्स पो एकदम इसी अराम से हो जाएगा एक बर यह खूर में चला जाए बस आपके तो एक बर लास्ट रिपी एक ब्लस हाफ वैरियंस उसको टाइम से मल्टिप्लाई करेंगी एक आर प्लस हाफ वैरियंस धी लिये है रूट वैरिंस की जगा एसट लोगह रूट है ताब बताई क्या यह हो गया अगर यह आराम से हो गया तो आप आगे बढ़ते हैं बताण कितने को याद हो मुझे च कि इतने बच्चों को मेरे साथ सब याद होगे हैं याद होगे हैं रेक्टम अराम से पूलिए तो अगे बढ़ते हैं अगर आपको याद होगे अब अराम से होगा आपका सेर्ड दिया हुए आपका करेंटली प्राइस है 450 यह सजी रो गया 450 एक्सराइस प्राइस भी दिया हुए 400 और रिस्क फ्री रेट 5 परसंट दिया हुए एंड स्टेंडर्ड डिया हुए आपका कितना 22 परसंट यह आपका स्ट हो गया पेज ओन्द एजंशन डेट टील सी लिमिटेट इस नॉट इस नॉट गए बताऊंगा चोथे पॉइंट में अब यहां पर कोई डिवरेंट का रोल नहीं तो कुछ नहीं करना आप तब भी याद होगे बहुत भी अच्छी बात है अब रटाने भी ग्रेट हो से अब रटाते भी ग्रेट हो हाँ रटाने में में एक नंबर हो तो यहां पर आप देखें ओवर्ड नेक्स त्री मंस की बात कर रहा है इस दो ऑप्सन वर्थ बाइंग फॉर्ट 25 रुपीज तो यह त् कॉल अप्सन की वेलु क्या होगी एस जिरो इंटू एंटी वन माइनस इंटू एंटी टू हुआ एको प्रेज़ेंट वेलु में खेचना है इन उसके लिए डीवन डीटू पहले निकालो तो डीवन क्या लेंगे नेचुरल लोग एस जिरो भाई 415 भाई 400 प्लस आर आर कि यहां पर पूरा साल के लोगे बाद में अलग से लगाओगे ना जैसे यार्ट में रेट पूरा ले तो टाइम लगा दे तो वैसे यहां पर पूरा परेनम का रेट लोगे टाइम पिरेट लगा दिया 3 बैट 12 आपका टाइम पिरेट लगा दिया और नीचे के लिए सिग्मा 22 परसेंट है 0.22 और टाइम है रूट 1.25 इसी को फिरम क्या करेंगे सॉल्व करेंगे तो हमारे डीवन का वल्लू आ जाएगा और डीटू के डीवन माइनस दिनोमिनेटर यह था तो आपका डीवन माइनस दिनोमिनेटर हो गया डीवन माइनस दिनोमिनेटर डीटू भी आ गया तो क्या डीवन डीटू अ अन्राम से नहीं निकल सकते हैं आप मुझे ये बताऊ कि देंन अि यस्ट में धर्भर दोने लेगे ठीब टीटॉ अर्वाम से निकाल सकते हों typically हाय न सुम्धिक अगर डीवन डीटॉप आराम से निकाल सकते हैं अपको डीवन क्या होगा चेल ogni 1 अफको निकान लें और वैसे nd2 निकान लें यह निए n.3932727 आपको निकान लें तो इसके लिए आप क्या करोगे एक तो आप जेट टेबल का सहारा लोगे और आप इंटरपोलीश करोगे तो जेट टेबल का सहारा अगर आप दिखोगे तो आपको आप पर n.50 n.51 का वेलू दिया यह देखें एंट.50.6915 है एंट.50.6915 है एंट.50.6915 है एंट.51 क्योंकि आपका 0.5032727 जो इन है 0.5051 के बीच में और यह n.51 यह रापका आपको एक्जाम में गिवन रहना चाहिए 0.69501 तो मैंने क्या क्या मैंने n.50 की वेलू लिखी n.51 की वेलू लिखी और इंटरपोलेशन करूंगा तो मुझे इसकी वेलू आ चाहिए और मैं उमीद रखता हूँ कि यह तो आपको आता है यह प्लिस म और बस बात कर थो दोनों की वेलू अब निकाल लोगे तो वंस आपने यन्डी वन अलिटो की वेलू निकाल लेगे अब करना कुछ नहीं है चुक की प्राइस पॉल आप्सिण की वेलू कैसा निकालोगे ऐस 0455 नहीं एक्ससाइस प्राइस फोन रेंड है डिवाइड बेर इसकी वेलू आपको गिवन रहेगे और नहीं भी गिवन रहे तो आप एक जगा पर आपको गिवन रहेगा यह मैंने आपको डिखा देता हूं मैं आपको यह देखें इसकी वेलू हमारा निकल रहे यहां पर बैठा दिया एंडी वन एंडी टू तो मैंने निकाल लाए इसी के साथ कॉल ऑप्सन का वेलू 29.51 तो आप मुझे बताए अगर कॉल ऑप्सन का वेलू होना चाहिए और यहां पर है आपका कितना है कि यहां पर मैंने बस आपको इंट्रपोलेशन वाला चीज़ नहीं सिखा है बागी समय आपको बताई दिया हूं पिर से रिपीट कर दे रहा हूं पूर्मूला याद करा दिया था डीवन डीटू पहले निकाला हमने और और फिर nd1 में मतलब और इसकी वेलू निकाल लिए इसका आगे पीछे पॉइंट 50.51 उसकी वेलू आपको जैट टेबल से मिलेगी और उसी के साथ इंट्रपोलेशन करके आप यह निकाल सकते हो अराम से यह मैंने बार बर पहले भी बहुत बार सिखा है अभी मैं निस पताया तो था टाइमिंग आप्सें पिछले जो कोशें कराया था यह पॉइंट नंबर वन हमारा हो चुका है अब हमसे पूछ रहा पॉइंट नंबर टू में वेलू ओफ कॉल आप्सें बताई है बेस्ट उन ब्लैक सोउस वेल्यूइशन मॉडल अगर करेंट प्राइस 380 है तो कुछ नहीं करना है एस जीरो में 415 की जगह यहां पर 380 लिख होगे और सॉल्व करोगे तो यह मैं क्यों बता हूं लेंगे बागी वही डेट है सॉल्व करा तो डीवन आया डीटू आया फिर एंडीवन एंडीटू निकालके निकाल लेंगे तो पॉइंट नमर टू या पॉइंट नमर टू पस यह 380 वल्यू आपको चेंज करना है फिर आपसे पूछे रहा वाट वूट वी तवर्थ और पूट ऑप्सन अगर करेंट प्राइस आपका 380 है जीरो 380 है तो मैंने पूट ऑप्सन का फोनूला पताया था ना आपने अगर 380 के हिसाब से देख आप वही nd1 nd2 की वेल्यू बेठा ही जो फोर्मूला आपका है फूट ऑप्सन का फोर्मूला क्या था एक्स बैए एर्ट वन माइनस nd2 और इधर एस जीरो वन माइनस nd1 तो nd2 nd1 का वही जो वेल्यू निकाला था अपने पॉइंट नमर टू में 380 का स्टॉप पॉइंट नमर टू में 380 के प्राइस है आपने nd1 nd2 निकाला है उसी का सहरा लेकिए पूट ऑप्सन की वेल्यू निकाल सकते हो बट मैं आपको बदा दू आईसी ने क्या किया यहां पर आईसी ने पूट कॉल पैरेटी थियोरी का इस्तमाल करके अंसर निकाल आप वैस टॉक प्राइस यहां पर देखें हमारे पास एस जी रो का वेल्यू ओर और यह ना गयृए और आइसे करके भी आप देखिए PG0 की value आ रही है आप ऐसे निकालो formula लगा कि तो भी 25.55 आएगा आप put call parity theory से निकालो तो भी आएगा मैं आपको recommend करूंगा आप इस तरीके से करना यहीं पूट-call parity theory का इस्तमाल करना और वैसे निकाल ले क्योंकि call option की value निकाली भी रहीगी आपकी stock का price ही आपके बस exercise price रहेगा strike trace तो उससे आप ऐसे निकालोगे ज्यादा easy रहेगा ज्यादा simple रहेगा तो यह भी आप अराम से कर लोगा कि इतनी दर चलने वाला एक्लस मेरा chest pain होने लग या पढ़ा पढ़ा कि फिर भी मैं पढ़ा रहूं और आप उस तो कितनी दर चलने वाला एक्लस अभी तो पढ़ कि अधिक करें वाचिंग गॉट पॉर्स फर्स एंट यू सो मच विकाल जी टाइम बहुत पीता है यह कुछ है ना टाइम तो पीता है यह एक फूर्मूला याद रखो और अगर सीधा put option के पूछ लिए तो क्या करोगे नहीं का जी ज्यादा बुद्धी मत लगाओ call option का data ही नहीं रहेगा तो put call parity थोरी काम नहीं आएगा तो आपको put option का भी फूर्मूला याद रखना पड़ेगा अब point number 4 में देखें क्या बोले TLC limited share price at present is taken as Rs.408 आपका stock price दिया हुए 408 और different भी दिया हुए 10 रूपीस आपको यहाद होगा पहले भी हम different को हमीसा माइनस करते थे stock price जैसा अपने futures का theoretical value भी निकालते थे interest plus होता था different minus होता था यह मत भूले तो आप यह समझ लेजें आपर black souls में कि जो भी different रहेगा न उसको आपको spot price से minus करना पड़ेगा adjusted stock का price निकालना पड़ेगा क्योंकि different तो आपको recover हो जाएगा तो उसका value आप call option में नहीं ले सकते है वो आप माइनस करोगे तो आपका different यहाँ पर 10 रूपीस दिया हुआ है इसको में माइनस कैसे करना है तो आप बोले साथ simple सी बात है stock की price 408 है सीधा different को minus कर देते 398 हम ल प्रेजेंट विलूफ डिविडेंट निकालेंगे प्रेजेंट विलूफ डिविडेंट क्या होगा 10 divided by ERT क्योंकि यहाँ पर सब कुछ continuous compounding होता ब्लैक सोर्स में तो 10 divided by ERT मतला 10 divided by ER कितना है आर आपका कितना 0.5% है और यह कितना two months time हो गया तू बैट्वल यहीं 0.05 इंट आपका आएगा 10 divided 1.0084 आएगो इन्हें 9.916 आपको माइनस करना 408 सब यह माइनस करोगे 10 माइनस नहीं करोगे present value of different इन्हें 9.916 आप माइनस करोगे तो वही आप देखिए पॉइंट नमर फॉर में 408 से मैं 10 माइनस नहीं करोगा मैं 9.916 आपको माइनस करोगा मेरे adjusted as 0 यह आने वाले और यही फिर मैं as 0 में इस्तमाल करोगा तो as 0 में आप देखिए मैंने 408 का इस्तमाल नहीं किया यह adjusted different है after different adjustment अगर होगा तो different adjustment करेंगे और फिर आप accordingly nd1 nd2 निकाल के call की value निकाल सकते हैं और यहाँ पर भी जिसे call की value जब निकालोगे तो as 0 आप यह लोग है adjusted वाले लोग है तो आपको बस कुछ नहीं करना पॉ जिरो जो लोगे ने हर जगा में वो adjusted वाला लोगे तो allen s 0 में भी आप 398.083 लोगे और नीचे भी फिर s 0 में भी 398.083 लोगे और आप call option की value निकालोगे तो यहाँ पर पहले और चोथा में यह फरक था पहले वाले में बोल दिया कि different declare नहीं होने वाला तो different का कुछ नहीं से क्या हो दिल चौथे वाले पॉइंट में बोले different है 10 रुपेस तो वह जिरो से माइनस होगा तो आप यहाँ पर बस लिख लीचे प्रेजेंड वेल्यू ऑफ डिवरेंड रिड्यूस फॉर्म एजिए तो कैल्कुलेट वेल्यू ऑफ ऑप्शन की वेल्यू कैल्कुलेट करने के लिए आप माइनस करोगा तो यह कोशन आपको प्रैक्टिस कुछ से करना पड़ेगा मैंने सारा चीज आपको समझा दिया था और ब्लैक सोल्स का भी मैंने यह वीडियो डिटील वाले यूट्यूब में डाला था यहां पर मैंने सॉल्व किया था बट अभी तुम्हें फटावट रिवाइस करा रहा हूं कोशन में 51 में कुछ नहीं है सेम कोशन है बस एक चीज मुझे बताना और कुछ नहीं अब देखो हमने तो पिछले वाले कोशन में जैट टेबल का साहरा लिया तो यहां पर आपको एंट सरे इंट्रस रेट दिया हुआ आपका तो आप इसी इस अब से डी वन की वैलू अपने निकाल लिया पर मुला लगा है डीन का वैलु निकाला पिर बंदी वन आपको निकाल लए तो अन्डी बंदी वन की वैलू अरे 05820 तो हम क्या करेंगे बेसिकली हम ऐसे लेते 0 ایک 0.58, 0.51 Jable ले लिरना और हम in interpolation करके निकाल रहें पर यहा पर question आपको दिया हुँआ यह 055.60 तो विसका हमाद के जब? कोई बाद नी में gap ज्यादा है पर इसका हमाद करोगे तो 055 और 020 diba की value यह कैसे आएगा वो मैं समझाऊंगा गए 70887257 यह देखे 0.55 में लिखा 0.7088 0.60 में लिखा 0.725 तो इस इसाफ से इंटर पोलीशन करके आप बतेए 0.5820 की वेल्यू क्या होगी हमने निकाला 0.7197 वैसे 0.292 है तो 0.25 0.30 की वेल्यू दीवी है तो उस इसाफ से हम इंटर पोलीशन करके अंडीटू की वेल्यू निकालेंगे और एक्वाडिंगी फिर बाद में हम C0 की वेल्यू निकालेंगे पोल ओप्सें की वेल्यू निकालेंगे अब मुद्दा यह है कि हम यह वेल्यू कैसे निकालेंगे तो हमेसे धिहान रखना एक्जाम में आपको चीहगा cumulative area अभी बस जो जो याद कराना है वो मैं समझा दें रहो exam में क्या चीएगा cumulative area cumulative area सीधा दिया हुए तो सीधा वह ले ले लिना अगर cumulative area नहीं दिया वाँ वन tail दिया हुआ है तो 1 से minus करोगी इसको वन tail को क्या करोगे 1 से minus करोगी cumulative area आ जाएगा तो जो ये वन टेल दिया हो है ना मैंने देखिवन से माइनस कर दिया वहीं आपका क्यूमिलिके वेरिया कभी कभी ये टू टेल दिया हो रहता तो अगर टू टिल डिया हो रहता है तो पहले डिवाइड बैट टू करके उसको वंडिल बनाओ अगर तीन चीज हो सकता है cumulative area दिया हो रहेगा सीधा ले लो one till दिया हो रहेगा one से माइनस करके ले लो two till दिया हो रहेगा तो पहले one till बनाओ divide by two गर के पिर उसको one से माइनस करो तब आपका cumulative area आएगा और वही cumulative area का आप समाल करो बस बात खतम इस question को भी अप अराम से समालोगे और कुछ नहीं आपर करने के लिए बताने के लिए और कुछ भी तो अगर ये भी चीज हो गया तो अब मैं आपको एक और black souls का question कराना चाहता हूँ रियल option का यहाँ पर भी मैं आपको एक छोटी सी चीज याद कराऊंगा हाला कि जिस तरीके से हमने उपर डिवरेंट का एजस्मेंट किया था वैसे भी एजस्मेंट करके solution कराया जा सकते है बट अभी वो solution मैं आपको बताऊंगा नहीं पिछले वीडियो में मैंने वो बताया था पिछले वीडियो में मैंने solve करके अलग से ही बताया था जो detail वाला वीडियो था वहाँ पर मैंने solve करके बताया था पट यहाँ पर मैं डिवरेंट का adjustment थोड़ा सा अलग प्रकार से करूँ तो आप बता ही आप तयार होके एस question के ये आकरी question है real option का using black souls और ये मुझे लगता है ICA test कर सकते है इसलिए इसको LDR में रखना है ये मुझे लग रहा है ICA test कर सकते हैं इस question को कि ये निया question है और ये निया question है थोड़ा सा हुआ सा अलगे वाला कुषिन है तो क्या पता आयके का कभी भी लगे आयसे आपको पूछ ले तो दा नंबर के लिए बारा नंबर 14 नंबर के लिए पूछ ले यह पूचा जा सकते कि पता सब्कट करें इसको थे पिर फिर ठेइरी करना रोकुछ निहीं तो कि प्र क्रेक्टिकल और बढ़को जाएगा एक लिए प्रैक्टिकल कुछ ने क्उन्यां करने प्राइब्टिकल में कुछ नी छोड़ा मैं झाल यह ग्रीन टी भी नहीं और कॉपी भी नहीं ब्लैक टी है और यह दो गॉर्ड ऑफ थैंक्यू सो मच तो थक गया हूं एक मिट बैठा बैठा है थोड़ा सा रिलाक्स कर रहा हूं कि बाद पढ़ेंगे आपको पता है यह चीज़ेगा मैं रिकॉर्ड करके देता ना तो दू-तिन दिल लगाता मैं यह कोशिन करने के बाद उपता हूं यह पर फिट फोरी कर रहा हूं प्रिया जी मैं ब्लैक्टी बे रहा हूं प्रिया इसमें म्यूजिक प्ले करने से ना वह नहीं आता है वलब साउंड में आता है पतलब आपका कनेक्टेड है ने यह काड़ के दूए लग टी बीना सुगर की बेता कि वाट्टू वट को फिट्टा माटता है गलत करो आप बस समझ लो उपर उपर से उतना काफी है कि मैंने एक सीनियर से पूछा था एक फार रोड एएफम किस से लो एंडिसे प्रतिक सर के अलावा किस से समद्ध थैंक्यू अच्छिव जी प्रियाची आपको नीन अगर लेनी है तब पीना होता है रात को पीचे और सो जाईए उसे मैंने सुच्छे सुना है कि नीन अच्छी आते हैं कर लो करता हो मैं कभी-कभी रेगुलर नहीं होता किच्छन में कपाल बाती भी करता था अभी तू नहीं कर दो कि मोहमची करें सार हैंड्सम लग रहे हो थैंक्यू सू मच मोहमची चलू जी इलस्येशन फूर अब हम देखते हैं ना में हमार्टिस प्राइस होता है और एक्सेस प्रैस प्रोजेक्ट में काम करते हैं प्रोजेक्ट में अगर काम करेंगे तो इनको 12.5 million dollar investment करना होगा तो यह exercise प्रोजेक्ट में घुसेंगे प्रोजेक्ट को exercise करेंगे तो हमें इतना पैसा देना पड़ेगा तो यह समझा है यह real option में यह आपका 12.5 million जो आप invest करने वाले जो पैसा पसाओगे that is what strike price वही आपका exercise price है इसे को हम E बोलेंगे यह हो गया E आपका और आगे क्या लिखा हुआ है एस पर the survey conducted the expected present value of cash flow from the sale of drug during 15 years sell be dollar 16.7 million यहनि जो 16.7 million 7 million dollar जो है आपको future में जितने cash flow है उसका present value जिसे future के price से हम present price निकालते है future के earnings हम present share का price निकालते है as zero वैसे यहाँ पर future के cash flow से आप present का present value निकालोगे cash flow का तो यह जो present value of cash flow है ना 16.7 million यह और कुछ नहीं इसी को हम as zero बोलते हैं तो real option की language को समझे जो आप invest करोगे वो exercise price है जो present value of market price है जो present value of cash flow है वो क्या है आपका यह आपका as zero हो गया तो यह तो सारा चीज हमें समझ में है time period यहाँ पर आप देखिए क्या 15 years का time period है interest rate दिया हुआ आर दिया हुआ 7.8% और यहाँ पर variance दिया हुआ 26.8% यहाँ पर इन्हों ने थोड़ा सा problem कर दिया अब मेरी बात यह समझे 26.8% variance दिया हुआ पहली बात तो 26.8% variance कभी होई नहीं सकता 26.8% square होते हैं लेकिन हर question में कुछ ना कुछ problem किया हो क्योंकि variance हमेशा percentage square में होते हैं तो 26.8% लिखा हुआ है लेकिन है 26.8% square है तो अगर आपका percentage square यह variance है तो इसको मैं decimal में अगर लिखो तो मैं मतलब कैसे लिखूँगा 26.8 divided by 100 into 100 दो बार करूँगा क्योंकि percentage square एक percent equal 100 होते है परसेंट मतलब क्या per century percent मतलब 100 तो percentage square मतलब 100 into 100 होगा तो 26.8 divided by 100 divided by 100 यह point 00268 होगा तो देखा जाए तो real माहिन में variance को अगर मैं decimal में निकालू तो यह point 00268 होगा बट IC नहीं यहाँ पर भी problem किया आपका variance होना चाहिए यह मेरे नजर तो यहाँ पर आपको याद करना है तो देखिए एस जीरो आपका मैंने औरेड़ी बता दिया प्रेजेंट विल्यों कैस्ट्रू 16.7 मिलियन डॉलर है exercise प्राइस आपका job investment करो के 12.5 मिलियन डॉलर है variance आपका गलत किया हुआ 0.268 हमें लेना पड़ेगा उपाई नहीं है इंट्रेस एट 7.8 परसेंट है आर एक्वल 7.8 परसेंट 0.078 है और time period आपका 15 years है अब बस आपको एक different ध्यान में रखना वो मैं आपको समझाओंगा पहली बाद ध्यान से सुनुए आप कोशिन एक बार रेड कर लेड़े जरी ये medicine बना सकती है being an approach drug ABC holds the right of production of drugs and its marketing याने इसके पास अधिकार एक पेटेंट के जरी कि यही production कर सकती है और कोई नहीं कर सकता पेटेंट 15 years after which कोई भी कर सकता मतलब इस फॉर्मूला को इन्हें पहला 15 साल आपका आप जो चाहे करो 15 साल आपका कौश इतना लगेगा प्रेजेंट विलू इतना है आपका यह सारा चीज़ दिया हुए 15 years का टाइम के रहनें बागी डिटा दिया हुए पुला value of patent निकाल वही तो value of call option होगा अगर हम इसको call करें इसमें invest करें मैंने कहाना call मतलब investment अगर हम investment करें इसमें तो हमारे क्या फायदा होगा जो मुझे कैस कंपणी देती वही डिवरेंड हो गया और कुछ भी नहीं तो वैसे यहाँ पर आप देखिए यहाँ आपका जो जो डिवरेंड ह है हो क्या है मैं ज्यादा नहीं समझाओगा डेटेल वाले विडियो में JOHN in है हमें जो प्रोगेक्ट से हर साल क्यास मिलेगा और मान की चलत किसी कभी 70 pepsन होता है तो मान लो 100% हमें जो भी पर स्टेंटीज वैस बता रहो है वैली निकाल सकते हैंमा वैलू निकालना पॉसिबल है बट हो अभी नहीं बताँगा अभी मतलब नहीं विडियो एंड्रेड पर्सेंट आप समझ लीजे मुझे डिवरेंट मिलेगा इतने सालों में मिलेगा 15 सालों में मिलेगा हर साल कितना मिलेगा 100 divided by 15 अरल साल मुझे 6.667 पर्सेंट मिलेगा और ये कब तक मिलेगा 15 साल तक तो आपको याद होगा स्टोब करते हैं इसे को मुझे प्रेजरेंट ग्लियो में खीचते है और वह क्या करंगा आपको समझा बिता है मैंने नीचे solve किया था यह देखो 6.67% मुझे 15 बार मिलेगा into 15 किया मैंने 15 times करके और जो value निकाला उसको मैं as 0 से minus कर दूँ तो आपका ultimately answer देखो as 0 से different को minus भी किया यह तरीके से भी solution करोगे बट आप इस question में मत किजेगा क्योंकि जो given में information है वो इस प्रकार नहीं दीवनी है तो यह आपको मैं allow नहीं करूँ आप बुले sir याद करना पड़ रही है याद करना पड़ रही है याद करना पड़ रहो पाई नहीं आप यह समझे जाना real option का black souls model में real option का black souls model में different सीधा as 0 से minus नहीं कर दूँ जैसे हमने इस नमें ERT वैसे आर माइनस डी सीधा परसेंटीज है आर भी परसेंटीज में रहेगा डिवरेंट भी अपने परसेंटीज में निकाला है आप सीधा माइनस यहीं पर करते ना बात करते तो आपको क्या करना है एलन एज जीरो बाइए लेने है और माइनस डी करना इंट्रेस में डिवरेंट माइनस करते हैं तो फ्यूचर में भी दिखा था वैसे आर माइनस दी पहले कर देंगे पर्चेंटीज में माइनस कर देंगे प्लस सीम फॉर्मूला पॉइंट पाइफ सिग्मा स्कॉर सी सिग्मा रूप सीम फॉर्मूला मैंने लिग के जामुचकी किया ताकि आपको दिमाग में चल जाए तो बस यह वाला ध्यान रखता है यहां पर देखिए इंट्रस रेट मेरा 7.8% है यह नहीं 0.078 है उसी में मैंने डिवरेंट को माइनस कर दियो 15 टाइमस भी हो चुका है तो यह डिवरेंट एक साल का यह है और इंटू 15 टाइमस कर दिया इंट्रस रेट भी एक साल का 15 टाइ कि डीवन डीटू दोनों की वेलू निकालोगे अब मुद्दा क्या पते हैं यहां पर यहां पर डीवन तो आपका आगया 1.2315 तो मैं डीवन कैसे लिख सकता हूं पता है एंटीवन लिखूंगा एन 1.2315 और डीटू कितना है पता है डीटू नेगेटिव आ रहे हैं तो मै अंटीटू कैसे लिखूंगा एन माइनस 0.7735 इसको पता हम कैसे लिख सकते हैं यह वाले को मैं ऐसे भी लिख सकते हैं एन माइनस 0.7735 जाएं फ़े लिखूंगा फट माइनन सब hole न की पॉप लिख जाएगा 0.7735 तो यहां पर डेके N-.7735 को में लिख सकते हो 1-N.7735 तो यह सारा चीज़ जो जरूरी चीज़े मैंने बता दिया अब इस हिसाफ से आप D1, D2 से ND1, ND2 निकालोगे अब KETTable का साहरा लेकर Interpolation करके आप निकालोगे आपर तो यह करके आपने निकाला और finally फिर आप patent की value जो call option की value का formula होता है S0 into N-D1 और exercise price जो है उस पर ERT लगाती है into N-D2 लेकिन आप धिहान रहे S0 आपको adjusted वाला लेना है याद आया कुछ adjusted वाला आपको S0 लेना पड़ेगा अब बोलोगे सर वो तो पहले से लिया हुआ नहीं हमने यहाँ पर क्या क्या था यहाँ पर S0 gross वाले लिया था बिना dividend minus क्या हुआ और D यहाँ से adjust कर दिया था यहाँ से भी कर सकते वो तरीका अलग है बट वो मैं मना कर रहा हूँ लेकिन यहाँ पर भी तो आपको पोई S0 जो है न वो नेट वाले लेना पड़ेगा तो इसमें से दिखे डिवरेंट हटा रहा हूँ है डिवरेंट आपका क्या होगा इडिवरेंट आपका एक साल का इतना है तो पंद्रा साल का कितना हो इए एक साल का डिवरेंट 6.67% मैंने इन्टो 15 तेम्स कर दिया EDT कर दिया मैंने तो इस प्रकार मैंने निकाला 16.67 की 1.0005 आया अब आपको मैं दिखा तो इन्होंने गिवरेंट में क्या दिया होगा इन्होंने गिवरेंट में E1.0005 ये भी गलत क्या होगा ये E-1.0005 इनको देना आता ये उसकी वल्लू है माइनस ये देना भूल गए ये E- की वल्लू है ये देना भूल गए मैंने चेक कर लिया ये उनकी गलती है तो अब देखिए हाँ पर अगर S0 by EDT S0E हो गया EDT की वल्लू ये है ये आ रही है मैं divide by E-1.0005 को पता कैसे लिख सकता हूँ मैं मैं into इसको numerator में अगर में ले जाओ ना तो ये E-1.0005 आजाएगा मतलब ये तो denominator में denominator को अगर आपको numerator में लगाना है तो आप power minus हो जाएगा वोई same numerator को denominator में लिखे जाना है तो power में minus आ जाएगा तो यहाँ पर आप देगे 16.7 divide by E-1.0005 है ना इसको बैसे लिख सकता हो 16.7 into E-1.0005 और ये तो ND1 की value है और इधर X वाला जो value आएगा उस पर ND2 लगा कि आप कर लोगे आपको ये question practice करना पड़ेगा और किसी को अगर आई नहीं रहा पहले किया हुआ नहीं तो डेटेल्ड वाला वीडियो यूटूब से देख लेज़ेगा हमाँ पर solve किया मैंने अभी तो उतना time है नहीं solve करने का तो यहाँ पर मैं फिर repeat करो dividend percent में निकालना 100% 15 साल में मिले रहा हर साल cash flow वही dividend है हर साल का cash flow dividend है तो हर साल का dividend होता है 6.67% तो मैं क्या करूँगा R से ही minus कर दूँगा 6.67% जो है R से minus कर दूँगा और ऐसे करके D1, D2 निकाला फिर N, D1, N, D2 निकाल लिया यहाँ पर N, D1 नेगेटिव आ रहा है पर क्या है यह दिमाग खराब कर दिया यसी दिमाग खराब करने वाला question ने उपाई नहीं बट मैं मुझ में यह मान के चलता हूँ कि आप लोगों ने साथ एक बार कर रखा होगा जिसने एक बार कर रखा वो उसको अच्छे दर समझ में आगी है जिसने नहीं कर रखा वो उसको समझ में नहीं आएगा आप एक काम करना न ब्लैक सोल्स प्रतीक जगाती मानना यूटूब में मिल जाएगा उसमें सारे ब्लैक सोल्स के question में ने कर आए किसी को कुछ सोड़ा वो समझना इसमें और मैं समझा दूँ वहापर तुम्हेंने अलग alternative way में पर कर वा है तुम्हें difference बता दे रहो आप देखो हमने पिछले वाले question में क्या किया था और यही adjusted stock price हमने क्या किया था यहाँ पर भी लिया था इस question में हम क्या कर रहे है दी वन निकाल दे समय तो हम आर से सीधा dividend को minus कर दे इसलिए यहाँ पर adjust कर रहा नहीं हमने पर नीचे तो 0 में आपको adjust करने ही पड़ेगा यहाँ पर आप EDT लगा के present value में खीच रहो और सभी को present value में खीच रहो सब भी dividend को present value में खीच के निकाल रहे हैं तो आप S0 में से dividend निकाल रहे हैं समझ में आया तो dividend निकाल ले पर आपका इतना ही आ रहा है इसको मल्टिप्ल है करें सिक्स पॉंट सम्थिंग जो वही आएगा आपका S0 का adjusted वाला जो कि पैसे भी निकाल सकते हैं किसी वीडियो में थुरा detail कर दीजें नहीं अब पॉसिबल नहीं है अच्छा बदा रहो मैं आप कि S0 में से मुझे मुझे曲 करना चाइए कि नहीं करना चाहे मुझे इतना बता ही है सो नधिम hair day और मुझे स्टोख प्राइस जो थे एडजस्टेड लेने और माइनस hice करना चाहिं अब यह पिल स्कारते है कि अग्छर Dao जो क्या करना चाहे हों अगर हम मुझा करते深 तो इन्ट्रेस जोडते हैं तो इन्ट्रेस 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 इन्ट् इंड्रेंट जोड़ूंगा तो इस रो में डिवरेंट जोड़ूंगा तो इड लिखूंगा मुझे जिरो में इस रिइन फिल टी लिखूंगा षोवीजर एसडिवुड Newton नदे है कितने साल का इदिवनेंट निकालने हैं तो मैंने किया कि एस 0 मेरा कितना है 16.7 15 साल का डिविन निकालते एक साल का डिवरेंटन है जिरो i6 6 7 6.67 इंटू 15 साल मैं कि 16.67 डिवाइट बे कितना आएगा ुसुतुसु त। 1.2385 य E 1.2 05 इस चिंटा अब 16.7 इंटु E माइनेस 1.290 फाइब में लिख सकते हूं। और इसकी वेल्लू दी भी एक कॉशेमं मी ४ॉष माइनेस 1.035 दी बी जितना 0.367 6.1405 यह अगर आप देखो कि तो स्पॉर्ट प्राइस यह आपका स्टो एडजिस्टेट एजिरो यह जो मैं आपको बताना चाहता हूं और आपको पता है हम चाहते तो यहाँ पर R-D ना करते वे सीधा S0 में 16.7 लियाता ना 16.7 की जगा पे हम चाहते तो सीधा यह वाला ले सकते हैं इस पॉन one four zero five ने जो की adjusted as zero है थो हम ले सकते थे चाहते तो बट मैं आपको recommend नहीं करूंगा क्या पता आपको आपको card दिरूर से प्रेक्टिस कर लेने कोशिए है। दिरूर से यहाँ पर मैं आपको सिंपल सी बात बता रहा हूं यहाँ पर मैंने मंच में कच्छी हो गया। प्रैक्टिकल में सान्ती मिली प्रियाजी डिटेल वीडियो में है आपको कुछ नहीं करने लेक्स तोल्स प्रतिक जगाती माणने उसमें सारा मिल जाएगा कि दिखा भी सकता है कि वाद करना कि दिखेंगे सेकेंड वाला दिख रहेगा है जो सेकेंड वाला दिख रहा है ने टेन के व्यूज दो गंटी का इसमें मैंने ब्लैक सोल्स के सारे कुछिन कर रहे हैं अच्छे से करवाए डिटील में समझाया है पुलो दिख रहे हैं यह वाला है यह वाला है यह कोशन सॉल्फ कर रहे हैं ले क्लिक के सॉल्फ करवाए दिखेंगे आप लोगों को नहीं आएगा तो पहले से दिखाया हुआ है पॉइंट ब्लैक सोल्स का कुछिंग कर रहा है मैंने इसका पॉइंट डबल जीओ डबल वन प्लस पॉइंट और वो जो रियल उप्सन है न उसका भी वीडियो है यह दिखें इंट डॉप्समें भी मैंने आपको सारी ऊप्सन के कोशेंट सब कुछ कराए हुए इस अब लेलन घ्राइब कर देंगर्दिक ब्रेक करकी जैसे यह भी ब्रेक करकी अलग अलग दिखाते हैं तो बार वह ऐसा दिखा देना ताक्या आपको नंबर अच्छे परस्ट यह नहीं वाव इसा तो नहीं होते हैं कि कई बार दिखता हूं वीडियो अपनी भी कुछी फूरेंट लिए कि कि अपने वाला खूल लिए हमने कि अपना वाला खूल लिए इधर आपके चैट भी अब दिख रहे होंगे कि अपने वाला खूलोग अदो आपके चैट के दिख रहा हूंगे इस यह एक है तो बूलिए क्या मैंजा लिलिये मैंने तो अब क्लास ओबर निए थियोरी कराने है ठोटा सा ब्रेक लेके करते हैं एक क्षिक्टास मतलब पुर्द समुझे रिफ्रेस्मेंट चाहिए आदा गंटा ब्रेक लेंडू है आवहाजिसा जीक्तम सफ़ गां आदा गंड़ा कब देख लेते हैं अब पर इचीद मत बनों सर क्या क्या बोलते हो आदा गंड़ा कब देख लेके करेंगे कि दस में होगा चलो 25 मिनिट का ब्रेक लेते हैं चाय ब्रेक पंदरा मिनिट डी चलो 20 मिनिट का ब्रेक लेते हैं अधा गंटा चलो 20 मिनिट का ब्रेक लेते हैं तब तक मैं क्या करता हूं पता हमें अपना स्ट्रीम रोग दूँगा यह तो अन्नेसेसरी वह रिपॉर्डिंग में भी जाता है नहीं कोई मतलब नहीं कि अधान आपका नमारा बेस्मेट का अब चलो ठीक है 20 मिनिट का लेते हैं तैंटीं 55 वेश्य पंदरा में मिलते हैं कि अधिक है कि अच्छे बच्के 15 में मिलते हैं थ्योरी स्टार्ट करेंगे दे कि अच्छे लोग फोल हटा देता हूँ कि अच्छे हम करेंगे भी हैं बहुत चाहिए ग्रीक ऑप्सिंस ऑप्सिंस ग्रीक हो गया एक्जोटिक ऑप्सिंस हो गया वेदर डेरेविटेस एलेक्रिसिटी डेरेविटेस कॉमोडिटी डेरेविटेस त्यूरी करेंगे त्यूरी के पीडियाप मैंने अलग से आप लोग को प्रोवाइड किये कि तोरी का पीडियो वालक से प्रोवाइड किया में आप लोग कि अच्छों ट्वेंट्वेंट्वेंट्य मिनिट्स में आता हूं ठीक है के बच्के पंदरह मिट में रिजूम करेंगे चुछी झाल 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 चलिए यह थोड़ा सा तकान हो गया थै इसलिए एच्छे पंद्रा में आने वाला तब पांच में ज्यादा लेट गूँए पाफ करना में तो पैसे पढ़ रहे हैं न ठक जाते हैं को अलग से पीडियोग था आपको अल्रेडी टेलीग्रा में मिल चुका है ना अब जैसा है वैसे पढ़ते हैं अब करें स्टार्ट आप लोग पूलो करें सुरू करें से क्यूरिटी वैल्यूशन लास्ट ट्रेम कर रहा था ना कर लो कि विडियो वफर हो रहा है कैसे कि इंटरेट में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है तो मेरे खाल से को दिक्कत नहीं होना चीए में तो बात करें तोियोदि का चेल्य तैर्ट करें तो ड्रीट इस थीओरी के अंदर में क्या क्या पढ़ाने वालों को सबसे बढ़े औप्सन ग्रीक्स पढ़ाऊंगा मैं आपको प्र लोग को अंदर एक क्रेडिट डेपौल्स वह पढ़ाऊंगा अब लोग को फिर इसके बाद आप लोग को पढ़ाऊंगा मैं वेदर डेरीविटिक्स और फिर है commodity derivatives यह सब आपको मैं पढ़ाने वालों बहुत इजी है रेखें यह लॉप्सन तो पढ़ाया है वह बस आप कुछ से गोत्रू करोगे समझ में आएगा सारा ची बस एक पर गोत्रू करवा दूँगा मैं आपको फूरी जो तो यह commodity derivatives सच बता रहा हूँ और साथ-साथ आपने exotic option थोड़ा सा इसमें हम टाइम लेंगे उसके बाद सची बता रहा हूँ फटावट हो जाएगा सच बता रहा हूँ जूटनी बोलूँगा मैं आप लोगे के पार रुपना बचाए तो रहो गया अब चली स्टार्ट करते हैं कि लगए बहुत अराम से हो जाएगा और सबसे पहले पहले सब्सक्रार बात करें वह आपने वालव की जो पॉट्ट ऑप्सन की वैल्लू है वो पॉन से ऐसे से फैक्टर से जिसे वह एकट करते हैं उपसन की वैलू बदलती है तो डेल्टा गामा वेगा यह सब ठीटा यह सब की वज़े से आपका ऑपसन की वैल्लू में में इंपक्ट आता है उप्सिन के प्रीमियम में आपको समझाऊँगा सबसे पहले मैं आपको डेल्टा समझाऊँगा इसने मान लीचे आप एक्तम यहाँ पर मुझे साथ साथ है ना रफ पेज़ भी चाहिएगा काम करता हूं किसी के बीच में डाल लेट कर तूंगा तो वह हैंग होगी है क्या है आप एड़ होगी है काम ही नहीं कर रहा है पर अब तो फोन कर रहे हैं लों बार बार क्लास में उन्हों कोई important matter है हाँ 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 ठीक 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 तो यहां पर आप देखिए मेरी बात यहां से सुने डेल्टा का मतलब मैं आपको यह समझाना चाहिए तो माल लीजे फूर इग्जाम्पल स्ट्राइक प्राइस है निफटी का थोड़ा सा तो समझाना पड़ेगा निफटी का स्ट्राइक प्राइस आपने ले के रखा फिफ्टिं थाॉजन और आपका फिलाल स्टोप प्राइस जो चल रहे है प्राइस जो चल रहा हो वो चल रहा है 14,000 आप बताएं क्या यहां पर पॉल ऑप्सन इन्द मनी है एड़ मनी की आउट ओफ दा मनी मैं आपको रिपेट करके यह समझारे रहा हूं आउट ओफ दा मनी का मतलब यह होता है कि कॉल ऑप्सन जो है वो करेंडली लैप्स होने के सिच्विशन इन्द मनी मत जहां पर प्रेस और स्टोप रहे से तो यह है निए इन न मनी यहां पर देखिया आप 15,000 की ऊपर में कॉल एक्साइज होगा अभी तो सहर का प्रेस कि तना 14 और मान लिजा आपने प्रीमियम यहां पर दिया है कॉल प्रीमियम आपने दिया 20 रुपीज का या 40 रुपीज ले दे तो 40 रुपीज का आपने कॉल का प्रीमियम दिया आपर तो यहां पर हमें साफ दिख रहे हैं कि यह आउट ओफ दा मनी है अब अगर मान लो फूर एक्जामपल 14,000 से यह अगर 14,100 हो जाएगा तो कौन सा आप तीर मालोगे कौन साब जंडा कार लोगे बताईए जैसे मान लीचे क्रिकेट मैच के अगर हम बात करें क्रिकेट मैच में मान लीचे आपको एक तीम है मान लीचे आपको 500 गा टार्गेट दिया गया अब 24 छक्के मार भी दोगे तो उससे थोड़े ना जीत जाओ गया मतलब कहने का मतलब यह कि अगर अभी करेंट निफ्टी प्राइस 14,000 है और आपका कॉल ओप्जन का स्ट्राइक प्राइस 15,000 है अगर मान लीचे यह 14,000 से बढ़के 14,000 वन रेट हो गया तो यह 100 से अगर बढ़ जाएगा तो कि आपका कॉल प्रीमियम भी 100 से बढ़के 140 हो डेल्टा क्या रोल प्लेई करता है डेल्टा आपको बताएगा कि अगर आपका प्राइस में चींज आएगा तो उससे कॉल ऑप्जन में कितना चींज आएगा उसके लिम डेल्टा का इस्तमाल करते हैं और यहां पर जैसे मैंने लिखा हुआ भी यह जो डीपली आउट प्रेमियम में कोई भी चेंज नहीं आएगा तो अगर प्रेमियम प्रेमियम में कोई भी चेंज नहीं आएगा 40 का 40 रहेगा यस यह 40 का 40 रहेगा क्यों क्योंकि आपका देखो 14,000 से कर यह 14,000 वन रेट भी होगे तो कोई बड़ी बात नहीं है 16,000 बहुत दूर है तो ऐसा सिचुएशन में इसका डेल्टा जीरू रहेगा मतलब अगर आपका निफ्टी में बढ़द भी होगी अगर आपका वैसा सिचुएशन में आप्सन का प्राइस कुछ खास बढ़ने वाला नहीं लेकिन जैसे जैसे वह एट दा मनी की तरफ आते जाएगा जैसे माल लिजा फॉर एक्जामबल प्राइक प्राइस आपकर मैं राफ में समझा रहा हूं बस आपको माल लिजा आपका स्ट पता है इसका डेल्टा फिर चेंज होके ना डेल्टा पॉइंट थ्री हो गया माल लिजा तो ऐसे सिचुएशन में आपका जो कॉल प्रीमियम हो कितना बढ़ेगा पता है 100 पॉइंट निफ्ती बढ़ा लेकिन कॉल का प्रीमियम जो है वह हंड्रेट का 30 परसेंट ही यहनी 30 पॉइंट से अपका पॉइंट से आपका प्रीमियम बढ़ेगा या मनलो अगर आपका डेल्टा 2 एंट अपोइंट से कॉल प्रीमियम म बढ़ेगा तो chang word कार्व comments कितना सितना बढ़ा है तो का पर निर्वर करता है कि आपको option कितना बढ़ेगा और वही अगर मैं आपको बढ़ा दू अगर call option at the money है तो यूजवली उसका डेल्टा 0.5 के नस्दीक में रहता है और वही अगर मान लिजे deeply in the money होता है ना तब ऐसे situation में वन होता है जहां पर आपको लगता यस आपका यह एक्साइज तो हो गई तो वहाँ पर जब deeply एक्दम दूर एक एक्साइज की situation में जैसे एक और एक्साइज ले ले दूँ जैसे मान लिजे आपका strike प्राइस हुए है वह फिटीन धाउजन है और आपका स्टॉक की प्राइस जो चल रही है निफ्टी की प्राइस जो चल रही है वह 16 धाउजन चल रही है तो यह तो deeply इंदमनी है पत सकता है इसका डेल्टा तो अगर कॉल ऑप्सन की जो कॉल ऑप्सन की जो वल्लू है वह पहले मान लोगर हंड्रेट थी तो और हंड्रेट से ही बढ़ेगा 200 हो जाएगा वह यानि मुझे बस आपको यह समझाना प्रैक्टिकली समझाना मुझे आपको थियोरी बताना है आप आप बस इतना दिहान में रिखिए डेल्टा का मतलब क्या होता है इडिस देगरी टुविच इन ऑप्सन प्रैस मूँव इवन ए स्मॉल चेंज इन अंडरलेंग स्टॉक प्रैस इन इस्टॉक प्रैस निफ्टी के प्रैस में कितना बदला होगा जरूरी नहीं उतना से देल्टा है उसके हिसाब से बढ़ेगा तो यहां पर यह बस आपको ध्यान में रखना आइटिंग यह समझ में आना ची जैसे मैं आपर दिखा भी रहा हो एक एक एक्जाम्बल दिखा रहा हूं माली जैस सेवन डेस का कॉल ऑप्सन है करेंट निफ्टी 15,000 चल रहा है और आपने 15,200 के स्ट्राइक प्रैस में आपने कॉल अप्सन लिया है तो फिलाल आप देखें यह आउट ओप दा मनी क्योंकि 15,000 जो है यह पहले 15,200 को पार करेगा तब कॉल एक साइज होगा और इसलिए जबकि यह आउट ओप दा मनी इसका डेल्टा पॉइंट टू है और अ उस पर आपका जो डेल्टा है उससे मल्टिप्ला होगा 200 इंटू पॉइंट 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 निफ्टी जिरूर बढ़ा है बड़ आपका कॉल का वेल्यू जो है न वो 200 इंटू डेल्टा यानि 40 से कॉल का वेल्यू बढ़ेगा तो पहले जो 60 था वह आप 100 हो अब जब कि यह आपका हो चुगा देखे 15200 हो गया मतलब यह एट दा मनी हो गया तो बताई कि अभी पर डेल्टा पॉइंट टू रहेगा की बदल जाएगा आप मुझे बस इतना बताईए डेल्टा कि अभी भी पॉइंट टू रहेगा की बदल जाएगा जैसे जैसे वह इसे इंदा मनी के तरफ जाएगा डेल्टा भी चीज होते जाएगा तो अब देखें डेल्टा जो है पॉइंट फाइब हो तो आगे 15200 से 15500 हुआ आपका निफ्टी 300 पॉइंट बढ़ा तो ऐसे सिचुएशन में आपका पॉल का वेल्लू 300 इंटू पॉइंट पॉइंट ही से बढ़ेगा यynि 100 पॉण 50 250 हो तो यही चीज है डेल्टा यार्टा आपको यह बधा आगर स्टॉक की प्राइस या निफ्टी की प्राइस में चीन्ज होगा तो उससे आपका और देल्टा आप निकालोगे कैसे डेल्टा का फोर्मूलना जो भी आँपने ब्लेक सोल्स वही आपका डेल्टा होगी, तो डेल्टा आपको मैंने एकदम अच्छी से समझा दिया, गामा कुछ नहीं, गामा ये बताता है कि डेल्टा कितना rapidly कितना fast change हो रहा है, जैसे डेल्टा पहले 0.2 था, 0.3 हुआ, 0.4 हुआ, 0.5 हुआ, 0.6 हुआ, जैसे जैसे आपका option, out of the money से add the money, add the money से in the money की तरफ जाएगा, वैसे वैसे आपका जो है डेल्टा भी change होगा, तो गामा आपको ये measure करके बताता है कि डेल्टा कितना fast change हो रहा है, अगर किसी का डेल्टा fast change हो रहा है, तो that means what, volatility अच्छी है, तो इसलिए गामा ये बताता है, how first delta changes for small changes in the underlying stock price, यह गामा मत था, फिर आपका delta .5 हुआ, फिर .8 हुआ, तो जो delta का changes है न, .2 से .5 से .8, इसका measurement किया जाता है कि कितना fast ये change कर रहा है, उसे को गामा हो तो गामा clear हो चुका है, delta आपको clear हो चुका है, delta एकदम अच्छी से clear है, gamma भी एकदम अच्छी से हमारा clear हो चुका, delta मतलब, delta के basis में आपका call option का value change होगा, in response to change in stock का price, और gamma ये बताता है कि कितना faster delta change हो रहा हो बताता है, ये हमारा gamma हो गया, ये दो चीज हमने सीख लिया, अब थीता, थीता सिंपल सी बात है, जैसे थीता का मतलब हो था time decay, जैसे जैसे time expiry की तरफ जाता है, वैसे option की value गिरती रहती है, जैस दिनों तक, आपको मैंने call option दिया, 10 दिनों के अंदर अंदर आप ये call option को exercise कर सकते हो, अब जैसे जैसे time बीतेगा, वैसे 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 मेरा obligation खतम होता जाएगा, तो इसलिए जो option की value time के साथ-साथ गिरती रहती है, time के साथ-साथ कम होते जाता है, जैसे मालीजे मैंने आपको एक साल का free course दिया, एक साल आप फ्री में पढ़िए, तो जो मैंने option दिया, वो एक साल का दिया है, अब अगर मालीजे आप एक साल का time period का अगर वो option है, आप किसी को course बेचोगे, वो 10,000 रुपीस आपको दिदेगा, course बेचनेगा, लेकिन अगर आप 6 मिना के बाद उसको course बेचोगे, तो बोलीगा आप उसके पास तो 6 मिनी का option यूज करने का course, तो थोड़े न वो आपको 10,000 रुपीस देगा, इसका तो value कम होते जाएगा, तो थीता का मतलब होता है time decay, जैसे जैसे time par होता है, वैसे वैसे option की value गिरती है, वैसे वैसे option की value कम होती जाती है, that is what थीता, जिसको हम time decay बोलते है, जैसे महा लिए निफ्टी करेंडली 15 धाउजन है, और call option की value है 60 रुपीस, अगली दिन, निफ्टी स्टिल 15 धाउजन है, निफ्टी में कोई बदलाओ नहीं हुआ, पट फिर भी time decay की वज़े से, आपका क्या होगा, 60 call option जो है, वो गिर के 50 भी हो सकता है, 55 भी हो सकता है, 55 भी हो सकता है, उस सिकों थीता, बोलते है, तीता मतलब time decay, जैसे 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 वो option expiry की तरफ बढ़ेगा, वैसे वो उसकी value गिरती जाएगे, पिर आगया, वेगा और कुछ नहीं है, वोलाटिलिटी है, जिसे आप मेरी बाद ध्यान से सुनो, वोलाटिलिटी में कैसा समझाता हूँ, माल लेजी आपका निफ्टी जो है, वो मुझे दिखे रहा है, निफ्टी जो ना, 200 पॉइंट सी अप इंडाउन हो रहा है, यह 15,000 ज्यादा से ज्यादा 15,200 होगा, या कम से कम 14,800 होगा, इसमें वोलाटिलि कम होगी, तो उतना एट्रेक्टिम ही रहता है, और यहाँ पर अब देखे, दोसों की आपकी पॉइंट की वोलाटिलिटी आपको दिख रही है, तो अगर दोसों की वोलाटिलिटी में माल लो 20 का प्रीम होता है, माल लीजे फॉर एक्सांपल, वोही निफ्टी इलेक्शन वगेरा के टाइम में, 15,000 अगर हैं, तो यह 16,000 भी जा सकते हैं, और यह 14,000 भी जा सकते हैं, इसकी वोलाटिलिटी देखे बढ़ गए, पहले जो 200 की वोलाटिलिटी थी, अब वो 1000 की वोलाटिलिटी हो गई, तो वोलाटिलिटी क्या होई, पांच गुना बढ़ गई है, पांच गुना बढ़ गई है ना तो यह जो पांच गुना अगर volatility बढ़ गई है तो उस हिसाब से आपका option प्रीमियम जो पहले 20 से बढ़ रहा था है ना 200 की volatility में अब यह option premium 100 से बढ़ेगा 100 से change हो तो vega वही बताता है जैसे आपको vega दिया हो और रहेगा कि 1% volatility में change होने पर आपका vega है 2 मतलब 2 रुपीज का premium बढ़ेगा जैसे 1% volatility बढ़ेगा premium आपका तू रुपीज से बढ़ जाएगा इसका भी example है मेरे पास आप देखें आपर यहाँ पर आप देखें मान लिचे call option की value है 40 रुपीज फिलाल वेगा है 2.5 वेगा 2.5 आपको दिया हो रहेगा इसका मतलब क्या पर तब वेगा 2.5 मतलब 1% volatility पढ़ने से आपका 2.5 से premium बढ़ जाएगा और 1% volatility घटने से आपका 2.5 का premium कम हो जाएगा जितना volatility उतना ज्यादा premium यह समझ में आ रहे है तो volatility मान लो 15% है अगर volatility 15% से 16% हो जाएगी न तो वेगा जितना आपका वेगा 2.5 1% में 2.5 वेगा है तो आपका premium जो 40 है ना 40 से 42.5 हो जाए और अगर मान लिचे volatility आपका 15% से 20% हो गया 5% आपका volatility बढ़ गए तो ज्यादा volatility मतलब ज्यादा पैसा ज्यादा पैसा मलें ज्यादा प्रीमियम लिया जाएगा आपसे तो फिर आपका premium जो इना 40 प्लेस 2.5 इंटु 5 तैंक यह 52.5 का premium हो जाएगा मतलब आप यह समझ जाए किसी भी stock या index में कितनी ज्यादा volatility होगी उतना ज्यादा उसका premium होगा क्योंकि volatility ज्यादा होना ही चाहते option holder चाहे वो put option holder यो call option holder हो तो volatility ज्यादा मतलब premium ज्यादा और vega क्या कहता है vega मतलब vega की जो value है वो यह कहता है कि 1% volatility में change होने से आपका premium में कितना change आएगा तो अगर यहाँ पर vega 2.5 लिखा होगा यह यह कहता है कि 1% volatility बढ़ा तो vega यानि premium 2.5 से बढ़ेगा 1% volatility घटा तो premium 2.5 से गिरेगा तो क्या यह clear है तो अभी तक मैंने चार point आपको पढ़ा है delta आपको एकदम अच्छी से समझा दिया कि अगर आपका stock price है निफ्टी में change होगा तो आपके option में कितना change होगा delta से multiply गरके पता चलेगा gamma है क्या delta का changing how fast delta is changing delta of the delta वो gamma हो गया कितना मतलब time decay time जैसे जैसे बीतेगा option की price गिरेगी value of option गिरेगा वेगा मतलब 1% volatility में change होने से आपका premium में कितना change होगा वह वेगा है वेगा अगर 2.5 है मतलब 1% volatility बढ़ेगा तो आपका premium 2.5 से बढ़ेगा 1% volatility कम होगा तो premium 2.5 से कम होगा यह वेगा है और रहो रो क्या हो गया पता है अगर risk-free interest rate जो है इसके इतना कुछ खास रोल नहीं रहता है risk-free interest rate अगर आपको 1% से बढ़ेगा तो आपको option कितना से change होगा उसको आरेचो बहते है आरेचो इंडिकेट एपसुलूट अब कि हम exotic options की तरफ जा सकते ध्यार यह जो एक्षेंज में ट्रेड नहीं होता है यह और दा काउंट तरफ आपस में कर सकते हो एक दूसरे के सब एक्षेंज में इसका ट्रेडिंग नहीं रहता है यह प्रकार से क्या होगा पते जैसे एक्षेंज में बहुत सरे डिकोरीशन कर दिया जाता है क्या क्या हम सुनते चाई मेगी चामीन मेगी यह वह चीनी मेगी क्या क्या सुनते आज कलम वह उसको कचला कर देना जैसे अभी तक जो हमने option पढ़ा तो प्लीन वैलीन नॉर्मल ऑप्सन है अब इसमें क्या करें और यह इसलिए एक्षेंज में ट्रेड नहीं होता है आपस में आप कर सकतो ओवर दा काउंटर एक्षेंज में ट्रेड नहीं होगा आपको बस में अच्छे समझा दूंगा अपको पूर अच्छे समझ में आ जागा जागा ज्यादा टाइम हम इसमें नहीं लगाएं हाँ एक्षोटिक वेजिटेवल्स है ना वह कभी कबार खाते ना और जैसे खाने में हम देखते ना आज क्या क्या निकल गया मैं देखता और कुछ नहीं नोटन की बाजी जैसे आप उनको भी बोल सकता हूं हमारे रंविर सिंग को वह भी एक्जोटी कुछ भी कपड़े पहन लेते हैं कुछ भी खड़ लेते हैं तो यहां पर आप देखे एक्जोटीक ऑप्सन जो रहता है इसका स्ट्रॉक्चर कॉंट इसका इ तो मैंने पता हैं मैंने के बाता हूं हो रिलाइंस का बट मैं अभी नहीं बताने वाला कि मैं call option लोंगा कि put option लोंगा वो मैं माली जी एक मेने के बाद बताऊंगा या देर मेने के बाद बताऊंगा वो pre-decided रहता है pre-determined रहता है यानि कहने का मतलब three months का option में खरीदूंगा और उसका strike price ब्याइब हो चुका है दिए के strike price कौन से strike price में खरीदूंगा वो भी decide बट यह decide अभी नहीं हो रहा कि call option खरीदूंगा कि put option खरीदूंगा वो में एक मेने के बाद या देरी प्रवाइट से राइट वाइर तो डिसाइड वैदर पर राइट दिया जाता है ऑप्सन बैर को चूज कर सकता है कि उसे कॉल ऑप्सन ची की पूट ऑप्सन ची वो भी बाद में पॉंट्रे करने के बाद में लेकिन वही मैचुरिटी से पहले तो आप समझ रुभिया पर एक को कमपाउंड ऑप्सन यह विर्वे चलो अच्छी है जीज़े जैसे मान लीजे फूर इग्जामपल आपका रिलाइंस का सेर्स है ठीक है रिलाइंस का सेर्स आपका त्री था हो जिनकर इस पर कॉल ऑप्सन है कॉल ऑप्सन की प्रीमियम जो है वो मान लीजे 150 रुपीस है तो मैंने क्या क्या बता है मैंने रिलाइंस का सेर्स का कॉल ऑप्सन ले लिया मतलब क्या जैसे जैसे रिलाइंस का सेर्स बढ़ेगा कितना ज्यादा बढ़ेगा उतना मुझे प्यॉप मिलेगा बट मैंने रिलाइंस का सेर्स का कॉल ऑप्सन ले लिया मैंने कॉल ऑप्सन क पे call option ले लिए अगर ये 150 call option की भी तो value change होती रहती है अगर ये 150 से 190 हो जाएगा तो 40 रुपीज का मुझे pay off मिलेगा अगर ये 150 से 250 हो गया तो मुझे 100 का pay off मिलेगा मतलब क्या मैंने रिलाइंस के सहर पे call option लिए नहीं मैंने रिलाइंस सहर के जो call option है उस पर मैंने call option लिए तो इसे मेरे क्या और अब प्रीमियम मेरे खम लग रहे है और मेरे इस option में जो चींज आएगा उतना चींज मुझे pay off मिलेगा इसी को हम कहते हैं compound option मतलब option और option के ओपर हमने option लिए औ और यहां पर underline के option ही आपको तो यह आपको क्लियर चूजर option देखो नाम से याद रहेगा आपको चूजर option मतलब फुट या पॉल चूज कर सकते हैं compound option मतलब option on option बात खतब barrier option भी अलगी प्रकार कीजिए barrier option में मतलब मान लीजिए for example strike price है 200 जिस पर हमने call option लिए ठीक है strike price है 200 जिस पर हमने call option लिए और हमने एक पता है क्या लगा दिया एक barrier लगा दिया जिस पर activity का price मान लीजिए 240 का barrier लगा दिया अब आपको बता है मान लीजिए for example आगे जाके maturity में अगर share की price हुए इक बात बता हो maturity में share की price हुए न अगर 220 हो जाएगी तो बताए क्या आपको pay off मिलना चाहिए आप बोलोगे यह सबको pay off मिलना चाहिए 200 आपका strike price था अगर 220 maturity में share का price हो जाएगा तो आप बोलोगे ना कि 20 रुपीज का आपको premium मिलना चाहिए पट इसमें पता है क्या एक feature लगा दिया एक barrier लगा दिया बोला कि एक barrier यह 240 को एक बार hit करना पड़ेगा जब तक यह 240 को एक बार hit नहीं करेगा तब तक आपका option activate ही नहीं होते है मतलब माल लीजे यह आपका सहर जब आपने option खरीदा था तब एक बार यह जाके 240 को बस चू के आजाए क्यों के वापस गिर जाए 220 में आजाए आपको मिल जाएगा लेकिन अगर यह एक बार भी उसको चुआ भी नहीं है तो यह option activity नहीं होगा मतलब यह option तब ही एक्टिवेट होगा जब यह 240 को टच करके आए एक बार टच करके आजो 240 को उसके बाद अगर 210 भी हुआ तो 200 से 210 का डिफरेंस 10 रुपीस मिल जाएगा 200 से 220 का डिफरेंस 20 रुपीस आपको मिल जाएगा यह कहने का मतलई normal option ही एक all option बस इसमें एक barrier लगा दिया गया एक ऐसा पॉइंट लगा दिया गया जिसको आपको टच कर क्या वह अगर इस प्राइस को टच करेगा तभी आपको मिलेगा अधरवैस अपको नहीं मिलेगा अगर मालीजी एक बार भी 240 को हिट नहीं किया है तो भली यह 220 230 हो जाए आपको नहीं मिलेगा आपको ऑप्सन एक्टिवेट ही नहीं हुआ आपको कुछ भी नहीं मिलेगा तो यह हो गया barrier option binary option बहुत ही simple सी चीच है binary option मतलब क्या आपको पते है मैंने आपको बोला कि सोन देख कल बारिस आएगी तो तू मुझे 500 रुपा दे देना नहीं आईगी तो मत देना मैं तुझ मैं तुझ आपको बोला मैं तुझ यह तुझे रुपीज दे रहा हुँ अगर रिलाइंस का सर लुदे हिट कर गया तो तुमुझे दे देना 50 रुपे नहीं कि तो तुमुझे बन देना कुछ भी लिए अपको डिफरेंस वगेरा नहीं मतलब आपका जो आपका प्री तो यह हो गया binary option तो अभी तक मैंने चार पॉइंट पढ़ा है चूजर option की चूज कर सकते हो बाद में expiry से पहले कि आपको call option ची की put option ची compound option option में अपने option खरीब है barrier option एक point है उसको hit करना पड़ेगा उसके बाद ही option एक्टिवेट होगा option क्या होता पता है यहां पर maturity में जो आपका प्राइस है वह माईनी नहीं रख जैसे मान लीजिए फोर example यहां पर भी मैं आपको example समझात हूँ exercise प्राइस है पॉल का exercise प्राइस है आपका मान लीजिए 200 ठीक है और आपका maturity में stock का price हो गया 250 तो नियम से call exercise होगा और आप बोलोगी कि 50 रुपीज का payoff मिलना चाहिए यह तो बोलोगे 200 के strike price में हमने खरीदा था call अब ही 250 हो गया है तो 50 रुपीज का payoff मिलना चाहिए पट इसको consider नहीं किया जाते है इसको stock price consider नहीं किया जाते है पिछले जितने दिनों का मालीजे 10 दिनों का था तो दस दिनों में जो अलग अलग प्राइस होए उसका average लिया जाया मालीजे आवरेज प्राइस जो है है वो मालनी जए 230 है पिछले 10 दिनों का अगर 10 दिनों का call option है तो पिछले 10 दिनों में जो अलग-अलग price हुए उसका average उसका average मालनी जए 230 आया तो आपको pay off जो है न उतना मिलेगा कितना मिलेगा आपको 80 रुपीज pay off मिलेगा मतलब maturity में क्या price है वो महिनी नहीं उसी को कहा जाता है Asian option Asian option Asian से ऐसे याद रहेगा इंडिया है पाकिस्तान है बंगलादे से चाइना है है ना तो यह सब country सबको consider करना होगा एक को तु नहीं कर सकते तो सबका average तो इस तरीके से याद रख लोगी इस याद आ जाए एसिया मतलब इंडिया पाकिसा सबका average इन्हीं जितने अलग अलग प्राइस है उसका average उसको बोलेंगे Asian option तो binary option clear है Asian option clear है बर्मूड ऑप्सन तो एकक्तम सिंपल है यादि मैंने आपको समझाया था आज ही American call option option American food option उसमें आप कभी भी exercise कर सकते हो माली जिए 3 months का आपने American call option खरीद है 3 months का तो आप कोई भी दिन उसको exercise कर सकते हो first day second day third day fourth day कोई भी दिन exercise कर सकते हो आपको intrinsic value मिल जाएगा difference amount मिल जाएगा लेकिन European option में maturity में exercise होता था तो यह दोनों का मिलन है बर्मूडा बर्मूडा बोलता है कि मालो 3 months का call option है तो आपको हर दिन तो नहीं देंगे American call option तो यह है नहीं यहां कर डिन सकते हैं हर 10 दिन में आप निवर्मूड है हमें काम कर सकते हैं हर दस दिन में हर 10 को प्राइस रहेगा उस दिन आपको मूखा देंगे उस दिन आप चाहों तो एक टो यह क्या purely american option वहा नहीं यह नहीं American है नहीं यूरोपेन उसके बीच में तो दीखे बर्मूडा option में compromised हो रहा है American और European के बीच में इस एक सर्थिक्टेट टु सर्टेन डिर्स हर दिं तो ही कुछ को सर्टेन डेर्स में हम आपको excise करने को देंगे उसे हम बर्मूडा option कहते हैं बास्केट option बदा बास्केट option मतलब से समझ मारा बास्केट मतलब एक बास्केट के अंदर सोचो अप्वल भी है मैंगो भी है है ना और क्या हो सकता है पोमेग्रिनिट भी है बनाना भी है तो यह बास्केट गर मेरा आदर आभी है तो मैंने बुला अगर मेरा पूर्फोल्यो पाइब उपर जाएगा तो जितना उपर जाएगा उतना तू मुझे पैसा देना मैं पूर्फोल्यो में बॉल ना चाहता है उसको बोला जाता है basket option यानि value of option depends on portfolio instead of one underlying एक share पे मैं option नहीं ले रहा या index पे मैं आपसे option नहीं ले रहा मैं portfolio में आपसे option खरीब तो portfolio में जो change आएगा अगर portfolio गीरा तब call option lapse हो जाएगा अगर portfolio बढ़ा तो call option exercise हो जाएगा मैं जान मुझके call से समझा रहा हो सारा चाहिए हलाकि इसमें put option भी possible है बट मैं जान मुझके call के जरी आपको बस explain करो एक एक चीजों का मतलब spread option में क्या होता पता है दो sets ले लिए मान लीजे मान लीजे for example हमने ले लिया आरायल वर्सस टाटा कंसल्टेंसी सर्विसस तो हमने बोला कि इन दोनों की बीच में जो pricing difference रहेगा जितना spread रहेगा उतना आपको मुझे देना पड़ेगा हम तीन मैने में हम आपको premium देंकि जो मांगोगे तीन मैने में दोनों की बीच में जितना spread होगा उतना आपको दे premium दिया और मैंने बोला है कि इन दोनों के बीच में जितना difference होगा उतना आपको मुझे देना पड़ेगा तो आप मानलो for example thousand जो वो 11 रेड हो गया और 1200 मानलीजे 1300 हो गया तो अपका तो फरेक 200 कह रहेगा या फिर मानलीजे ऐसा हुआ कि thousand जो वो 11 रेड हो गया और 1200 भी जो भी 11 रेड हो गया तो spread तो कुछ बचाई ही निया आपका आप परता कब खुस होगे जब spread बढ़ेगा मतलब मानलीजे जो thousand है वो 800 की तरफ हो गया price और 1200 1500 हो गया तो देखो spread कितना आ गया 700 मतलब आप चाहोगे एक पूरा उठे जो उठा हुआ आप चाहोगे वो और उठे और जो गिरा वो आप चाहोगे और गिरो तब spread बढ़ेगा उसको कहा जाता है spread option मालब बरबाद को और बरबाद कर दो और आबाद को और आबाद कर दो यह होता भी पता है कहाँप ट्रेन वगेरा में जो train लेट होती है उसको और लेट करा दिया जाता है और जो train fast रहती है तो उसको बतो और आगे जो तुझे कहीं नहीं रोकेंगे तुझाते रहे तो वह इस प्रेड के लिए आप एक्जांपल याद रखेंगा train लेट को और बरबाद कर देते हैं और जो फास्ट उसको और फास्ट करवा देते हैं तो जितना spread उतना पैसा कमाओगे उसको कहा ज प्राइस इनीशले डिसाइडी नहीं हो मतलब जो call option खरी देंगे तो इक strike price पर खरी देंगे ना कि उस ट्राइक प्राइस के ओपर जितना जाएगा price उतना आपको difference देना पड़ेगा तो maturity मतलब मालनी चे-strike price आपका not decided strike price आपका decide इनी होगा portion mark रहेगा है ना और आपका मालनी चे-पिछले 10 दिनों में price जो है ना पिछले 10 दिनों में 10 दिनों का call option ने मालनी और 10 दिनों में price कितना आथा बता 200 हुआ 150 हुआ 170 हुआ 290 हुआ 160 हुआ 140 हुआ 220 हुआ 90 हुआ और कितना लेना है 95 हुआ 135 हुआ है ना और end में आपका maturity में आपका 135 हुआ है तो आपका maturity price 135 पे call option है आप बताएं कौन से strike price आप पसंद करोगे अब ले लो आप कोई भी एक strike price ले लो और उसके सबसें आपका settlement कर देंगे call option का कौन से strike price लेना पसंद करोगे पते कौन से लेना पसंद करोगी स्ट्राइक प्रेस 135 अभी maturity में है एंड में आपका 135 है हम इसमें से कोई भी strike प्रेस ले सकते कौल option के लिए आप पते कौन से strike प्रेस हम लेंगे करिशना ची ने 29 रुपेज डोनेट किया पर कोई जर्यत नहीं थी थैंक्यू सो मच फिर भी पताई ये क्रिशना ची का प्यार है ठीक है बताई वड़ा वड़ से आप पते कौन से लोग ये call option का जिसमें आपको सबसे ज़यादा फाइदा दिखेगा ओव्येस ली बातेon होता तो सबसे ज़यादा वाला लेते तो सबसे ज़यादा वाला लेना ताकि जितना गीर्योंतना फाइदा और call option में सबसे कम 90 यह होगा लुग बएक option तो आपको समझ मैं और मैचुरिटी डेट ऑप्सन होल्डर इस गेवने चॉइस तो चूज मोस्ट फेवरेबल स्ट्रैक प्रैस दूरिंग लाइफ टैम पुरे लाइफ टैम में आपको भी मोस्ट फेवरेबल स्ट्रैक ट्रैस ले सकते आप उसको लुक बेक बोला जाते हैं तो अब मैं फटा- एक्टिवेट करना पड़ेगा बैरेर मतलब वह बैरेर है उसको एक्टिवेट करो लेंगे अलग अलग प्रैस का अवरेज लेंगे जैसे इंडिया पाकेसान वगेरा समझाया था बर्मूडा ऑप्सन मैंने का नहीं यूरी पे नहीं अमेरिकन दुरू का बीच का अलग अल प्रफोलियों में आपने option खरीद है या put option या call option प्रफोलियों में खरीद है फ्रेड ऑप्सन दोनों के दो सेर्स क्या जितना spread उतना आपको पैसा मिलेगा लुक बेक आप मैचुरिटी डेट में लुक बेक करो पीछे जाके कोई भी बेस्ट जो स्ट्राइक प्रैस है उसक अगर आपको एकदम अचीज से क्लियर है तो credit derivatives में आ जाए कि credit derivatives बहुत ही सिंपल सी बात कि आजए इस बढलोगे रहे क्रिशना में मेरे अकॉन में डलवा दो मैं डाल दो 29 रूपी से आपके आतीर मालोगी तो उन्होंने प्यार से भीजर है अब भी मस्ति कर रहो मैं डाल दो आपके अकॉंड में यह बनना है वो तो नहीं मस्ति करोगे खाले अभी जी ज्यादा प्रैक्टिकल में फोकस कीज़े तोरी में बहुत ज्यादा फोकस मत कीज़े बहतर रहेगा आपके अच्छे के लिए बहुत में त्यूरी जैप्टर है वह कर लो प्रैडिट एरिवेटिस पढ़ाऊंगा ज्यादा अच्छा रहे है अच्छे लिए वैदर डेरिवेटिस पढ़ लें आपको बहुत सारी ऐसी कंपनी से तो वैदर की वज़े से एफट हो जाते है जैसे एरलाइन कंपनी आप सुचोगर वैदर बहुत खराब होगा मालीजे क कोई कंट्री है जहां पर वैदर साल में दस मेना खराब हते है तो कोई ऐसी कंट्री का वैदर इतना कhosराब है तो जोबी ऐस्त्रीम कंपनी है सब जूस कि कंपनी वह बरबान हो जाएगी रिलाइंस कंपनी olduğu के बहुत सारी कंपनी चाहते कि रिख देरिवेटिवamos लिसी में है अब airlines company को डड़ लग रहा है कि आने वाले टाइम में वैदर खराब होगा और वैदर खराब होने से उनकी उड़ेगी नहीं तो उनका बिजनस अच्छा होगा नहीं तो उनका नुकसान हो जाएगा तो वह क्या कर सकते एरलेंस company forward contract या future contract कर सकते हैं जहां पर वो क्या करेंगे agreement कर लेंगे दूसरे पार्टी के साथ में कि अगर कल को मान लिचे weather खराब होगा तो जितना weather खराब होने की वज़े से हमारा नुकसान हुआ है उतना आप हमें पैसा दोगे हैना option ले सकते option contract ले सकते कि मैं आपको premium दे आप थेरिए तो पैसे कमा लेंगे हम अपको पैसा देंगे तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं हाँ पर भेडर कर सकते हैं आपको एक्जाम में तो लिखने Alec छूरी कोशी नहीं आए गया तो देखिए आँ पर मैं पढ़ा देता है पर जो जो इंपोर्टन चीज़े वह लिखा हूं मैंने पर देखेंगे उनके फसल वगेरा सब खराब हो जाती है तो वह भी एफेक्ट होते हैं तो यहां पर अंडलाइंग एसिट किया पता वेधर का मेजरमेंट है जो वह योई है अंडलाइंग एसिट है और उसी को मैजर करते है जो भी ऑपसन राइटर होगा वो प्रीमियम चार पर यहां पर अपर यह और डेरिवेटी से वैदर करीजिव से प्रीमियम से प्रीमियम करेंगे इंकर सब्सक्राइब करें रिए करेंगा थे पर तो ने कंपनी ने option खरीद लिए वेदर का अगर वेदर खराब हुआ तो जो पार्टी के साथ उसने option खरीद है जो option seller से उसने option खरीद है वो उसको monetary benefit देगा अगर मान लिजे वेदर खराब वह तो यह वाला चीज भी आप highlight करके रख दीजे अगर exam में question है तो बना के अराम से लिख सकते हो theory question नहीं आएगा और कुछ नहीं आएगा या फिर कोई मान लिजे ऐसा आएगा मॉडलिंग करने का भी कुछ खास जाधा तो यह आपको तीन को बस याद रखना जहां में क्या पता आपको चार पॉइंट के एंसी क्यू बना दे तो इसका एंसी क्यू आ सकता है चैलेंजिंग होता है आपका वैदर डेरिवेटिव आपका उसका प्राइसिंग करना उसका प्रीमियम निकालना चैलेंजिंग होता है due to this due to reliability of data forecasting of weather temperature modeling यह बस जहान में रखेगा आप यह वाला लाइन मैं स्टार देता हूं mcq के लिए यह यह वाला पार्ट हमने एकदम अच्छे से कर लिया तो आइधिंग वैदर डेरिवेटिव आपको एकदम अच्छे से क्लियर हो चुका है अब electricity derivative में वैसे कुछ होता है electricity derivative में प्रॉब्लम क्या आती पता है electricity में क्या प्रॉब्लम में electricity के प्राइस गिर जाएगी तो सरकार ने electricity का तारीव गिरा दिया तो 40 रुपेस कर दिया तो है वह अभी किसी के साथ already future sell कर देगा 55 रुपेस में contract कर देगा अब कल को प्राइस गिरेगा भी तो भी उसे फरक नहीं पड़ेगा उसे तो 55 मैं सोधा उसका हो जाएगा वह future sell कर सकता है या फिर और क्या कर सकता है वह option फुट ऑप्सन खरीज सकता है फुट ऑप्सन खरीज सकता है वह option के अंदर या फिर वह स्वापिंग भी कर सकता है आप मुझे फिक्स देना मैं आपको वैरीबल दू बतलब जैसे कि मेरा पॉस्टिंग पढ़ रहा है कितना 50 रुपीज पढ़ रहा है पर यूनिट पॉस् है ना वैरीबल दूँगा जो इस टाइम का प्राइश रहेगा और तूमुझे क्या देना देले की तो इससे क्या होगा पता है अब मेरा जो प्रोड्यूस क्या होगा है मार्केट में तो मुझे फूच्घरेगं में वैरीबल मिलँगए तो में आपको देर Chemical आ हैं मैं間ो explore म समझाता हूँ मालीचे मैं 50,000 यूनिट्स प्रोड्यूस करता हूँ और मार्केट में मुझे वैरियेबल ही मिलेगा बेचने पर जब मार्केट में मैं फ्यूचर में बेचूंगा ना तो सेल करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा वैरियेबल मिलेगा तो मेरा वैरियेबल इन्फलो होगा तो मुझे डर इसी बात का कि वैरियेबल इन्फलो होगा इसी बात का डर है मुझे फिक्स है तो मैंने एक स्वापिंग किया आपर मैंने किया कि स्वापिंग किया थर्ड पार्टी के साथ मैंने third party को क्या बोला कि तुझे मैं outflow में तुझे मैं variable दूँगा जो भी variable हैगा 30-40 जो भी रहेगा तुझे मैं variable दूँगा तु मुझे क्या करना fix दे देना तु मुझे fix 55 रुपीज पर unit करके दे दे तो अब देखिए यहाँ पर मेरा market से मुझे क्या मिलेगा जब मैं units को बेचूँगा electricity बेचूँगा तो customer मुझे variable देंगे माल दीजे 40 रुपीज variable होगा तो 40 रुपीज देंगे यह 40 रुपीज मैं क्या करूँगा third party को transfer कर दूँगा और वो मुझे fix देदेगा तो 40 इधर आया इधर 40 चला गया third party को और मुझे क्या मिलेगा 55 मिलेगा अगर बड़ भी गया तो भी मुझे 55 मिलेगा माल दीजे 60 हो गया तो market में मुझे 60 मिलेगा और यह 60 मैं third party को देदूगा और मुझे 55 मिलेगा यह नि कुछ भी हो जाया मुझे 55 भी मिलेगा तो मैंने अपना variability को eliminate करके fix मैंने fix कर लिया तो यह electricity derivative में आप future contract option swapping यह forward contract भी कर सकते हो तो यह चीज मैंने आपको समझा दिया आपर और यहाँ पर जो एसन जरूरी नहीं है कि जो electricity producer है वह यह काम करें कभी-कभी जो आपका customer होते है जिनको electricity की जरत होते है उनको डढ़ लगता है कि कई rate बढ़ना जाए तो वहाँ पर फ्यूचर भाई कर लेते हैं फ्यूचर भाई कर लेते हैं यह option भाई कर लेते हैं तो वह भी चीज हो सकता है यहाँ पर बाग ही आपको इस derivatives are used to manage risk associated with fluctuation in electricity prices क्योंकि price में fluctuation होगा तो महाँ पर derivative होता है तो अब देखिए कुछ-कुछ इग्जामपल है future contract जैसे माली यूटिलिटी कंपनी यानि कोई कंपनी जिसको यूटिलाइस करना है जिसको electricity खरीदना होते है उसको डरे बढ़ने का तो वह क्या गरीगा बता आज ये future buy कर लिया option में आज हमने किया कि right to buy in future को option खरीद लिया call option खरीद लिया रैट to buy कर लिया समझाया नहीं मैंने सारा चे swapping तो अभी मैंने समझा भी दिया था तो I think आप आप इससे read करोगी आपको अराम से समझ मैंगो और आप अराम से बनाके लिख सकते हो मेरा काम था आपको understanding देना weather derivative का understanding दे दिया electricity derivative का भी मैंने understanding दे दिया अब चलिए पहले commodity derivative पढ़ा दो commodity derivative वहाँ पर नहीं होता है commodity derivative के लिए अलग exchange है उसका नाम भी मैं आपको बता दे तो क्या है commodity derivative जैसे MCX हो गया multi commodity exchange of India national commodity derivatives exchange limited यह अलग अलग आपके exchange जहां पर आप commodity का transaction कर सकतो commodity derivatives में खेल सकतो आप इंडियन commodity एक्षेंज लिमिटेड हो गया आपका नेशनल multi commodity exchange ऑप इंडिया हो गया है यहां पर आप exchange में ट्रेडिंग कर सकतो commodities exchange यहां पर आप derivative भी कर सकतो है ना और साथ-साथ में आप कैस मार्किट की तरह सीधा मालीज आप स्टील का खरीदने का contract भी कर लिए अगर मैं मुझे लग रहा है स्टील का price future में बढ़ीगा तो हम लोग क्या करते है यूजरी हम लोग स्टील पे जो डील करती है उस company का सेर्स खरीदें तो उस company में तो बहुत सारे problems भी होंगे उसके तो सेर्स में बहुत कुछ हो सकता है वो तो स्टील की सेर्स हम ने खरीद है स्टील कंपनी का सेर्स खरीदने के बजाए आप एक काम करो ना स्टील में प्रेडिंग कर लो तो उसके लिए आपको कौन help करेगा commodity एक्षेंज तो commodity एक्षेंज बहुत सारी होती है जहां पर आप सीधा commodity पर ट्रेड कर सकते हो और अगला अगला चैटेकरीज भी होती है commodity फ्यूचर्स वगेरा जैसे agriculture प्रोडक्ट्स में भी आपका derivative ट्रेडिंग वगेरा होता है फाइबर्स ग्रीन्स फूड एनरजी जैस जैसे की copper gold silver वगेरा में भी आप क्या घर सकतो ट्रेडिंग कर सकतो हो हाँ पर तो commodity एक्षेंज की जरी आपको ट्रेडिंग करना होगा जिसका मैंने सारा पौन लिख दिया मैं आप यहां पर अब मैं आपको commodity derivative में आपको पढ़ा दो एक एक्जामपल है उसकी जरी आपको स price होता था उससे भी कम उनको selling price मिलता था तो farmers के लिए फाइदा था कि वो क्या कर सकते अपने आपको हैज करने के लिए derivative contract में वो एंटर कर सकते अब यहां पर एक एक्जामपल है जैसे मालने चेक इन्वस्टर उसको स्टील में रूची आई उससे लगता है स्टील का दाम फ्लूचर में बढ़ेगा तो वो सीधा स्टील के derivative contract कर सकते है ना कि उसको उसका सेर्स खरीदने वो टाटा स्टील का जैसे टाटा स्टील एक कंपनी उसका सेर्स खरीदने के बजाए तीधा commodity अब स्टील में डेरिवेटिव पार और यहां पर दिखें एक एक एक्जामपल भी लेता हूं मैं आपको समझाने के लिए पढ़ा देता हूं माल लिजे एक टैनोप सोयाबीन जो है उसको इन्वेस्टर अगर 8,700 में बाइक करीगा यह सोचते वे कि कुछ टाइम के बाद 9,000 हो जाएगा तो मेरा पैसा कितना फसर है 8700 मेरा पैसा फसर है जिसे माल लीजे एक राइस का बैग है एक राइस का बैग है माल लो फॉर एक्जामपल वो 87 रेट में मैं खरीदूंगा और मुझे लग रहा है कि बाद में 9,000 हो जाएगा तो मैंने कितना फसाया पैसा 87 पैसा फसाना पड़े और बाद में कमाऊंगा कितना 300 कमाऊंगा तो 300 by 87 यानि कितना पर्षेंट कमाया यह मैंने कमाया लेकिन सोचो अगर मैं पॉमोडेटी डेरिवर्टिक ले लिए जैसे माल लीजे मैंने फूचल पॉंट्रे कर लिया पॉमोडेटी मार्केट में कि मैं राइस का बैक खरीदने का पॉंट्रे करना चाहता हूँ तो ऐसा सचुईशन में माल लीजे हमसे 10% यह सिर मार्जिन लिया जाएगा 870 रूपीस हमसे मार्जिन लिया जाएगा और 8700 में अमने पॉंट्रे कर लिए खरीदने का बात में 9ज हो जाएगा तो हम कितना कमा लेंगे 300 कमा लेंगे इस बार ठीधरिट कमारें सिर्फ 870 रूपीस का पैसा फशागे इवाइड बै एट सेवेंटी इन्टू हंड्रेड अट्टी पॉर पर्षन हमारा कमाई आ रहे हैं मतलब यह वही एक्जाम्पल आपको समझाना चाहते हैं कि आप कॉमोडिटी खरीदोंगे पैसा ज्यादा ब्लॉक करना होता है इवें स्टोरेज कोस्ट वगेरा कभी अलग स से खर्चा करना होता स्टोर भी करना पड़ते हैं अब कॉमोडिटी मत खरीदे का डेरिवेटिस में ट्रांसेक्शन कर रहे हैं अगर आपको स्ट्रॉंग इलिपा रहे है कि रूचर में पैस बढ़ेगा उससे अब कमालों कि रिटन भी ज्यादा कम होगे पैसे भी कम ब्लो कर सकते तो सोचें को मोडिटी ये वैसी को डेरिवेटिव निहीं हो सकते हैं जैसे आलो चावल वगेट लंबे समय तक टिक जा सकता है उससे पर डेरिवेटिव करने का वह से नहीं बनता है तो खराब हो जाएगा उसको कोई उल्ड करके रग भी नहीं पाएगा तो वहाँ होना चाहिए प्राइस ब्लक्ट्विशन अगर नहीं तो डेरिवेटिव का वहीं रोल है जहां पर प्राइस में उतार चड़ा होगा अदर्वास डेरिवेटिव का रूली नहीं है तो यह सब कुछ-कुछ चाहिए प्रेक्वेंट प्राइस फ्लक्ट्विशन होना चाहिए ब्रेकडाउन इन एक्जिस्टिंग पैटन यह बस अब ध्यान रख रहेज़ेगा फुर्द प्रक्वास और इसकी अलावा यह एक्जाम्पल में आपको समझाए दिए कॉमोडिटिव डेरिवेटिव का एक क मिल गया मुझे पॉर्टफोलियो मैनेज्मेंट में वे कुशन है पर इसको मदेरिवेटिस कॉमोडिटिवेटिवेटिस बोल सकते हैं और पॉर्टफोलिव में सही है क्योंकि पॉर्टफोलियो में आपको पढ़ाता हूँ बीटा एक्वल net risk of stock divide by net risk of market या दे आपको मैं ऐसे पढ़ाता था beta equal net risk of stock divide by net risk of market ऐसे मैं पढ़ाता था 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 तो यहाँ पर भी वो यह hedge ratio पूछा जा रहा है तो hedge ratio और कुछ निये changes in spot by changes in future ही होता है लेकिन चलो हम इस प्रकार से हम सीखेंगे आपको अच्छा अब देखेंगे दुखेंगे कोई बात मैं repeat कर दूँ इस्क्रीन देखेंगे तो बताना फिर मैं repeat कर दूँ देखें यहाँ पर कोशे ने hedge ratio पूछा है ऐसे तो hedge ratio का formula होता है हूँ क्या होता है correlation coefficient R होता है R into SD of spot by SD of future वो भी spot changes changes in spot by changes in future पर मैं इस तरीके से ने समझाओगा आप चाहो तो यह exam में लिख सकते हो formula मैं आपको समझाओगा बीटा जैसे हम करते थे पीटा एक्वल changes in stock written by changes in market written जिसकों मैं लिखता था net risk of stock divide by net risk of market यहां पर यहां पर यहां पर क्या लिखाव है था standard deviation of changes of its spot and future prices are 4% and 6% respectively तो आपका spot का price का change है इसका बीटा में change नहीं होता है जैसे हम आपको बताया था पोट्पोलियो में कि बीटा of market मैं आपको यह बताया था हां net risk of market और sdo market सेम होता मैं यह बताया था आपको तो कि वहां पर आपका वो index है उसमें कोई change होने वाला नहीं उसमें कोई internal risk रहता नहीं तो जो net risk of market होता वो तो उसी आपसे अब यह समझ दीजिए जो future price का यह SD है न यह आपका net risk भी है यह आपका net risk का future लेकिन जो आपका spot price का SD है यह यह spot यह stock price बोल सकते हो spot price का SD है इस पर अगर मैं correlation coefficient लगाऊंगा तब मेरा net risk आ जाता आपको याद होगा net risk of stock में कैसे पढ़ाधा थ आपको में कहता था कि अब sds Atlok में अपने ही correlation लगा दो अपना और market का correlation लगा दो अपने ही S.D.I. में अपना Along Market का correlation लगा दी चाप यह आपका net risk आ जाएगा तो आपका changes in spots कितना 4 % यसमें correl relation .75 लगा दिए यह Uma तो मेरा केना याँ यह यहां पर नेट रिस्क व स्टॉक कैसे आएगा मारे पास से एसडि इसकों और त्री परसंट बाइसिक्स पर आपका बीट इसकों है और अब में आप चाहो तो इस प्रकार लिख लेना अब एक्जाम में हैज रेशियो जो आपका है आप ऐसे लिख सकतो फोर्मूला लिखना चाहो आर एक्वल कोपर एंटीफॉर करके हमें यहां पर पूचा करें कि कतना चाहोजन सॉर्णड करें, मुझे बताना अगर मैं सही होता हूं तो आपका 10 मेगा टन में 10,000 केजी होगा 10,000 केजी इन्टू 4,74 पर केजी इन्हीं इतने का आपका इन्वेस्मेंट इतना आपका बाई पूजिशन है और मेरा बीटा पॉइंट फाइव है तो मुझे फूचर कितना सॉट करना तो आपको यहां पर मैंने जितना समझाना था मैंने समझाया अभी मैं आपको exam oriented solution यहां पर करा दे तो आप अपने बुक में लिख लीजिए और आपका है पॉइंट सेवन फाइफ इंटू फॉर परसेंट इवाइड वैए सिक्स परसेंट या पॉइंट फाइफ पाइफ पॉजिशन हमारा कितना है 474 इंटू 10,000 kg यहीं 474 0000 का बाइफ पॉजिशन है therefore amount of future तो सौर्ट हम कितना बोलेंगे 474 0000 इंटू पॉइंट फाइफ रिश्यो पॉइंट फाइफ है 23,70,000 बस बात कर दम कितना ही आपका solution रहेगा यह आप लिख लीजिए अभी साथ की साथ अपने copy में लिख लीजिए बात में मत बूलेगा कि नोट्स मिला नहीं अभी साथ साथ अपने copy में लिख लीजिए लिख लिए तो अगर यह आएगा तो आएगा और कुछ नहीं है वाकि कॉमोडिटे डेरिवेटिस में आपको समझा दिया है काफी है लिख लिए फटाफट बदा दू कि अध्य हद ही हो गया कितना लंबा कि तो चनी तह इतना लंबा जाएगा हमारा सेशन यह अब कितना रिपीट करना है बताओ तो किया रिपीट करना है कि वो क्या यह कि तो नहीं पर बहुत कॉंपिंटेंस आया कि भहत बहुत सुकरी हैं। बहुत पढ़ा दिया है ने आपके रील औप्सन में बस अपर एक बात ध्यान रखेगा। देके लॉंग कॉल का मतलब क्या पते हैं। लॉंग कॉल मतलब पूट भीलिए अपने बाई कियें। पूट भाई क्या मतलब यहां पर भील Scorpion हो और ध्यान से सुने हों creation holder के पास right होता है Margaret बंचा होसं होलर के पास Колडर के पास Right रहता है मैं समझा रहा हूं real option के अंदर कुछ option का बतलप समझा रहा हूं real-opson के अंदर इसके अंदर real option के इसके हैं बस आप यह समझिए Option holder के पास right रहता है बोल दो यह exponentially करने की flexibility हमारे पास तो आप देखिए यहां पर राइट का चिकर हो रहा है राइट फ्लेक्सिबिलिटी आ रहे हैं अगर में इन दोनों की बात कुरूए स्वाट कॉल का मतलब क्या पता है स्वाट कॉल का मतलब एक आप कॉल ऑप्शन राइटर हो ऑप्शन मतलब कॉल ऑप्शन राइटर हो राइटर के पास क्या रहता है पता है ऑप्लिगेशन रहता है तो पूट पूट का मतलब कि आप पूट ऑप्सन राइटर हो पूट ऑप्सन राइटर का भी क्या रहता है ओबलिगेशन है तो अब आप इसको पढ़ोगे न तो आपको अराम से समझ भाएगा कॉट गॉट का मतलब मैंने इन्वेश्ट करने का मेरे पास राइट है इन्वेश्ट करने का की इसका बेचने का अगर बिछने का खरीदे का क्यों करिए तो मेरे अगर sort put बात करूँ मैं तो किसी ने बेचने का right लिया है तो मैंने अरीदने का obligation है तो मेरे पास यहाँ पर क्या आएगा obligation to invest, obligation to buy, obligation to invest, commitment to invest तो इसका एक mcq भी है जो मैंने mcq discussion कराया था अभी मैंने theory से भी आपको समझा दिया अब अब read करोगी अराम से समझ में आएगा कोई बाग यह difference दो financial option, real option मैंने आपको बताया भी था जब मैंने real option start किया था तो अभी यहाँ पर मैं आपको बता दो commodity derivative, weather derivative, electricity derivatives यह सब सब मैंने पढ़ा दिया अब मैं आपको बस एक चीज पढ़ाऊंगा credit derivatives मैं आपको बस पढ़ाऊंगा उसके बाद हमारा चोरी खतम हो जाएगा derivatives का और बहुत ठक गया हमें आज वह ज्यादा है tired हो गया पते एक credit derivatives में हम आजए तो मिनिट देना मुझे कल तो पूरा दिन ब्रेक लेना होगा मुझे कि यस वन के लाइक पार हो चुके तो जो एक चैप्टर करा है पूरे दिन भर में लेकिन अच्छे से करा है कि इतना पता होगा आपको अगर पढ़ने आप खुछ से पढ़ लेजए अगर पढ़ने आप खुछ से पढ़ लेजए जो पिछली बार दिया हुई ले लो सेम यह आपका कुछ चींज नहीं है पिछली बार वाला ले सकते हो प्राची जी पुछते टोटल कितना ब्लेक कपड़ा होंगे आपके बास मैं आपको सची बता रहा हूँ जब भी मैं सौपिंग करने जाता हो ना तो जैसे मानली जो सौपिंग क्या तो तीन चार्ट लेना है तो उसमें से एक-दो ब्लैक हो गई मेरा इसेट भी लेना है त ब्लैक मुझे बहुत पसंदें ते श्चर्ण पूछ रहे तो टोटल कितना ब्लैक कपड़ा होंगे आपके बहुत ब्लैक मुझे ब्लैक बहुत पसंदें लुक्त बढ़िया से हो जाया सारा चलिए अब हम ज़्यादा समय खराब नहीं करते हैं फटा फट से मैं credit derivative समझा रहा हूँ credit derivative इसमें नाम में क्या सब्दे credit सब्दे क्या पर क्या हो रहा है basically पता है जैसे माल लेजे for example मैंने आपकी company का bonds खरीदा है आपकी company का मैंने क्या क्या bonds खरीदा आप borrower हूँ आपने मैंने से पैसे उधार लिए आप borrower आपको reference entity भी बोला जयता है मैं साथ साथ आपको बताते जा रहा हूँ देखें आप borrower हूँ मैंने आपका bond खरीदा है और आपसे पैसे आपको पैसे उधार दिया मैं buyer हूँ मैंने खरीदा मैं investor हूँ मतलब मैं investor हूँ आप reference entity आप से मैंने bond खरीद के आपको पैसे उधार दिये अब मुझे डर सतार है मुझे क्या डर सतार है कि कहीं आप default तो नहीं कर जाओगे payment तो यह डर मुझे सतार है तो यह डर से बचने के लिए मैंने क्या क्या third party को पकड़ा और वो ही third party है seller वो मुझे option देगा कि कल को आप अगर default कर जाओगे तो वो बंदा मुझे पैसे भरेगा और उसके बदले मैं उसको premium दूँगा जैसे मान लीजा पूर एक्जम्बल आप लोगे सर्व राइटर पागल है जो मुझे option देगा वो राइटर को देखिएगा कि क्यों आप company हो आप में risk ही नहीं उसको लगता है अराम से पैसे recover हो जाएंगे मैं बेवज़ा डर रहा हूँ और मेरे डर का वो फाइदा उठा रहा है जैसे मैंने तो bond में investment कर दिया और अब मुझे डर सता रहे कि कहीं मेरे पैसे डूब तो नहीं जाएंगे तो यहाँ पर वो जो third party है वो क्या देख रहा है कि आपके पैसे डूबने वाले नहीं है मैं बेवज़ा डर तो उसने मुझे अधिकार दे दिया कि वो क्या गर है उसने मुझे option बेचा right option मैंने उसका option खरीदे कि कल को आप default करोगे तो वो मुझे पैसे भरेगा और बदले में मैं उसको premium दे रहा हूँ सब्सक्रेस को होता है इसके इंदर iki मार्केट रिसक होते मार्केट रिसक होते को दें पर आपका प्रैज गिरेगा तो बाशंग लेवावक का प्षए लेए वह आपका जो न ऑपका समय लेटेजू आय। यह क्रेडिट श्क फोट धी वह होकी हमारा पैसा खाना जाए होता है ९हाता है इस explains अम्हें मिल जाते हैं पर credit derivatives हमें नहीं मिलते हैं तो वोई credit derivatives हम अलग से ले सकते insurance company के ज़री है यह आपको exchange में नहीं मिलेगा यह over the counter नहीं रहता है जहां पर हम insurance company है किसी third party के through हम option ले सकते हैं उनको premium भरके तो यहां पर आप credit default swap में तीन सब्द्य आपको दिख रहा होगा credit default swap credit का मतलब मैंने loan दिया है और मुझे डर्ड लग रहा कि default ना हो जाए non payment और इसलिए मैं swapping करना चाते हैं मैं अपना risk किसी और को transfer कर दूँगा और बदले में premium दे दूँगा और मेरा risk जो अब वो transfer हो जाएगा अपने तो यहां पर देखिए credit default swap में मैंने पहले भी बताया था तीन party होते एक borrower जिसको मैंने पैसे उधार दी और एक मैं हूँ जो investor है और एक तीसरा third party जो option writer इसने मुझे अधिकार दिया है seller यह तीन party होते credit default swap में इसका मतलब अल्रेड़ी मैंने समझा दी एक्जामपल आप खुछ से पढ़ सकते हो अब मेरे अंदर जान नहीं बची तो मैं cds का main feature कुछ कुछ बता दे तो मैंने का नहीं यह exchange में trade नहीं होते है यह standardized नहीं होते है जिसने आपका future वगेरा standardized होते है lot size वगेरा होते है general guidelines देता है जिसको सभी कोई follow कर सकता है अपने आपस लिए जिससे हम लोग भी cricket खेलते हैं तो मैं लोग आइससी का rule वगेरा आपस में चला लेते हैं इसी सबसे खेलेंगे तो उसी सबसे जब credit derivative का swapping करोगे तो international swap and derivative association का guidelines को follow कर सकते हो और आप इसे cds को किसे purchase कर सकते हो third party से ठीक है बस इतना point काफी है और यहाँ पर जितना ज़्यादा risk होगा उतना ज़्यादा उसका premium ज़्यादा होगा कोई चीज़ यहाँ पर लिखा वबस बात का मतलब क्या हो गया पते है कि अगर मालेज़े for example आपका default होता है तो जितना पैसा आप मुझे दोगे वह उतना मुझे total पूरा पैसा दे देगा और आपका क्या settlement में कितना होता difference का settlement होते है यह आप जाएब करना आपको समझ में आ जाएगा बस बात खतम तो यहां पर और ज्यादा में मैं चाहता तो इससे बहतर पढ़ा सकता था इसलिए मैं नहीं पढ़ा पा रहा हूं मैं बहुत अच्छे से पढ़ा सकता था यह टॉपि मैं सोचा भी था बहुत अगर मालेज़ें डेंजर कॉपरेशन ने डिफॉल्ट कर दिया तो एसस बैंक जो है वह टैन डॉलर देगा बीवी कॉर्प को और बीवी कॉर्प डिलिवर करेगा टैन मिलियन फेस बिलूफ दा बॉंड तो एसस बैंक कि एसटीलमेंट में क्याश डिफेंस का पियमेंट होता था मैंने नहीं पढ़ाया है यह आप खुद जिस रीड करना मैंने नोट्स अच्छे से डाला हुआ बनाके आप इसको खुद भी रीड करोंगे है आपको सब समझ नायागा-बैस रिड ली नहीं पड़ा पार है माफ करना मुझे है है इसमय में बताऊं गांगा 북한 कि कल तक बताता हूं देखता हूं अजरस पहले क्या वो देख सकते हो ना फिर भी मुझे एक दिन का समय दिचे में बताऊंगो अगर पॉसिबल हुआ तो करा दो कि फट्रास सब्सक्राइब करें अब आज इतना आट गंटे से जादा से पढ़ा रहे इसलिए मैंने थोड़ा सा लास्ट में उड़ा दिया एक टॉपिक में थोड़ा सा उड़ाया थूरी में आप वो मैनेज कर लेना फूर्ष तो फाइनली आज का सीशन अमारा खतम होते है आज होप आप सभी को मचाया होगा यह सब कुछ से नोट से रिपर रेड कर लेना हो जाए तक यह मिलना ने सब्सक्राइब हो तुब इसे बढ़ रहे हैं ना उपर से गर्मी भी बहुत लग रही है मेरे रूम में इसी काम नहीं कर रहे हैं आपको वो ट्विटर वाला लिखाओ मैं आप दिखाता हूं रूपक अब क्या क्या लिखते हैं ना वह सभी निलगा मुझे पिक्राइब क्या बताना कि आप अभी साथ दिया उनको खराब करने की कोसर सकते तो प्रोपएगंडा फिला रहे हैं लोग कि अब क्या लिकावेद्ट युक्त वेरी इंट्रेस्टेट इन दा पॉसपॉन्टमेंट अभी अमने पूल किया था अभी लाइव में पोल में वो भी बीच और मीड ओफ दे क्लास में हाउजिन से ज्यादा लोगों ने पोलिंग के उसमें से 70 परसंट लोगों ने यह बोड़ा और यहां पर क्या बोड़े वेरी फ्यू स्टुएंट्स इंट्रस्टेट थे पोस्पांड में के लिए उटा फुल्ड को कैसे सुना सकते हैं उनके वज़े से स्टडी नहीं हो सकती है आज की दिन तो प्लीज रिकॉर्डिंग रखेगा आज मैं लाइव ले रहा हूं उसके रिकॉर्डिंग रखने की बात ले रहे तो मैंने इसको एटीज किया और मैंने लिखा देखिए एक्चुली अंडर्टेंड नॉट एट लेवल ऑप ब्रीन तो अंडर्टेंड स्ट्रेंड डिफिकल्टेस और सब्सक्राइब यह भी तो पोल कर सकते थे ग्राउंड रियलिटी को चेक करने के लिए अच्छा इसमें वन पॉंट एट के व्यू सुटी सेवन लाइक भी हुआ है इसमें लोग यह सब चीज बोल कैसे पाते हैं मैं तो यह नहीं समझ पाता हूं कैसे कर पाते हैं यह सब चीज एक तो हमारी भावनाओं के साथ खेल लेते हैं उपर से इतनी हिम्मत भी आ जाती क कि इस तरीके से लिख लें मतलब अधाई आप में अभी जी खेरे साउट आउट देरो सब्सक्राइब तो यह थोड़ा से यह सब चीज देखते ना अच्छा नहीं लगते एक तो कल अच्छा नहीं लगा पूट का डिशीशन आया अच्छा नहीं लगा उपर से लोग फु प्रोपाइगेंटा फिला रहे है स्टुएंट्स लोग हम लोग प्रोपाइगेंटा फिला और मेरा क्या ने जब कुछ देखता नहीं गलत हो रहा तो मेरे से चूप नहीं रहा जाता हूँ तो प्रेक टेम गां उसी टेम में मैं ने ट्वीट किया था पूर एक बात तो फैक्ट है मैं आपको सची बता रहा हूँ मैं हर हंड्रीड परसन नहीं बोलूँगा बट मोस्टली स्टुडेंट्स अब जब वो सीए बन जाते ना तो वो स्टुएंट की फिवर में नहीं होते वह आई से की फिवर में बोलने लगते पता नहीं हाँ इ कितने गलत काम कर लें इत्या है कि जहां पर मैंने देखा 사ारे नी मैं तुरींटस को सपूर्ट भी करते हैं पर बहुत सरे ऐसे भी दिए कि बनने के बाद हें एक दो जन मैंने देखा स्या है कि हमने तो आस तक सुना नहीं कि कि नॉलेज इनहीं कि पिछले टाइम हमेशा एलेक्शन में अबका जब लोग चौह अब उस मूछआ है अब Mashmin स्ट्रेंट को उठाओ को फ़राग नहीं पड़ा है मिट जी एक दम जच रहा है से थैंक्यू सुमाज मिट जी कि आज का लाइब इस प्रूब की वेंडों वी केंड डू वाटेवर इटिक्स लिए जेलिस ऑफ यह पॉपुलरिटी सर्नी मुझे टार्गेट नहीं कि कि में ने मेरे खिलाव नहीं लिखा वो और जिन्होंने यह पॉस्पॉर्मेंट को सपोर्ट किया उंके एगेंस्ट में बोल रहे हैं आपके हमारे पॉस्पॉर्मेंट को सपोर्ट किया तो बात वह है यह सब महनत करेंगे बस आप बोल दिया क्लास के बीच में बाखी फोल कुछ नहीं अभी तो एक्जाम जादा समय बचा नहीं है तुम्हें पढ़ाई करना है पर यह तू सर इवन मैं फ्रेंड्स आर अर अर अलसो सीम लाइं तरह भी थेंग्स हैट्स अट्व एफट्स प्लीज गईड वियर तुमाज करेंसे विचे रोला हम तुराना ओल्ड वाला लास्ट टैम लिए था ना वो देख लो कि यह साइसी ने वो चींज किया और जो सजिस्टेट अंसर वाला वह बोलोगा हुआ है जो सीए बन गए उनको कोई परग नहीं पड़ता वे भी लाइक अपना काम बनता भाड़ में जाए स्ट्रेंट्स पुड़ा पहुत है हर कोई हर को ऐसा नहीं है बट बहुत सार ऐसे मिल जाते हैं जो मेरे पुशन में बुलेट हाइलाइट क्या हो वह इंपॉर्टन कोशिन है को डिटी मैंने मार क्या हुआ है कि अधार एफम दोनों में मार क्या हुआ है को शिट्र विट्र तो अल्रेटी है तो लेनी की जड़त नहीं है आप वो देख लेना पिछला वाला आयरे में प्लाइन करते हैं पूसिस करते हैं लाओ जी थैंक्यू सू मच्छ चलो तो फिर अभी जा सकते हैं आज का सेशन को यह समाप्त करते हैं प्रिया जी इस मामले में मुझे क्लैरिटी नहीं है तो आ कूछ रहूं कि टॉनी जी कोसिस करूंगा जल्दी कर दिनेंगे यह नम्रात्य जी कोशिन में इनफ है तो फिर चलते हैं जुबारा मिलेंगे फिर कर दिए टेक्ते हैं और की कीवी तो अनिजी सुपरिया बहुत-बहुत यह सब्सक्राइब आज बट मैने प्राउड है आपके थैंक्यू सो मच कि एफेस कराया हुआ तो इतना अच्छे से रिविजनरी वीडियो है इंडस 103 110 फानेशन इस्ट्रूमेंट 115 116 सबका एक एक सिंगल डिटेल रिविजनरी वीडियो तने अच्छे से कराया हुए कि तो ठीकी है आप लेके तो अच्छे थैंक्यू सो मच कि अब सीधा सूने जाओंगे अभी सीधा निसोंगा अभी थोड़ा बहुत ऐसे इंटरनेट वगेरा में थोड़ा बहुत मलब सूने से पहले में आदा गंटा मोबाइल चेड़ते ही मोबाइल भी छेड़ूँगा थो अब नीचे चली जाओंगे बर दूस्से मिलूँगा ऐसे करते करते रात के दस बज़े तक खाना वगेरा खाले उसके बाद आराम से सुनगा अभी नी सुनगा हो जाते बहुत जाते बहुत जाते यस प्रत्यूज जी अब हम रेस्ट करेंगे चलो तो आप लोग कभी मैं समय ज़्यादा खराब नहीं करूँगा बस आप लोग मन लगा के बढ़ाई किजा वे वच्छे से और फुद पर बरोसा रखे तेकि एक बात तो सच है यह मैं अ कोड़ी कम महनत कम नहीं कर नंबर में बता रहा हूं महनत से भी ज़्यादा जरूरी आपको कॉंफिटेंस लेवल आप कॉंफिटेंट रही है और अपना कॉंफिटेंस लेवल को पिक में रखे आप देखना जल्दी सक्सेस्फूल हो जाओ कि किसी भी एरे में तो अपने है तो ऐसे जाना होता है जो साकंबरि मात है को वहां पर जाना होता हमारा का ए मैं जाते हुआ हो Birthday राजिस्तन तो जाते ही ऊए कि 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 वाह चलेगे घुञाटु श्याम जी या फिर मता ever with सोचां आजुनों के प्लाइन करो मोड़ाय का कि में हो कर नेशाम नदए कि यह बाद भी सही आवी जी ने confidence मेहनत के बाद यह आता है यह बाद भी सही पर कितने सारे बच्चे वह मेहनत करने के बाद भी confidence नहीं लापते इन लोग क्यों मैं बोल रहा हूं यह जी बहुत-बहुत सुक्रें प्रवीन जी करें बहुत अच्छा बढ़ा तो थैंक्यू सो मच प्रवीन जी करें तर मनी मार्केट ऑपरेशन्स का दूसरे फेकल्टी का वीडियो देखा गलत पढ़ा रहेते हैं ति उस पर वीडियो डाल देते हैं ठीक है प्रिया जी कोर्सेश करूंगा जल्द से जल्द आज मोदी जी आया है मारे उदर बहुत चैल करें बहुत बढ़ी आप भी मेले तो लगियाद बोल देते हैं है यह तर फॉम स्टील सीटी जमसीदपूर अच्छा प्रिया जी बहुत बढ़ी है आप वाचिंग दिस वीडियो ना सिंद आए वस अल्रेडी स्टेटिंग और सब्सक्राइब करूंगा तो एक बार जब उन्होंने जब रीड कर रहे थे उन्होंने बोला तो मुझे लेगा वो सच में पॉस्पॉर्ण करें पर पता चलो जाए रीड कर रहे थे बाद में खारीज कर देब सब्सक्राइब क्यों अच्छा ने लगा दिल तोड़ लिया तो इसके चकर में मैंने फर्स्ट आप कुछ काम भी नहीं क्या है कि नोट शोट बनाओ कुछ करू कुछ कुछ मनी नहीं पर उसमें एक्सेट्मेंट आ गया ने जैसे उनीस तारी को खराब हुआ था उनीस तार सब्सक्राइब करते हैं तो अब हम ज्यादा समय खराब नहीं करते हैं मैं जाता हूं आप भी जाहिए पढ़ाई कीजिए नेक्स्ट फिर से दूबारा मिलेंगे बहुत चलो ठीक है चलो बाई बाई